अज साहे तीन बजे मुझे टेलीफून पर उन्होंने कहा है कि मैं इस हालत में भी नहीं हूँ कि मैं जिल के वीसी रूम तक जा सब हूँ बैरिक से रिकल करूँ तो आप आप सोथी और शाम को शाम को शाम को शासन की जाच पे भरोसा करें लिया सीधे नियाई पालिका जाए इधर बीजबी विधाय कृष्टान अंडराय के हत्या के मामले में मुकतार अंसारी को सजा हुई थी कल इस मुकतार की मौत की खबर आने की बाद कृष्टान अंडराय के बेटे पियुष ने जीनू से खास बातशूट की सुनिये उन्होंने क्या कहा इसे अपराजी जो समाज के लिए एक गंदे क्यूने की तरह है उनका जितना सफाया हो सके वो सफाया होना चाहिए और मैं इसलिए इसे पूर में भी मैं नयापालिका साभी करई बाद शुक्र गुज़ार हूँ कि उन्होंने ऐसे अपराजी को दो दो बाल आज इवन काराबास दिया मेरे पिज़ाजी के मामले में MPML इपोर्ट में इनको साथ साल की सजा इनके और इनके भाई को मिली तो मैं कहीं ने कहीं मानका हूँगी जो कमी वसी नयापालिका में रह रही आज रमजान के इस महीने में अल्ला कहूँ या भवान कहूँ या बाबा बुरत नाज का दरबार कहूँ वहाँ से ये फैसला आया है और मैं बहुत खुश हूँ आज के जिनके तो प्यूश राय को आप सुन रहे थे और उनों में पूरे मामने को लेकर कुशी जाहर थे मुक्तार की मौत की बाद एक ये पुलिस जो है अलर्ट मोट पर नजर आ रही है सोशल मीडिया पर भी खासी नजर रखी जा रही है क्योंकि यूपी पुलिस का सक्ति यहाँ पर निर्देश जा पर आ गया है और ऐसे में मुक्तार की मौत की बाद पुलिस जो है अलर्ट में है तो जमीनी यहाँ पर एक्शन देखा जा रहा है विशाल रकुवेंशी लगतर हमारे साथ बने हुए विशाल अलग अलग गिलाकों की तस्वीर तो हमने देख ली कि किस तरह से पुलिस ने मुस्तैदी यहाँ पर बना कर रखी हुई है अतेना थे पुरी तरह से पुलिस और जवान लेकिन अगर सोशल मीडिया की बात करे तो सोशल मीडिया पर भी नज़र रखी जा रही है अब इस एरिया को पुरी तरह से कवर्ड किया रहा है और आप तस्वीर दे सकते हैं कि यहाँ पर भारी फुलिस बल जो है उसको पनात कर दिया गया है और पुरी तरह दिप्लॉयमेंट वो आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेगा पकाईदा यहाँ पर अभी फुले एरिया को कवर करके अब साथ विजे से जो है यह कहा जा रहा है कि जोगी इस उमर अंसारी जो है साथ सारे साथ के आस्पाफ यहाँ पहुंचेगा जो ऐसे में आट में पहुंचेगा जो होगी तो उससे पहले यहाँ पर भारी पुलिस वर्ल को जो है तनाद किया गया है गटना आती है जिसमें विरोध या कोई अपती जनक पोश्ट करता है तो उसे खिलाब सक्त कारवाई करने के भी निर्देश जारी कर दिये गए हैं। बड़ी टीम यहाँ पर डॉक्टर की पहुंचेगी जो पोस्ट मॉटम करेगी और बकाइदा विडियोग्राफी यहाँ पर की जाएगी। गाजीपूर की तस्वीर भी हमने देखी किस तरह से वहाँ पर मातम पसरा हुआ है और लोग जो है शोक व्यक्त कर रहे हैं। कुछ लोग जो है मुक्तार अंसारी को अपना भाई मानते थे अपना मसीहा मानते थे और ऐसे में वो लोग जो है वहाँ पर शांती से खड़े हुए हैं। काई दुकाने वहाँ पर जो है लोगों ने अपनी बंद कर दी हैं तो दोनों जगों की तस्वीर हमने आपने दिखाने की कोशिश की पूरे उत्तर प्रदेश की बात करें। की बने हुए हैं। विशाल जिस तरह से आप ये बता रहे हैं कि पहले पोस्ट मॉटम होगा, लगभग 2-3 घंटे का वक्त लगेगा, उनके बेटरी वहाँ पर पहुँचेंगे और उसकी बात सीधे जो शव है उसे लिजा जाएगा कबरिस्तान, यानि परिवार को शव न कराये बनी है, हाला कि अंतिम फैसला जो है मजिस्ट्रेट को लेना है, पंचनामा के बाद जब पोस्माटम होगा, उसके बाद ही मजिस्ट्रेट जो है जो फैसला लेंगे, उस पर ही जो है तमाम जो चीज़ें वो आगे की कारवाई होगी, लेकिन अभी तक आपको बता द है कि मुक्तार अंसारी के शब्स को लेकर पुलिस की टीम करीज साले ग्यारा या बारा बज़े के आसपास यहां से रवाना होगी, तो यह एक प्रॉक्षाहीं बताया जा रहा है, लेकिन अभी फिलाल थ्वास इंतिदार इसलिए करना पड़ेगा, क्योंकि साले साथ है, उसको यहां पर रात किया गया है, तो यह जो है इस वक्त स्वरक्ष्ण वैस्ता को चाक चौबन रखा गया है, इसके साथ साथ जो सबसे महत्मूर बात है, वो यह है कि आपको बता दें कि मर्चरी के बाहर इस वक्त फोर जरूत अनास है, लेकिन जो तमाम लो लीगल प पहराया कि उन्हें जहर दिया गया और इसकी जांच होनी चाहिए, सुनिये उमर अंसारी ने फोन पर जीनियू से क्या कहा, आप 26 तारीक को भी आये थे मेडिकल कॉलेज में जब मुख्तार अंसारी को यहां लेकर आये थे, जेल करमी? विडियोग्राफिए यहां पर की जाएगी, सुभे आट बज़े के बाद मुकतार अंसारी का पोस्त मौटम जो है शुरू होगा, हमने तस्वीरे भी देखी मौके से किस तरह से पूरी जो फोर्स यहां पर तैनात यापर की गई है, क्योंकि सुरक्षा बनाए रखना एक बड़ी चनौती, पोलिस प्रशासन के लिए, पाँच डॉक्टर की टीम पोस्त मौटम करेगी, और इस पूरे प्रक्रिया के दौरान जो है, विडियोग्राफी की जाएगी, लखना उसे बुलाएंगा है विशेशक यह डॉक्टर, कल आपको बता दे कार्डेक अरेस्ट की वजह से माफिया मुक्तार अंसारी की मौत हो गई थी, कल जब उसकी तवियत बिगडी, जेल में उसकी बाद सीधे उसे अस्पताल ले जाए गया, जहां डॉक्टरों की टीम तैनाती मौचो थी, नौर डॉक्टरों की टीम, ऐसे में इलाज वहाँ पर शिरूब और तब बताय गया की मुक्तार अंसारी की मौत हो गई है दिल का दौरा पढ़ने से, उसकी बाद से देखे, लगातार, रात भर सही, पूरे इलाके में तैनाती यहाँ पर फुलिस प्रशासन की नज़र आ रही है, अब जो है पोस्ट मौटम जब होगा उसके बाद इंतजार किया जा रहा है कि पोस्ट मौटम के बाद माफिया मुक्तार अंसारी की शक्त को सीधे ले जाये जाएगा, कालिवाद कबरिस्तान जहाँ पर उसे सुपुर्दो खाग किया जाएगा, परिवाद गाजिपूर में मौचूद है, गाजिपूर की तस्वीर में हमने देखी कि घर के बाहर किस तरह का माहौल इस वक्त बना हुआ है, मातन पस्रा हुआ है, लगातार सवाल ये भी उट रहे है, मौत को लेकर जाच की बात कही जा रही है, जो दो भाई है मुक्तार अंसारी के, वो बांदा नहीं पहुँच पाएंगे, उनका जो बेटा है, उमर अंसारी वो पहुँचेगा, और जो है, डॉक्तों की टीम, पांच विशेशक की डॉक्टर, लखनाव से रवाना हो चुके हैं, जिस तरह से हमारे सायोगी बता रहे मुक्तार अंसारी की मौत के साथ ही परवांचल में बाहुबल का खात्मा हो गया, मुक्तार को अलग-अलग मामलों में दो बार उम्र कैद हुई थी, और वो 2005 से सजा काट रहा था, सबसे पहले 1988 में ठेकिदारी को लेकर, ठेकिदार सचिदानंद राय की हत्या मामले में मु 1991 में अवधेश राय हत्याकान में भी मुक्तार अंसारी का नाम आया, इतना ही नहीं, 1996 में गाजीपूर के एडिशनल S.P. रहे शंकर जैसवाल और उनकी टीम पर दिन दिहाडे हमले का आरोप लगा, मुक्तार अंसारी पर 1997 में कोईला का रोबारी नंद किशोर रुंग्ट इस राय की हत्याका भी आरोप लगा, इतना ही नहीं 2010 में मन्ना की हत्याके एक मात्र गभा, राम सिंग मौर्या की भी हत्या कर दी गई, इसका आरोप भी मुक्तार गैंक पर ही लगा, मुक्तार अंसारी पर हत्या, हत्या के प्रयास, धमकी, धोकाधड़ी समेथ कई किया जाएगा माफ्तिय मोकार अंसारी से जुड़ी ये बड़ी अपडेट हम आपको अता रहे हैं पोस्ट मोट्रम के बाद शव सौपा नहीं जाएगा परिवार को तो पुलस तुरक्षा में गाज़ेपूर पहुचे का शव क्योंकि बहुत ही एहम होगा शव को बांदा से गाज़ेपूर ले जाना एक लंबा रास्ता यहां पर तैय करना होगा पोस्ट मोट्रम के बाद देखें शव को परिवार को नहीं स्वापा जाएगा सीधे कबरिस्तान ले जाएगा पुलस तुरक्षा के बीच में उन्हें बता दे शव को गाज़ेपूर बता दे सफाई देगी इस क्रम में आपको आगे दिखाई देगी आनि पेड के ब audi जो शेत्र आपको दिखाई दे रहा है वह जगह हो यह जगह सबस्वसक्राइब च्छे घंटे खबर खोदने में लगें और दो घंटे भी barely this उन्हाएगा से इस साफ़ के शुरू हो चुकी है अब यह बात हुई है आपकी अपजालन सारी से जी नहीं अब का हम लोग बात बस खाली देखें हैं सब लोग गम में हैं आज जब से यह सूचना आज सुबह कल शाम को जो सूचना मिले तब के बाद से जो स्थानिय लोग हैं आपका मन क्या कह रहा है इस पूरे परिवार की क कब्रगा की देख रहे करने वाले आब इति हैं जी हम लोग का आत्मा है और ऊपर वाला है इसका जरूर फैसला करेगा यहां के पूरी अवाम रही है मुक्तार अंसारी जैसा इन्सान ढूंडने पर भी नहीं मिलेगा यह गरीबों के मसीया ही नहीं हर कॉम के मसीया है अल्ल कि बगल में उनकी माता जी है और इसके बाद या जता रही है कि बगल में इनकी कबरगा यहां पर बनायी जा सकती है यहां पर जो Khak ने जा सकता है लेकिन अभी तक इस पूरे मामले में कोई इस पस्थ पूरी तरह से नहीं हो सका है कि कहां पर उनकी कब्र खोदी जाएगी और कहां पर सुपुर्देखा किया जाएगा लेकि दो पॉइंट और अगर बात करें तो अब जाल अंसारी के निर्ड़ाई के बाद ये इस पस्थ होगा दो पॉइंट यहां पर निर्धारित किये जा चुके हैं साप सफाई यहां पर शुरू की जा चुकी है और कुल छे घंटे का वक्त लगेगा क्योंकि इस कब्रिस्तान की मिट्टी सक्त बताई जा रही है तो छे घंटे का वक्त और छे घंटे के वक्त में यहां पर खुदाई शुरू होगी और उसके बाद जो कब्रगाह में अगर बात करें तो पूरी तैयारी की जाएगी और उसके बाद सुपुर्दे खाक किया जाएगा तो कब्रिस्तान में काली बाग कब्रिस्तान में तैयारियां शुरू हो चुकी हैं सफाई की यहां पर बेवस्था की जा रही है और उसके बाद कब्र को खोदने के इंतिजाम किये जाएंगे कैमरामेन वाबूलाल के साथ नितिश कुमार पांडे जी मीडिया मुहमदाबाज गाज़ेपूर तो गाज़ेपूर के कालीबा कब्रिस्तान की तस्वीर हमने देखी हमारे सयोगी ने दिखाने की कोशिश की कि किस तरह के तैयारे इस वक्त वहां पर की जा रही है कितने घंटे का वक्त यहां पर लेगा और ये भी बताय जा रहा है कि गाज़िपूर में जहां पर माफिया मुक्तार अंसारिक का घर है उस घर से महस 400 मीटर की दूरी पर ये कालीबा कब्रिस्तान है पारिवारिक कब्रिस्तान बताय जा रहा है और यही पर माफिया मुक्तार अंसारिक को सुपूर्देखा किया जाएगा बता दें आपको बड़ी खबर ये भी आ रही है कि पोस्ट मॉटरम आज होना है पोस्ट मॉटरम की बाद शरफ को परिजनों को नहीं सौपा जाएगा क्योंकि सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए जस तरह से पुलिस पोर्स प दिन है नमाज का दिन है और ऐसे में जुम्य के नमाज को देखते हुए यहाँ पर भारी सुरक्षा विवस्था यहाँ पर की गई है बीती रात से जबसे इस खबर ये खबर आई जैसे ही कि जेल के अंदर माफिया मुक्तार अंसारी की तब्यत खराब हुई उसे पेट हो गई उसके बाद चौकसी यहाँ पर बढ़ती जा रही है बतादे आपको सुभे आठ बचे का वक्त यहाँ पर बताया जा रहा है जब मर्चुरी की बाहर जस्तर से हमारे सयोगी भी मौचूद है वो हमें तस्वीरे दिखा रहे थे कि पूरी फोर्स यहाँ पर की जो प्रोसिस होती है पूरी प्रक्रिया होती है और उसके बाद माफिया मुकतार अनसारी के शर्ब को गाजिपोर ले जाए जाएगा एक लंबा रासना यहाँ पर टैयक करना होगा कई घंटे का वक्त यहाँ पर लग सकता है और ऐसे में जो है हालात को कंट्रोल में रख सब्क्राइब ने सब्सक्राइः जो हो डिए माफ्या मुकतार अंसारी का वह जावेशेट लिए स homeless मेहस चार-सो सरकारी ठेके हासल करने की रेस लगी रहती थी और इसी रेस में कई अपराधियों के गैंग उभरने लगे थे उसी दौर में कॉलेज में पढ़ाई करने वाले मुकतार अंसारी ने बाहु बली मक्नु सिंग का दामन थाम लिया और मक्नु सिंग उस समय हरी शंकर तिवारी का राइट हैंग था और उसी दौरान कोट परिसर में एक गोली कांड होता है जिसमें एक नाम सबसे उभर कर आता है और वो था मुकतार अंसारी का जिसके बाद मुकतार अंसारी क्राइम के दुनिया में बढ़ने लगा और वारानसी, जौनपुर, गाजीपुर, मौू और ब खाई को सियासत में सेट किया उने अपना मसीहा मानते थे, उनमें शोक के लहर है तो मुकतार को सुपुरे खा किया जाना है यहाँ पर दुकान दारों ने साफ तोरपर कह दिया है फैसला यहाँ पर कर लिया है कि वो आज अपनी दुकाने नहीं खोलेंगे मुक्तार अंसारी की मौत पर यहां शोक का माहुल बना हुआ है आपको बताते आज पोस्वॉटम होना है मुक्तार अंसारी के शव का सुम्हे 8 बजे बांदा में और यहां पर डॉक्टरों की टीम पूरी तैयारी के साथ पोस्वॉटम यहां पर करेगी हलाकि परिवार की तरफ से जांच की बात कही जा रही है बार-बार ये कहा जा रहा है कि उनकी खाने में जहर दिया जा रहा था यहां तक की मुक्तार अंसारी की तरफ से भी यही बात कही गई थी अलाकि अब जो है ये जो बात यहाँ पर कही जा रही है कि कार्डिक अरेस्ट की वजह से मुक्तार अंसारी की मौत हो गई है हमारे सयोगी लगातार विशाल रगवनशी बने हुए है बांदा से और जो हमें पल-पल की अपडेट दे रहे हैं पुशाल खबर ये है कि पोस्ट मौटम के लिए डॉक्टर के टीम यहाँ पर पहुँचेगी जो लखनव से रवाना हो चुकी है भारी सुरक्षा ववस्था की बीच में पोस्ट मौटम होना है देखे बिकुल डॉक्टर की टीम है बस कुछी देर के बाद यहाँ पर पहुँच जाएगी और भारी सुरक्षा ववस्था के बीच में यह पूरा पोस्ट मौटम होना लेकि इस बीच आपके बड़ी खबर बता जाता हूं कि मजिश्यल जाच के आदेश भी कर दिये गए हैं इस पूरे प्रक्रण की मेंजिश्यल जाच होगी तीन घुबर जो है मेंटर मेंगये और दो जो है डॉक्टर की टीम मौशूद रहेहीं कुल यह है साथ लोगो, तो यहां पर पहुंचेगा तो उसको ले कर भी कुई त्यारी की गई कि उसको सीधे यहां से पोस्माटम हो देखिए आपको मैं एक तस्वीर अपने केमा सहीज़गी चांगा कि तस्वीर जरूर दिखाएं, तो कि आप यही देख सकते हैं, विशाल है तमाम यहां पर देख पार रही है, जवान यहां पर टैना पे मुस्तावियं नदर आ रही है देखें करीब 420 किलो मीटर का जो पूरा रूट है ये तैग किया गया है यहां से बांदा से गाजीपूर तक का पूरा रूट है ये 420 किलो मीटर के आसपास का बताया जा रहा है अब आपको बतावें कि इसमें रूट को क्या क्या कुछ तैग हुआ है तो यहां से पहले फत जी पुरक लिए जो अफ जू कि लेए बनी हुई है वहां से ये रास्ता पकड़ा जाएगा तो ये रूट फिलाल अभी तैय किया गया है तो कि ये शेहर के बाहर का रास्ता होगा बस रिस सिफ कोशामभी तक जो है ठौआसा ये कह सकते हैं कि साथ से आठ गंटे का वक्त लग सकता है चुकि एक जो आसतन दूरी है चार सो बीस किलो मिटर की ये बताई जा रही है तो ऐसे में साथ से आठ गंटे का वक्त लगेगा तो अगर बारा वजे के आसपास भी जो है डेड बॉडी यहां से जो है बीजी आती है तो ये कह सकते हैं बिल्कुल विशाल बांदा तू गाजिकूर का जो ये सफर रहेगा चार सो बीस किलो मिटर का ये जो बक्त यहां पर टैग करना होगा बड़ी चुनौती पुलिस प्रशासन के लिए भी लेकिन अगर अलर्ट की बात करें विशाल अलग-अलग जिलो में जिस तरह से तस्वीर हमने देखी है पुलिस प्रशान राद भर से मुस्तैदी यहां पर लगाई हुई है तो तैनाती यहां पर पुलिस की जो नज़र आ रही है अलज कहां कहां पर नज़र आ रहा है क्योंकि कई जगों पर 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 जो है विशेश निगरानी के लिए कहा गया है कि मुक्तार अंसारी का यहां पर आचा कासा प्रभाव रहा है तो ऐसे में इस बात को लेकर जो है विशेश निगरानी की जाए कहीं आसा ना हो कि उनके समर्थ तक जो है वो हिंतक हो जाए इस तरह की चीज़े हो सकती है इसके साथ फेस्बूक पोश्ट शोशल मीडिया पोश्ट यह तमाम ऐसी पोश्ट हैं इन पर विशेश ध्यान अकने के लिए का गया है शोशल पोश्ट पर सपी की पुलिस की निगाएं जो है बनी हुई है इसके साथ ही जो उत्तर प्रदेश के कई ऐसे जिलें लगातार वहां पर भी जो है पैट्रोलिंग की जा रही है उसके साथ यह भी निर्देश है कि आज जब चुकि जुम्हे की नमाज होनी है तो ऐसे उसके साथ की इसी इसी ना पैदा करते जो से जो है लावन और खराब हो इन सब चीजों को लेकर कल ही रात में जो है डीजबे मुख्यारे से निर्देश यारी कर दिया कैसा सभी जीलों कप्तानों को और तमाम जगाँ पर जैसा की फोर्स यहां दिखाई पढ़ लगी है ज तो ऐसे में उनको डिप्लॉइमेंट कर दिया गया बहुत ज़्यदा मुख्यल नहीं पड़ी है तो लाइन ओर को लेकर जो है पूरी तरह से जो चाक्चोबन में विश्ता है वो दिखाई पढ़ लए है सेक्योर्टी को लेकर कल ही जो है वकादा डीज़ीपी की तरह से नि बिल्कुल विश्णल और जिस तरह साब बता रहे है कि जो पौस्ट्म करने look के टीम है दॉक्टरों के जू तीम है फो लखना हुससरार रहे है तो लेकर सब्सक्राइब इसको लेकर कोई जानका्री के टीम को लेकर प्रफित पैसे वो सब चीजे की जाते हो कि ये जो पूरा मामला है ये बड़ा हाई प्रुफाइल मामला है और इसलिए पुलिस हो चाहे जील प्रशाशन हो चाहे जीला प्रशाशन हो हर कोई जो है हर चीज फूंक के कदम रख रहा है क्योंकि सब को पता है कि इस पर सबकी निगाहें बनी और पूट पूट कर पूस कदम रख रही है, सावधानी आपर बढ़ती जा रही है, विशाल लगातर पूरे मामने पर नज़र बना कर रखें, आगे भी आपसे अपडेट लेते रहेंगे, फिलहाल आपका बहुत रशुक्रिया थमाम जानकारी पहुचाने के लिए तो गैंग्स्टर मुक्तार अंसारी की मौट से उतर प्रदेश में माफिया राज के एक यूगकान्त हो गया, लेकिन 63 साल के उमर में 33 से ज्यादा क्राइम उसके नाम पर दर्च है, जिनमें से कई मामलों में उससे सजा सुनाई जा चुकी थी, जब कि कई केस अब भी पैंट की ही रहेंगे, मगर मुक्तार की मौट से उसके सताई लोगों ने जरूर रहत की सांस ली, क्या है मुक्तार की क्राइम कुंड़ी और कैसे हुआ उसके गुनाहों का हसाब, देखे इस रपोर्ट में अपराग की दुनिया के अर्धाय का अंध, 63 साल की उम्र, 63 से ज्यादा क्राइम मुक्तार अंसारी, एक वक्त था जब इस नाम को सुनकर, बड़े-बड़े लोग थर-थर कापते थे, दहशत ऐसी कि अगर मुक्तार के नाम से कोई फोन भी कर दे, तो आदमी की नींड उड़ जाती थी, आतंक ऐसा की पुलिस भी उस पर हाथ डालने से पहले, दस बार सों कुछती थी, लेकिन मुक्तार के माफिय डौन बनने की कहानी किसी फिल्म से कम नहीं है। बिरजेश सिंग गैंग ने कबजा करना शुरू कर दिया, अपने काम को बनाये रखने के लिए उसका सामना मुक्तार अंसाली के गिरो से हुआ और यहीं से बिरजेश सिंग के साथ मुक्तार की दुश्मनी शुरू हो गई। लोगों ने गोलियों से भून डाला, इजाम लगा मुक्तार अंसारी पर। साल 1996 जब गाजीपुर के एडिशनल S.P. रहे शंकर जैसवाल और उनकी टीम पर दिन दहाडे हमला किया गया, इस मामले में भी मुक्तार का नाम सुर्खियों में आया। 1996 में ही मुक्तार पहली बार विधायक बना और तभी से उसने बिर्जेश सिंग की सत्ता को हिलाना शुरू कर दिया। 1997 में पूरवांचल के सबसे बड़े कोईला वेपसाई, रूंक्ता के अपहरन के बाद मुक्तार का नाम क्राइम की दुनिया में च्छा गया। साल 2002 का विधान सभा चुना, क्रिशननंद राय ने मुक्तार के भाई अवजाल अंसारी को हरा दिया और इसी दुरान बिर्जेश सिंग ने मुक्तार अंसारी के काफले पर हमला कराया, जिसमें मुक्तार के तीन लोग मारे गए और बिर्जेश सिंग घायल हो गया। और यही वो वक्त थाज़ मुक्तार अंसारी पूरवांचल का सबसे बड़ा माफिया डौन बन कर उब्रा, फिर आया साल 2005 मुझ जिले में हिंसा भलकी और आरोप लगा मुक्तार पर जिसके बाद उसने पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया, इसी दोरान विधाय कृशननंद राइ की हत्या करवा दि गई, इसका आरोप भी मुक्तार पर लगा, कहानी अभी खत्म नहीं हुई थी, साल 2009 में मुक्तार पर ठेकेदार मन्ना सिंग और उसके साथी राजेश राइ की हत्या का आरोप लगा, इतना ही नहीं 2010 में मन्ना की हत्या के एक मात्र गभा, राम मौरे की भी हत्या कर दी गई इसका इलजाम भी मुक्तार गैंग पर ही लगा मुक्तार के रसूक को ऐसे समझा जा सकता है कि उसके लिए यूपी और पंजाब की सरकारें सुप्रीम कोर्ट में भिल गई थी दोनों सरकारों को सुप्रीम कोर्ट में शपत्पत्र देना पड़ा था पंजाब सरकार मुक्तार को अपने यहां की जेल में रखना चाहती थी जबकि योगी सरकार उसे यूपी लाकर अपरादों में ट्रायल कराकर सजा दिलाना चाहती थी और सुप्रीम कोर्ट में जीत होई योगी सरकार की 6 अपरेल 2021 को मुक्तार यूपी लाया गया और यही से उसके अंत की शुरुवात होई और करीब साले साथ बजे के आसपात उमर अंसारी को यहाँ पर पहुंचना है और उसके बाद आठ बजे से पोस्माटम की पूरी प्रक्रिया है वो शुरू होगी तो ऐसे में यहाँ पर भी पूरी तयारी कर ली गई है इसके साथ-साथ आपको बता दें कि देखिए रूट लेकर इहां से सीधे पहले फतेपुर जाएगी फत्यपूर से कउशांबी जिए से सीधे जो होते हुए वह बनास पहुंचेगे बना रसते सीधे घाजिपूर बसचे जो है जो शेहर के बाहर का रास्ता उसको चुना जाएगा और उसी रास्ते से ही शव को लेकर जाए जाएगा। बड़ी खबर पुलिस सुरक्षा में गाज़ेपूर पहुंचेगा मुक्तार का शव, पुलिस सुरक्षा में सुकुर्दे खाकोगा मुक्तार अंसारी, तो मुक्तार अंसारी का शव सीधे कबरिस्तान पहुंचेगा, नमाजे जनाजा पढ़ने की बार मुक्तार के शव को द हमारे सेयोगी लगातार विशाल बने हुए विशाल जिस तरह से चोकी प्रक्रिया जो होती है पोस्ट वाटरम पहले होता है उसके बाद शव को परजनों को सौपा जाता है लेकिन इस मामले में ऐसा होता हुआ नहीं दिख रहा इसलिए भी ने दिख रहा है क्योंकि जो परिवार के जो सदस हैं उनमें अवजाल अंतारी यहां पर नहीं शोक प्रक्रक्ट करने वालों की भीड़ है वो यहां पर फिर से परिक्टा होना शुरू हो गई है और जो परिशार सनी खमला है उसने अपने जो सुरक्षा है जो चोकसी है वो और भी बढ़ा दी है आप देखे सामने आपको यहां पर भेंड दिखाए देगे भीड़ किनारे करते हुए जो पुलीस कर्मी है वो दिखाए देंगे पियसी के जवानों बिया पर देना दिया और यह पियसी के जवान लोगों से अपील कर रहे हैं कि आप थोड़ा सब पीछे हट जाएए वहां तक ना जाएए और इसके साथ एक और अपडेट आपको बता दो पहले कि आज जो फाटक शेतर के दुकाने हैं उनको बंद रखने का निड़ा लिया गया है इस पूरी मसीह है आज उनके बीच नहीं है और जो यह सूचना उन्हें प्राप्त होई तो शूख रकट करने के लिए लोग यहां पर भाटक के बाहर मौजूद है और यहां पर पहुंचे हुए हैं और इस रहें को करने के लिए प्रशासरी का मला भी पूरी तरह से हाँ पर पुस्त लोग शूख में डोबे हुए हैं और अपना शूख टकट करने के लिए वो यहां पाटक पर पहुंचे हुए हैं भीनात के सामने आप देखें यहां पर और एक तस्वीर यह भीर के दिखाएंगे और दूसरी तस्वीर हम यह सुरक्षा के इस टुकड़ी के दिखाएंगे आप देखें आप सुरक्षा के यह जो लोग हैं वो मौजूद हैं पूरे प्रदेश में 244 लागू हैं लोगों से अपील के जा रही हैं कि आप यहां पर कोई भी ऐसी अर्दवस्ताव पन्ना होने दे लेकिन चुके कहा जाता है इस शेतर के भाईजान कहा जाते हैं और उ यहां पर जो युवावर्क के लोग हैं वो भी तो यह सूचते के यह बात तो नहीं करना चाह रहे हैं लेकिन आपको हम तस्वीरे दिखा रहे हैं यहां पर ज्यादा से ज्यादा सिंख्या में लोग भी मौजूद है और पुरे मौहमदावाज शेतर में इस तरीके आपको इंतजाम दिखाई देंगे शुरक्षा के पॉइंट यहां पर बनाए गए हैं और हर एक पॉइंट पर कड़ी शुरक्षा यहां पर तेनाथ के गई हैं लोग यहां पर पहुँच रहे हैं तो जो लोग पहुँचे उन से जान लेते हैं जब यह सूचना मिली कितना अस्थ करने वाली यहां की लिए हैं आज इस चैतर में मुक्तार अंसारी को किस रूप में देखा जाता था भाई जान मसीह सिरा वाई। हम लोगों के लिए यहां के लिए तो मस्याही थे आज इस शेत्र के दुकानों को बंद रखने का ने लिया गया है तो सभाविक से चीज है इसे कोई नीड़न नहीं है अवारे घर की यह ताजियत करनी है तो इस पूरे घटना के बाद आज शेत्र में अपना शोक प्रकट करेंगे कैसे अब तक दुकान के कोई नहीं लिया गया है लेकिन यह हमारे भाई भी थे चाचा भी है दादा भी है एक तरीके से कहा जाए कि हम लोग के रहनमात हैं इसको देखते हुए हम लोग अपनी दुकाने अपने मन से बंकिया जाएगा पूर निर्दे नहीं है मतलब ब्यक्तिकत से यह सुचना आपको कितना दुखे करने वाली कितना दुख दे्ले का किमी लोग लोग ने तैरे बंस्यार हैं आज मसीह की मौत की ख़बर जब सामने आई जोहट डाल करके माट जोहट डाल करके माट यहाँ पर जो लोग हैं जो समर्थक हैं वो इस मुक्तार अंसार की मौत की बार देखे है ऐलर्ड जुआरिक कर दिया गया है बड़ी ख़बर गाजिपूर समयत का इस जिलो में धारा 146 लागू कर दी गई है जुमे की नमाज को देखते हुए अलर्ड जुआ रिकिया गया है बीती रात की देखे घटना जो है मुस्तैद है यहां पर अलगले की इलाकों की तस्वीरे पुलिस पोर्स जो है यहां पर आप तैनाती बीती रात से ही लगाता देख रहे है आज सुभे का जो वक्तिया आपर बताए ज़ए आट पची के बाद जो है गाजीपुर में एक खास तर से धार 114 लगा दी गई है बानदा इलाका यहां पर भी देखे एक खास तयारी यहां पर पुलिस प्रिशासन की नजर आ रही है तो कुछ ही देर बाद पोस्मॉटम होगा और उसके बाद पोस्मॉटम के बाद जो है मुक्तार अंसारी के श्रफ को सीधे कबरिस्तान ले जाए जाएगा उनके परिजन को नहीं सौपा जाएगा फिलहाल ये चार तस्वीर दिखा रही है कि किस तरह के हालात इस वक्त पूरे इलाके में बने हुए है हमारे सयोगी विशाल रगवंशी बने हुए लगातार विशाल अलग-अलग इलाकों की तस्वीर हमने देखी कि किस तरह से पुलस वर्शासन ने तयारी कर ली है कोई भी चूक ना हो देखे बिकोल तमाम जगाओं पर जो है इस बात को लेकर जो है कोशिश की जा रही है कि कहीं भी कोई चूक ना हो और यहां पर बांदा में भी मैं आपको तस्वीरे दिखायता हूँ यहां पर भी हैवी डिप्लॉमेंट जो है वो देखने को मिला है तो से पहले मैं आपको त इरिया को क्रोस करके उसपार ना जाए इस बारे भी विशेज धिया द्यान अका जाए इसके साथ जो सेंट्रल फॉर्सेश है उनका भी डिप्लॉमेंट जो है वो कर दिया गया है और हम आपको तस्वीरे भी दिखाते हैं कि जो इहां पर पहुंच चुकी है कोशिश पहले जानकारी दूसरी जानकारी यह कि आठ बज़े के आसपाथ जो पहले ही आठ बज़े के आसपाथ जो यह जो पूरी तरह से आपको दिखाएता हूँ कि मैं इस वक्त पिल्कु ठीक मरचरी के बाहर मौझूद हूँ और आपको देखे मैं तस्वीरे दिखाएता हूँ अब इनको पूरी तरह से अलग अलग जगहों पर डिप्लाइट किया रहा है चुकि यह कहा जा रहा है कि आप किसी भी तरह से इनको जो है वह आपको यहां पर दिखाई पढ़ेंगे और लगातार आप तस्वीरे देखिए केवल कि यहां पर भी भारी पुलिस बल जो है उ इसकोट साफ तो पर विशार यहां पर टैनाथी नज़र आ रही है जवानों की आप नज़र बना के रखे बांदा में जिस वक्त देख्ये यहां पर जो पोस्ट-मॉINA रहा है पूरी तैयारी यहां पर हो चुकी है डाक्टरों की टीम यहां पर होँचने वाली है तो है मु अब इसमें भी भाईया कुछ कहना और छुपा रह गया है जो वेक्ति अपनी मुठी नाबद करता हो जो वेक्ति इतना कमजोर हो कि उसको खुद ही जेल प्रशासन लेकर ICU आता हो और खुद ही 12 गंटे बाद 14 गंटे बाद उसको फीट बताकर फीट ठोकर की जाईए आप ठी और 14 गंटे बाद जेल की तनाई बैरिक में भेतिया जाता हो दो दिन उन्होंने अपनी रात कैसे बिताई होगी यह मैं सोच सकता हूँ जब आज साहे तीन बजे मुझे टेलिफून पे उन्होंने का है कि मैं इस हालत में भी नहीं हूँ कि मैं जेल के वीसी रूम तक जासक करशन अंद्राय के हत्या के मामले में मुक्तार अंसारी को सजा हुई थी कल इस मुक्तार की मौत की ख़बर आने की बात करशन अंद्राय के बेटे पियोष ने जीनु से खास बातशीत की सुनिये उन्होंने क्या कहा कि अपरादी जो समाज के लिए एक गंदे की तरह है उनका जितना सफाया हो सचे जो सफाया होना चाहिए और मैं इसलिए इसे पूर में भी मैं नयापालिका सभी कई बाद शुक्र गुजार हूं कि उन्होंने ऐसे अपरादी को दो बाल आज इवन काराबाद लिया मेरे प में अल्ला कहूं या भगवान कहूं या बाबा बुरत नाच का जर्बार कहूं वहाँ से फैसला आया है और मैं बहुत खुश हूं आज की दिनके तो प्यूश राय को आप सुन रहे थे और उन्होंने पूरे मामने को लेकर कुशी जाहर थे मुक्तार की मौत की बाद एक पुलिस जो है अलर्ट मोट पर नजर आ रही है सोशल मीडिया पर भी खासी नजर रखी जा रही है क्योंकि यूपी पुलिस का सक्ति यहाँ पर नि हुई है तैना थे पुरी तरह से पुलिस और जवान लेकिन अगर सोशल मीडिया की बात करें तो सोशल मीडिया पर भी नजर रखी जा रही है अब इस एरिया को पुरी तरह से कवर्ड किया रहा है और आप तस्वीर दे सकते हैं कि यहां पर भारी फुलिस बल उसको पनाज कर दिया गया है और पूरी दिप्लाइमेंट आपको यहां पर दिखाई पड़ेगा पकाइदा यहां पर अभी पूरे एरिया को कवर करके अब साथ विजे से जो है यह कहा जा रहा है कि जोगी इस उमर अंसारी जो है साथ सारे साथ के आसपाफ यहां पहुंचेगा तो ऐसे में आट विजे स पूरी कारवाई शुरू होगी तो उससे पहले यहां पर भारी पूरी पूरी को बिजे साथ किया गया है इसके साथ उस्तर प्रदेश में तमाम जगहों पर शोशल मीडिया पर बहुत जग पहीं नजल रखी जा रही है किसी भी तरह से कोई अगर गलत पोश्ट करेगा तो खिलाफ सक्त कारवाई की जाए इसको लेकर निर्देश भी जारी कर दिया गया है पूरे शहर भर में अलग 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 जगहों पर पैट्रोलिंग कर रही है पुलीस आज चुकी दुम्हा है तो दुम्हे की नमास दुरान तमाम मजीदों के बाहर भी जो है विशेश निर रखी जाएगी और पूरी तरह से जो कहीं से भी कोई अगर ऐसी कोई घटना आती है जिसमें विरोध हो या कोई अपती जनक पोश्ट करता तो उसे खिलाफ सक्त कारवाई करने के भी निर्देश जारी कर दिये गये हैं तो यह पूरा अपडेट अभी तक का है कि आप साथ साथ बज़े के आसपास उमर अंसारी यहां पहुंच जाएगा आड़ बे से पंचनामा और पोस्माटम की जो करवाई है वो शुरू हो जाएगी और यह माना जारा है कि साड़े ग्यारा बारा बेज़े के आसपास जो है शेफ को लेकर यहां से फुली जो है वो रवाना हो बिल्कुल तो लगभग दो से तीन घंटे का वक्त यहां पर लग सकता है क्योंकि आड़ बजे का जिस तरसे वक्त यहां पर बताया जो रहा है बताया यह भी जा रहा है कि लखनाव से बड़ी टीम यहां पर डॉक्टर की पहुंचेगी जो पोस्टम करेगी और बकाइदा विडियोग्राफी यहां पर की जाएगी और खबर यह भी आरी है कि मुक्तार अंसारी के जो बेटे हैं ओमर अंसारी वो भी यहां पर पहुंचेंगे हलाकि उनकी जो दो भाई हैं वो यहां पर नहीं पहुंचेंगे और उसके बाद पोस्टम की जो प्रक्रिया है जब तस्वीर भी हमने देखी कि किस तरह से वहां पर मातम पसरा हुआ है और लोग जो है शोक व्यक्त कर रहे हैं कुछ लोग जो है मुक्तार अंसारी को अपना भाई मानते थे अपना मसीह मानते थे और ऐसे में वो लोग जो हैं वहां पर शांती से खड़े हुए हैं काई दु जेल में मुक्तार अंसारी की तबियत बिगड गई, सीधे उसे अस्पताल भीजा गया, जहां पर ये खबर आई कि उसे हार्ट अटाक आया है, कार्डिक अरेस्ट की वज़े से मुक्तार अंसार की मौत हो गई, हमारे सयोगी लगाताल विशाल रगोणशी बने हुए है, परिवार को शव नहीं सौपा जाएगा, और चुकि यहां से सीधे शव को ले जाके कबरिस्तान में सुप्रुदेखा किया जाएगा, उमर अंसारी साथ में मौलंस में जाएंगे, इस बारे में अभी तक फिलाल एक राय बनी है, हाला कि अंतिम फैसला मजिश्ट को लेना ह पंचनामा के बाद जब पोस्माटम होगा, उसके बाद ही बैस्ट्रेट जो है जो फैसला लेंगे, उस पर ही तमाम जो चीजे हैं वो आगे की करवाई होगी, लेकिन अभी तक आपको बता दें कि इस पूरे मामले को लेकर ये बिल्कुल इस पश्ट है कि अभी तक परिव या बारा बज़े के आसपास यहां से रवाना होगी, तो यह एक प्रॉक्षाहिं बताया जा रहा है, लेकिन अभी फिलाल थ्वास इंतिदार इसलिए करना पड़ेगा, क्योंकि सारे साथ बज़े के आसपास उमर अंसारी जो है, वो यहां पर पहुचेंगे, तो यह आपक से सुरक्षा वैस्ता को चाक चौबन रखा गया है, इसके साथ साथ जो सबसे महत्मूल बात है, वो यह है कि आपको बता दें कि यहीं मरचरी के बाहर जरूत अनात है, लेकिन जो तमाम लो लीगल पॉइंट है, उसके अधार बात है, बारी डिप्लोटमेंट यहां पर पो पॉन पर जीनियों से क्या कहा, आप 26 तारिक को भी आये थे मेडिकल कॉलेज में जब मुक्तार अंसारी को यहां लेकर आये थे, जेल करमी, आया था मैं और मुझे एकने भी नहीं दिया गया था, अबाफ अफ़ाल अंसारी जो सामसर था, उनको मिला आये गया था, उस वक् मुक्तार अंसारी का पोस्ट मॉटम जो है, शुरू होगा, हमने तस्वीरे भी देखी मौके से, किस तरह से जो है, पूरी जो फोर्स यहां पर तैनात्याबर की गई है, क्योंकि सुरक्षा बनाय रखना एक बड़ी चनौती, पुलिस प्रशासन के लिए, पांच डॉक्ट जहां डॉक्टरों की टीम तैनाती मौचो थी नौर डॉक्टरों की टीम, ऐसे में इलाज वहां पर शुरूगा और तब बताय गया कि मुक्तार अंसारी की मौत हो गई है, दिल का दौरा पढ़ने से, उसके बाद से देखे, लगातार रात भर सही, पूरे इलाके में तैना पूलिस प्रशासन की नज़र आ रही है, अब जो है पोस्ट मौटन जब होगा उसके बाद इंतजार किया जा रहा है कि पोस्ट मौटन के बाद माफिया मुक्तार अंसारी की शक्त को सीधे ले जाये जाएगा, कालीबाद का ब्रिस्तान जहां पर उसे सुपुर्दो खात क परिवाद गाजिपूर में मौचूद है, गाजिपूर की तस्वीर में हमने देखी कि घर के बाहर किस तरह का माहौल इस वक्त बना हुआ है, मातम पसरा हुआ है, लगातार सवाल ये भी उट रहे है, मौत को लेकर जाच की बात कही जा रही है, जो दो भाई है मुक्तार अ देड़ घंडे का वक्त यहां पर बचा है, उसके बाद माफिया मुक्तार अंसारी के पोस्ट वाटम की जो प्रक्रिया है, वो शुरू होगी। का नाम आया, इतना ही नहीं, 1996 में गाजीपूर के एडिशनल स्पी रहे शंकर जाइसवाल और उनकी टीम पर दिन दिहाडे हमले का आरोप लगा, मुक्तार अंसारी पर 1997 में कोईला का रोबारी नंद किशोर रुंग्टा के अपहरण में शामिल होने का केस दर्श किया गया इतना ही नहीं, 2010 में मन्ना की हत्या के एक मात्र गवा, राम सिंग मोर्या की भी हत्या कर दी गए, इसका रोब भी मुक्तार गैंक पर ही लगा, मुक्तार अंसारी पर हत्या, हत्या के प्रियास, धमगी, धोका धड़ी समेत कई आपरादिक मामलों में करीब 65 केस दर्श थे देट हम आपको अता रहे हैं, पोस्ट वॉट्रम के बाद शव सौपा नहीं जाएगा परिवार को, तो पुलस उरक्षा में गाजिपूर पहुचे का शव, क्योंकि बहुत ही एहम होगा, शव को बांदा से गाजिपूर ले जाना, एक लंबा रास्ता यहां पर टैय करना ह पोस्ट वॉट्रम के बाद देखे, शव को परिवार को नहीं स्वापा जाएगा, सीधे कबरिस्तान ले जाएगा, पुलस उरक्षा के बीच में उन्हें बता दे शव को गाजिपूर ले जाएगा, तो एक ये जगह जो मुखतार अंसारी के पिता के कबरगाह के बगल में हैं, और अगर बात करें, तो जो दूसरी जगह है, वो इस रो में आपको आगे दिखाई देगी, इस क्रम में आपको आगे दिखाई देगी, यानि पेड के बगल का जो शेत्र आपको दिखाई दे रहा है, वो आपको वहाँ पर जो सामने ये शेत्र दिखाई दे रहा है, वो जगह होगी हाला कि अभी इस पर पूरा निड़ा नहीं लिया जा सका है एक कुल चार से छे खंटे कबर खोदने में लगेंगे और दो घंटे इसकी साब सफाई में लगेंगे है जो सफाई करने वाले लोग हैं उसकवरगा की सफाई कर रहें जाडू लगना शुरू हो चुका है यानि अब सुपुर्दे खाक की तैयारिया शुरू हो चुकी है क्या अभी तक सूचना क्या UNivea है आज इस तौट भॉषाक को जो चुछ ना मिले तब के बाद से जो स्थानिय लोग हैं आपका मन क्या कह रहा है इस पूरे परिवार की कबरगा की देख रहे करने वाले आब एक जी हम लोग का जो आत्मा है रो रहा है और उपर वाला है इसका जरूर फैसला करेगा यहां के पूरी अवाम रो रही है मुक्तार अंसा आपको जो कबरगा दिखाई देगी यह मुक्तार अंसारी के पिता की कबरगा है और अगर बात करें तो इनके बगल में संभावना जताई जा रही है कि बगल में इनके कबरगा यहां पर बनाई जा सकती है यहां पर जो सुपूर्दे खाक है वो किया जा सकता है लेकिन कि दो पॉइंट और अगर बात करें तो अब जाल अंसारी के निर्णाई के बाद ये पूरी तरह से स्पस्थ होगा दो पॉइंट यहां पर निर्धारित किये जा चुके हैं साप सफाई यहां पर शुरू की जा चुकी है और कुल छे घंटे का वक्त लगेगा क्योंकि इस कबरिस्तान की मिटी सक्त बताई जा रही है तो छे घंटे का वक्त और छे घंटे के वक्त में यहां पर खुदाई शुरू होगी और उसके बाद जो कबरगाह में अगर बात करें तो पूरी तैयारी की जाएगी और उसके बाद सुपुर्दे खाक किया जाएगा तो कबरिस्तान में काली बाग कबरिस्तान में तैयारियां शुरू हो चुकी हैं सफाई की यहां पर बेवस्ता की जा रही है और उसके बाद क गबर को खोदने के इंतिजाम किये जाएंगे। माफिया मुफ्तार अंसारिक को सुपूर्देखा किया जाएगा। जुम्य के नमाज को देखते हुए यहाँ पर भारी सुरक्षा विवस्था यहाँ पर की गई है। बीती रात से जबसे इस खबर यह खबर आई जैसे ही कि जेल के अंदर माफिया मुक्तार अंसारिक की तव्यत खराब हुई। उसे पेट डर्ब की शिकायत हुई उसे उल्टिया हो रही थी उसके बाद सीधा उसे अस्पताल ले जाए गया जहाँ पर डॉक्टर मौचूद है नौट डॉक्टर के टीम उसका इलाज कर रहे थी और उसकी बाद जब खबर आती है कि उसकी मौत हो गई उसके बाद चौक की गई है और प्रॉपर तरीके से जो है विडियोग्राफी यहाँ पर की जाएगी माफिया मुक्तार अंसारी के शब का पोस्ट मौटम होगा लखनाओ से पांच विश्यशक के डॉक्टर यहाँ पर पहुँचेंगे दो से तीन घंटे का वक्त लग सकता है पूरे पोस्ट को कंट्रोल में रखना हालात सामाने रखना लॉयन ओर मेंटेन रखना एक बड़ी चुनाती पुलिस प्रशासन के लिए और दोपहर बात का वक्त यहाँ पर माना जा रहा है जब माफिया मुक्तार अंसारी को सुपूर देखा किया जाएगा उन्हें दफन किया जाएगा परिवार जो है जो घर है माफिया मुक्तार अंसारी का वो गाज़ेपूर में है और घर से महस 400 मीटर की दूरी पर कबरिस्तान मौचूद है माफिया डॉन मुक्तार अंसारी का गुरुवार देरात काडिया का रेस्ट से निधन हो लिया बांदा जेल में बंद मुक्तार की तबियत खराब होने के बाद उसे दुर्गावती मेडिकल कॉलेज में भरती कराया गया था जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो बे यूपी के पूर्वांचल में नब्बे के दशक में वो दौर था जब पूर्वांचल में रेलवे शराब और दूसरे सरकारी ठेके हासल करने की रेस लगी रहती थी और इसी रेस में कई अपराधियों के गैंग उभरने लगे थे उसी दौर में कॉलेज में पढ़ाई करने वाले मुकतार अंसारी ने बाहू बली मक्नू सिंग का दामन थाम लिया और मक्नू सिंग उस समय हरी शंकर तिवारी का राई ठांग था और उसी दौरान कोर्ट परिसर में एक गोली कांड होता है जिसमें एक नाम सब से उभर कराता है और वो था मुकतार अंसारी का जिसके बाद मुकतार अंसारी क्राइम के दुनिया में बढ़ने लगा और वारानसी, जौनपुर, गाजीपुर, मौू और बलिया में उभरते हुए बाहु बली मुकतार अंसारी का दब दबा बढ़ने लगा और बढ़ते बढ़ते सत्ता के गलियारों तक पहुच गया और अपने बाहु बल के दम पर मुकतार ने खुद को और अपने भाई को सियासत में सिट किया इस बीच बड़ी खबर उत्रप्रवेश के गाजेपुर से जहां मुहमदाबाद फातक में आज दुकाने बन रहेंगी मुहमदाबाद फातक वही लाका है जहां मुकतार को सुपुर्देखा किया जाएगा दुकानदारों ने पैसला किया है कि वो आज अपनी दुकाने नहीं खोलेंगे मुकतार अंसारी की मौत पर यहां शोक का माहुल बना हुआ है और खबर यह आ रही है कि मुहमदाबाद फातक पर तमाम जो दुकाने मौचूद है वो आज बंद रहेंगी मुकतार अंसारी की मौत पर यहां शोक का माहुल बना हुआ है आपको बता दे आज पोस्वाटम होना है मुकतार अंसारी के शव का सुम्हे 8 बजे बांदा में और यहां पर डॉक्टरों की टीम पूरी तैयारी के साथ पोस्वाटम यहां पर करेगी हाला कि परिवार की तरफ से जांच की बात कही जा रही है बार-बार ये कहा जा रहा है कि उनकी खाने में जहर दिया जा रहा था यहां तक कि मुक्तार अंसारी की तरफ से भी यही बात कही गई थी अलकि अब जो है ये जो बात यहाँ पर कही जा रही है कि कार्डिक अरेस्ट की वजह से मुक्तार अंसारी की मौत बोर गई है हमारे सयोगी लगातार विशाल रगवनशी बने हुए हैं बांदा से और जो हमें पलपल की अपडेट दे रहे हैं खबर ये है कि पोस्ट मौटम के लिए डॉक्टर की टीम यहाँ पर पहुंचेगी जो लखनव से रवाना हो चुकी है भारी सुरक्षा ववस्था की बीच में पोस्ट मौटम होना है देखे बिकुल डॉक्टर की टीम है बस कुछी देर के बाद यहाँ पर पहुंच जाएगी और भारी सुरक्षा ववस्था के बीच में यह पूरा पोस्टमाटम होना लेकि इस बीच आपके बड़ी खबर बता जाता हूँ की मजिश्यल जाच के आदेश भी कर दिये गए हैं इस पूरे प्रकण की मजिश्यल जाच होगी तीन मेंबर मजिश्यल जाच में होंगे और दो डॉक्टर्स की टीम भी मौझूद रहेगी कुल पांच लोग की टीम रहेगी जो इस पूरे प्रकण की मजिश्यल जाच सब्सक्राइब करेंगे आपको मैं तस्वीर लगातार दिखा रहा हूं तो यहां पर भारी पुरुषक्षा जो है वो तनाथ किया गया है और लगातार यहां पर हर चीज की जो है मौनिटरिंग की जा रही एक एक पहलू जो है चेक किया रहा है इसके साथ साथ चुकि आपको बता दें कि साथ साथ बजे के आस्वास उमर अंसारी जो है वो यहां पर पहुंचेगा तो उसको लेकर भी पुरी तैयारी की गई है कि उसको सीधे यहां से पोस्माटम हाओ तीने जरू दिखाए तो कि आप यह देख सकते हैं यहां पर देख पा रही है जवान यहां पर टैना पर नज़र आ रही है लेकिन अगर रूट की अगर बात करें क्योंकि पोस्माटम जो दो से तीन घंटे का वक्त यहां पर लगी को उसके बाद जिस रूट का इस्तमाल वो कौन सा रूट हो सकता है कितना वक्त यहां पर लग सकता है गाज़ीपूर बहुचने में अब आपको बताजे कि इसमें रूट को क्या कैसे टैग हुआ है तो यहां से पहले जो है फतेपूर जाएंगे फतेपूर से कौशाम्पी का जो रूट है खाइया मार्क होते हुए वो पकला जायगा और वहां से कौशामबी से सीधे हंडिया बाईपास होते हुए भदोही से सीधे बनारस से सीधे गाजीपूर के लिए जो सिक्स लेन बनी हुई है वहां से यह रास्ता पकला जाएगा तो यह रूट फिलाल अभी तैय किया गया है वहां से सीधे जो फोर लेन है वहां से सीधे जो गारी है वो रवाना हो सकेगी और इसलिए थ्वासा वक्त भी कम लगेगा हाला कि तभी ये कहा जा रहा है कि 7-8 गंटे का वक्त लग सकता है चुकि एक जो आसतन दूरी है 420 किलो मिटर की ये बताई जा रही है लेकिन अगर अलग अलग जिलो में जिस तरह से तस्वीर हमने देखी है पुलिस प्रशान राध भर से मुस्तैदी यहां पर लगाई हुई है तो तैनाती यहां पर पुलिस की जो नजर आ रही है अलग कहा का आप नजर आ रहा है क्योंकि कई जगों पर धारे 146 लागू की ग का गया है कि मुक्तार अंसारी का यहां पर आचा का सा प्रभाव रहा है तो ऐसे में इस बात को लेकर जो है विशेश निगरानी की जाए कहीं असा ना हो कि उनके समर्थ तक जो है वह हिंतक हो जाए इस तरह की चीज़े हो सकती है इसके साथ फेस्बूक पोश्ट शोशल मी विशेश निगरानी रखी जाए जुमी की नमाज के वक्त इस बात का ध्यान रखा जाए कि कहीं भी कोई भी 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 लिखटी ना हो किसी तरह से कोई माहल खराब करने कोशिश ना करे नमाज की आड़ में कहीं भी लिखटा करके कुछ इस तरह की इसी इसी ती ना पैदा कर एक टिक उसी तरह की फोर्ड उतर पडेश के तमाम जिलों में दिखाई पड़ेंगी, जो सेंटर फोरसे उनको भिब्लॉइट कर दिया गए है, चुकि चुनाओ के वक्त में ये इसलिस है और अलगलए जिलों में मौझूद थी, तो आसे मिं अनको डिपलाइमेंट कर दिया बहुत ज़्यदा मुश्किल नहीं पड़ी है तो लाइन ओर को लेकर जो है पूरी तरह से जो चाक्चोबन विश्था है वो दिखाई पड़ लए है सेक्योर्टी को लेकर कल ही जो है वकादा डीजीपी की तरह से निर्देश जारी कर दिये गए थे और अब फिलाल कुछ दिर के बाद चुकिए उमर अंसारी यहां पर पहुंचेगा तो उससे पहले कुछ बड़ी अपडेट्स है उसमें से एक मजिश्टियल जाच की आदेश है वो लखना उसे आ रही है हलाकि बार-बार यह सवाल उठाया जा रहा है कि एमस के डॉक्टरों से यहां बकराना चाहिए पोस्पॉर्टर में इसको लेकर कोई जानकारी टीम को लेकर देखे अभी लखनों के डॉक्टरों की जो टीम है वो यहां पर सीधे पहुंचे गी और बांदा पहुंच चुकी है लखनों की डॉक्टरों की टीम और वो सीधे यहां पर जब पोस्पार्टम होगा तब वो सीधे जो है मर्चरी हाउस में जाएगी और फिलाल बहुत जो है चीजे मिजगाइड ना हो इसके साथ इस बात का भी कोशिश किया जा रहा है कि बहुत systematic तरीके से step by step जो है वो सब चीजे की जाते हो कि यह जो पूरा मामला है यह बड़ा high profile मामला है और इसलिए पुलिस हो चाए जील प्रशाशन हो चाए जीला प्रशाशन हो हर कोई जो है हर चीज फूंक फूंक के कदम रख रहा है क्योंकि सबको पता है कि इस पर सबकी निगाहें बनी हुई है लगातार बिख्षी खेमा इसका फियाती जो है माईले लेले कुशिश कर रहा है पूरे मामने पर नजर बना कर रखें आगे भी आपसे अपडेट लेते रहेंगे फिलहाल आपका बहुत रशुक्रिया तमाम जानकारी पहुचा आने के लिए तो गैंक्स्टर मुक्तार अंसारी की मौट से उतर प्रदेश में माफिया राज के एक यूगकान्त हो गया लेकिन 63 साल के उमर में 33 से ज्यादा क्राइम उसके नाम पर दर्च है जिनमें से कई मामलों में उससे सजा सुनाई जा चुकी थी जबकि कई केस अब भी पैंटिं की ही रहेंगे मगर मुक्तार की मौट से उसके सताई लोगों ने जरूर रहत की सांस ली क्या है मुक्तार की क्राइम कुड़ी और कैसे हुआ उसके गुनाहों का हिसाब देखे इस रिपोर्ट में अपराग की दुनिया के अध्धाय का अंध 63 साल की उम्र 63 से ज्यादा क्राइम मुक्तार अंसारी एक वक्त था जब इस नाम को सुनकर बड़े बड़े लोग थर थर कांपते थे दहशत ऐसी कि अगर मुक्तार के नाम से कोई फोन भी कर दे तो आदमी की नींद उड़ जाती थी आतंक ऐसा की पुलिस भी उस पर हाथ डालने से पहले दस बार सोंचती थी लेकिन मुक्तार के माफिय डौन बनने की कहानी किसी फिल्म से कम नहीं है साल था 1988 जब मुक्तार ने जरायम जगत में कदम रखा मंडी परिशत की ठेकेदारी को लेकर लोकल ठेकेदार सच्चिदानंद राई की हत्या के मामले में मुक्तार का नाम सामने आया इसी दोरान बनारस में तुरुबवन सिंग के कॉंस्टेबल भाई राजंदर सिंग की हत्या कर दी गई इसमें भी मुक्तार का ही नाम सामने आया 1990 में गाजीपुर जिले के तमाम सरकारी ठेकों पर बिरजेश सिंग गैंग ने कबजा करना शुरू कर दिया अपने काम को बनाये रखने के लिए उसका सामना मुक्तार अंसाली के गिरो से हुआ और यहीं से बिरजेश सिंग के साथ मुक्तार की दुश्मनी शुरू हो गई नाम बड़ा हुआ तो पुलिस भी एक्शन में आई और 1991 में चंदौली से मुक्तार को गरफतार कर लिया गया लेकिन आरोप है कि रास्ते में दो पुलिस वालों को गोली मार कर वो फरार हो गया इसी दौरान अबदेश राय हत्या कान पेश आया जब वरणासी में कॉंग्रेस नेता अजराय के बड़े भाई अबदेश को पंच लोगों ने गोलियों से भून डाला इस जाम लगा मुक्तार अंसारी पर साल 1996 जब गाजीपुर के एडिशनल S.P. रहे शंकर जैसवाल और उनकी टीम पर दिन दहाडे हमला किया गया इस मामले में भी मुक्तार का नाम सुर्खियों में आया 1996 में ही मुक्तार पहली बार विधायक बना और तभी से उसने बिर्जेश सिंग की सत्ता को हिलाना शुरू कर दिया 1997 में पूरवांचल के सबसे बड़े कोईला वेपसाई रूंक्ता के अपहरन के बाद मुक्तार का नाम क्राइम की दुनिया मिछा गया साल 2002 का विधान सभा चुना क्रिशननंद राय نے मुक्तार के भाई अवजाल अंसारी को हरा दिया और इसी दुरान बिर्जेश सिंग ने मुक्तार अंसारी के काफले पर हमला कराया जिसमें मुक्तार के तीन لوگ मारे गए और बिर्जेश सिंग घायल हो गया और यही वो वक्त थाज़ मुक्तार अंसारी पूरवांचल का सबसे बड़ा माफिया डौन बन कर उब्रा फिर आया साल 2005 मौउज जिले में हिंसा भलकी और आरोप लगा मुक्तार पर जिसके बाद उसने पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया इसी दोरान विधाय कृश्ननंद राय की हत्या करवा दी गई इसका आरोप भी मुक्तार पर लगा कहानिय भी खत्म नहीं हुई थी साल 2009 में मुक्तार पर ठेकेदार मन्ना सिंग और उसके साथी राजेश राय की हत्या का आरोप लगा इतना ही नहीं 2010 में मन्ना की हत्या के एक मात्र गभा राम सिंग मौरे की भी हत्या कर दी गई इसका इलजाम भी मुक्तार गैंग पर ही लगा मुक्तार के रसूक को ऐसे समझा जा सकता है कि उसके लिए यूपी और पंजाब की सरकारे सुप्रीम कोर्ट में भिल गई थी दोनुस सरकारों को सुप्रीम कोर्ट में शपत्पत्र देना पड़ा था पंजाब सरकार मुक्तार को अपने यहां की जेल में रखना चाहती थी जफकी योगी सरकार उसे यूपी लाकर अपरादों में ट्रायल कराकर सज़ा दिलाना चाहती थी और सुप्रीम कोर्ट में जीत होई योगी सरकार की 6 अप्रेल 2021 को मुक्तार यूपी लाया गया और यहीं से उसके अंत की शुरुवात होई और करीब साले साथ बजे के आसपात उमर अंसारी को यहां पर पहुंचना है और उसके बाद आठ बजे से पोस्माटम की पूरी प्रक्रिया है वो शुरू होगी तो ऐसे में यहां पर भी पूरी तयारी कर ली गई है इसके साथ-साथ आपको बता दें कि देखिए रूट भी कर आसे से बाद से वो बनारा से घाजीपूर बस सबस्क्राका कर सकते हैं जया बर अंसारी को यह кораб हो साथ जाने की जरी इस वक्ते उए नजर आएकि इस सुरक्षा को लेकर खासा ध्यान यहां पर विशाल यहां पर देखा जा रहा है, पुलिस यहां पर यहां पर अचारी माफिया मुकतार अनसारी से जुड़ी बड़ी जौनकारी, उस मौटन की बाद शव पर जनों को नहीं सौपा जाएगा, ये इस वक्त की बड़ी खबर पुलिस सुरक्षा में गाज़ेपूर पहुँचेगा मुक्तार का शव, पुलिस सुरक्षा में सुकुर्दे खाकोगा मुक्तार अंसारी, तो मुक्तार अंसारी का शव सीधे कबरिस्तान पहुंचेगा नमाजे जनाजा पढ़ने की बार मुक्तार के शव को दफन किया जाएगा खबर ये भी है कि मुक्तार के दोड़ो भाई बांदा नहीं आएंगे हला कि उनके बेटे की यहाँ पर वहुचने की खबर मिल रही है क्योंकि कुछी देर बाद सुभे आट बजे का जो वक्त यहाँ पर बताया जो आ रहा है जब पूरी डॉक्तरों की टीम यहाँ पर टैनात रहेगी और पोस्ट वाटरम यहाँ पर वक्तार अंसारी का होगा हमारे सेयोगी लगातार विशाल बने हुए विशाल जिस तरह से चोकी प्रक्रिया जो होती है पोस्ट वाटरम पहले होता है उसके बाद शव को पर जनों को सौपा जाता है लेकिन इस मामले में ऐसा होता हुआ नहीं दिख रहा इसलिए भी नहीं दिख रहा है क्योंकि जो परिवार के जो सदस हैं और बीड़ा दी है आपको यहां पर भीड़ा दीखा देगे उसके साथ यह अवर अपडेट को वटा दो पर यह कि आज आज है जो फाटक शेत्र के दुकाने हैं उनको बंद रखने का निर्णा लिया गया है इस पूरी सूचना के बाद इस शेत्र की दुकानों को बंद रखने का निर्ड़ा लिया गया है तो यह आपको मैं तस्वीर दिखा रहा हूं और देखें जिस तरह से अपर पहुंची है लोगों को यहां पर मन में यह कहीं न कहीं है कि जो उनका मसीह है आज उनके बीच नहीं है और जो यह सूचना उन्हें प्राप् कि यह सूचना है लोग कहीं न कहीं जो यहां पर स्थानी शेत्र के लोग हैं वो स्थब्ध है वो इस पूरे जुब सूचना है उसको पर जब मिली तो एक पिनिट के लिए वेवेवे सनाटा सचा गया और अभी तक के सनाटा पसरा हुआ है लोग शोप में डोबे हुए है और अपना शोप टरकट करने के लिए वो यहां पाटख पर पहुँचे हूए है भीड़ा आपके सामने आप देखे यहां पर और एक तस्विर यह भीड़ी के दिखाएंगे और दूसरी तस्विर हम यह सुरकषा के इस टुकडी के दिखाएंगे आप देखेए आपस रग की खबर है लोग यहां पर उनकी मौत पर सांतोना प्रकट करने के लिए शोग प्रकट करने के लिए यहां पर पहुंचे हुए हैं यह घर की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं मुक्तानल थारीके और लोगों से बाचेत भी करते हैं तो यहां पर आये हुए हैं आपको प्रक करता और पूरे मुहम्दावाज शेत्र में इस तरीक के आपको इंतिजाम दिखाई देंगे सुरक्षा के पॉइंट यहां पर बनाए गए हैं और हर एक पॉइंट पर कड़ी सुरक्षा यहां पर तेनात की गई हैं लोग यहां पर पहुंच रहे हैं तो जो लोग पहुंचे किस रूप में देखा जाता था भाई जान मसीहा भाई जान हम लोग के लिए यहां के लिए तो मसीहा ही थे आज शेत्र के दुकानों को बंद रखने का निए लिया गया है सुभाविक से चीज है इससे कोई नीड़न नहीं है अवारे घर की यह ताजियत करनी है दरवाजे पे चीज है जिसकी दुकाने हैं बंद रखेगे जिस तरह से यह सूचना मिली इस पूरे शेत्र में कहा जा रहा है एक दम पूरी तरह से मातन चाया हुआ है परिवार को सा आज इस चेत्र में अप लोग अपना शोक प्रकट करेंगे कैसे अभी तक दुकान के कोई नहीं लिया गया है लेकिन यह हमारे भाई भी थे हैं चाचा भी हैं दादा भी हैं एक तरीके से कहा जाए कि हम लोग के रहनमात हैं इसको देखते हुए हम लोग अपनी दुकाने अपने मन से बन क्या जाएगा पूल निर्दे नहीं यह मतलब व्यक्तिगत निर्दाए हैं अपनी इच्छा है देखें आप आप भी पढूस में ही रहते हैं यह दूर गाउस हैं यह यह सूचना आपको कितना दुख्य करने वाली इस दुख देने हैं दूख देना सभे ज कि अर्शाइए सबको मंते जनते हैं अब बग ज्यादा मं दो एक वा इ bisa देतेठे रहेये घरीक क मस्या रहे हैं और हमि लोग लोग साथ देते मैं मशेर करें आज मसीह की मौत की ख़बर जब सामने आई जोहट डाल करके माट जोहट डाल करके माट यहाँ पर जो लोग हैं जो समर्थक हैं वो इस मुक्तार अंसार की मौत की बार देखे है ऐलर्ड जुआरिक कर दिया गया है बड़ी ख़बर गाजिपूर समयत का इस जिलो में धारा 146 लागू कर दी गई है जुमे की नमास को देखते हुए अलर्ड जुआर की आगया है बीती रात की देखे घटना जो है मुस्तैद है यहां पर अलगले इलाकों की तस्वीरे पुलिस पोर्स जो है यहां पर आप तैनाती बीती रात से ही लगाता देख रहे हैं आज सुभे का जो वक्तियां पर बताए ज़ए आट पची के बाद जो है गाजीपुर में एक खासतर से धार 114 लगा दी गई है बानदा इलाका यहां पर भी देखे एक खासत तयारी यहां पर पुलिस प्रशासन की नजर आ रही है तो कुछ ही देर बाद पोस्ट मौटम होगा और उसके बाद पोस्ट मौटम के बाद जो है मुक्तार अंसारी के श्रप को सीधे कबरिस्तान ले जाए जाएगा उनके परिजन को नहीं सौपा जाएगा यह चार तस्वीर दिखा रही है कि किस तरह के हालात इस वक्त पूरे इलाके में बने हुए हैं हमारे सयोगी विशाल रगवंशी बने हुए अलगातार विशाल अलग-अलग इलाकों की तस्मीर हमने देखी कि किस तरह से पुलस वर्शासन ने तैयारी कर ली है कोई भी चूक ना हो देखे विकोल तमाम जगाओं पर जो है इस बात को लेकर जो है कोशिश की जा रही है कि कहीं भी कोई चूक ना हो और यहां पर बांदा में भी मैं आपको तस्वीरे दिखायता हूँ यहां पर भी हैवी डिप्लॉमेंट जो है वो देखने को मिला है तब से पहले मैं आपको जो है इस अर्या को क्रॉस करके उस पार ना जा इस बारे भी विशेष द्यान का जा रहा है इसके सास्थ जो चैन्टव फोरसेस है उनका भी डिप्लॉयमेंट जो है वो कर दिया गया है और हम आपको तस्वीरे भी दिखाते हैं कि यहां पर पहुंच चुकी है कोशिश करे है बथैसे कि यह जानकार है कि पहले जानकारी यह कर ने तस्वीरे में आपको दिखा जा रहा है जो फोर्से से कोई भी गड़बडी ना हो इस वक्त तवाम जो जवान है वो आपको यहां पर तनाद दिखाई पढ़ेंगे और आपको यह पूरा चावनी में तबदील किया जा रहा है मरचरी के एरिया को और आप देख सकते हैं तमाम जो जवान है वो यहां पर पहुंचे हुए हैं और इनको पूरी तरह से अलग अलग जगहों पर डिप्लॉइट किया जा रहा है चुकि यह कहा जा रहा है कि आप किसी भी तरह से इनको जो है तो यह आपको यहां पर दिखाई पढ़ेंगे और लगातार आप तस्वीरे देखिये केवल कि यहां पर भी भारी पुलिस बल जो है उसको तैनात कर दिया गया है तो यह फिलाल पूरे उत्तरप्रदेश में 1224 लागू है लेकिन बादा में विशेश तोर पर आचुकी अभी कुझेर के बाद यह कहा जा रहा है कि पोस्माटम शुरू हो जाएगा तो वही मुक्तार नंसारी की बेटे उमर नंसारी देरात बांदा स्पताल पहुँचे थे इस दौरान उन्होंने मीडिया से भी बात की सुनिए उमर नंसारी ने क्या कहा खुद ही जेल प्रशासन लेकर आइसीव आता हो और खुद ही 12 घंटे बाद 14 घंटे बाद उसको फीट बताकर की ठोकर की जाईए आप ठीक हो और 14 घंटे बाद जेल की तनाई बैरिक में भेतिया जाता हो दो दिन उन्होंने अपनी रात कैसे बिताई होगी यह मैं सोच सकता हूँ जब आज साहे तीन बजे मुझे टेलिफून पे उन्होंने कहा है कि मैं इस हालत में भी नहीं हूँ कि मैं जेल के वीसी रूम तक जा स अब आप सोथी आप शाम को शासन की जाच पे भरोसा करें डिया सीधे नियाए पालिका जाएंगे नियाए पालिका जाएंगे इधर बीजबी विधाय कृष्णान राइक के हत्या के मामले में मुकतार अंसारी को सजा हुई थी कल इस मुकतार की मौत की खबर आने की बाद कृष्णान राइक के बेटे पियूश ने जीनू से खास बातशीत की सुनिये उन्होंने क्या कहा इसे अपराजी जो समाज के लिए एक गंदे क्यूने की तरह है उनका जितना सफाया हो सके वो सफाया होना चाहिए और मैं इसलिए इसे पूर्व में भी मैं नयापालिका सभी कई बाद शुक्र गुजार हूँ कि उन्होंने ऐसे अपराजी को दो-दो बाल जीवन काराबास दिया मेरे पिजाजी के मामले में M.P.M.L.E. कोर्ट में इंको साथ साल की सजा इनके और इनके भाई को मिली तो मैं कहीं ने कहीं मानता हूँगी जो कमी वशी नयापालिका में रह रही आज रमजान के इस महीने में अल्ला कहूँ या भगवान कहूँ या बाबा बुरकनाच का दरबार कहूँ वहाँ से ये फैसला आया है और मैं बहुत खुश हूँ आज के दिन पर तो पियूश राय को आप सुन रहे थे और उन्होंने इस पूरे मामने को लेकर कुशी जाहिए थे मुक्तार की मौत की बाद एक ये पुलिस जो है अलर्ट मोट पर नजर आ रही है सोशल मीडिया पर भी खासी नजर रखी जा रही है क्योंकि यूपी पुलिस का सकती यहाँ पर निर्देश जा पर आ गया है और ऐसे में मुक्तार की मौत की बाद पुलिस जो है अलर्ट में है तो जमीनी यहाँ पर एक्शन देखा ज़ा रहा है विशाल रखुएंशी लगतर हमारे सथ बने हुए विशाल अलग अलग गिलाखों की तस्वीर तो हमने देख ली कि किस तरह से पुलिस ने मुस्तैदी यहाँ पर बनाकर रखी हुई है तैनात पुलिस और जमान लेकिन अगर सोशल मीडिया की बात करें तो सोशल मीडिया पर भी नज़र रखी जा रही है अब इस एरिया को पुलिस बल जो है उसको तनात कर दिया गया है और पुलिस दिप्लॉइमेंट वो आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेगा पकाईदा यहाँ पर इस पुले एरिया को कवर करके अब साथ विजे से जो है यह कहा जा रहा है कि जोगी इस उमर अंसारी जो है साथ सारे साथ के आस्पाफ यहाँ पहुंचेगा तो ऐसे में आट विजे से पुली कारवाई शुरू होगी आज चुकी दुम्हा है तो दुम्हे की नमास दुरान तमाम मजीदों के बाहर भी जो है विशेश निग्राई रखी जाएगी और पूरी तरह से जो कहीं से भी कोई अगर ऐसी कोई घटना आती है जिसमें विरोध हो या कोई अपती जनक पोश्ट करता है तो उसे खिलाफ 11-12 बेजे के आसपा जो है शेफ को लेकर यहां से फुली जो है वो रवाना होगी जी बिलकुल तो लगभग 2-3 घंटे का वक्त यहां पर लग सकता है क्योंकि 8 बजे का जिस तरह से वक्त यहां पर बताय जो आ रहा है बताय ये भी जा रहा है कि लखना उसे बड़ी टीम यहां पर डॉक्टर की पहुंचेंगे जो पोस्ट मॉटम करेंगी और बकाइदा विडियोग्राफी यहां पर की जाएगी और खबर ये भी आ रही है कि मुक्तार अंसारी के जो बेटे हैं उमर अंसारी वो भी यहां पर पहुंचेंगे हाला कि उनके जो दो भाई हैं वो नहीं पहुंचेंगे और इसके बाद पोस्ट मॉर्टम की जो प्रक्रिया है जब पूरी हो जाएगी उसके बाद शब को सीधे ले जाए जाएगा गाजीपूर जहापर जो है कालीबाग कब्रिस्तान है वहाँ पर सुपूर्दे खाक किया जाएगा मुक्तार अंसारी को खब खड़े हुए है काई दुकाने वहाँ पर जो है लोगों ने अपनी बंद कर दी है तो दोनों जगों की तस्वीर हमने आपने दिखा को दिखाने की कोशिश की पूरे उत्तर प्रदेश की बात करें तो अलग अलग जिलों के तस्वीर हमने देखी हमने कासकंज की तस्वीर देखी हमने गाजीबुर की तस्वीर देखी बांदा में भी हमने देखा कि किस तरह से पूरी सुरक्षा व्यवस्था नजर आ रही है और रात सही जब खबर यह आई कि जेल में मुक्तार अंसारी की तबियत बिगड़ गई सीधे उसे अस्पताल भीजा गया जहां पर यह ख जो शव है उसे ले जाए जाएगा कबरिस्तान यानि परिवार को शव नहीं सौपा जाएगा परिवार को शव नहीं सौपा जाएगा और चुकि यहां से सीधे जो है शव को ले जाके कब्रिस्तान में सुप्रुदेखा किया जाएगा उमर अंसारी साथ में मुलंस में जाएंगे इस बारे में अभी तक फिलाल एक राय बनी है अंतिम फैसला मजिस्ट्रेट को लेना है पंचनामा के बाद जब पोस्माटम होगा उसके बाद ही फैसला लेंगे उस पर ही तमाम जो चीजे हैं वो आगे की करवाई होगी लेकिन अभी तक आपको बता दें कि इस पूरे मामले को लेकर ये बिल्कुल स्पष्ट है कि अभी तक परिवार को कोई भी शफ सोपने की बात नहीं कही गई है यह का गया है कि लोइन और और को लेकर कोई मुश्किले हो सकती है रहा he लगारं या तस पास यहां से रवारा जाए लेकिन आभी फिलाल्ए का इस आस पास और उमर अंसारी यह यहां पर उचैंगे तो यह आपको तस्फिरें में लगातार दिखा रहा हो ये आप तस्वीरे देख सकते हैं कि यहां पर जो है लगातार पुलिस बल जो है उसको तरनाद किया गया है और ये तस्वीरे देखिए आप देख सकते हैं कि यहां पर भारी पुलिस बल है उसको यहां पर तरनाद किया गया है तो यह जो है इस वक्स स्रुक्षर वैस्टा को चाक चौबन रखा गया है इसके साथ साथ जो सबसे महत्मूल बात है वो यह है कि आपको बता दें कि यह कि मरचरी के बाहर एज़क फोर्ड जरूत अनात है लेकिन जो तमाम लीगल पॉइंट है उसके अधार पर भारी डिप्लॉटमेंट यहां पर फोर्ड का नज़र आ रह आप 26 तारी को भी आए थे मेडिकल कॉलेज में जब मुक्तार अंसारी को यहां लेकर आए थे जेल कर में आया था मैं और मुझे एकने भी नहीं दिया गया था अबाफ अफ़ाल अंसारी जो सामसर्थ है उनको मिला आए गया था उस वक्ति उन्होंने यह भी बात कही थी अ गया था मैं बुच्छित हो गया था मुक्तार अंसारी की मौत हो गई थी कल जब उसकी तवियत बिगडी जेल में उसकी बात सीधे उसे अस्पतार ले जाए गया जहां डॉक्टरों की टीम तैनाती मौचोद थी नौर डॉक्टरों की टीम ऐसे में इलाज वहां पर शुरूग और तब बताय गया कि मुक्तार की मौत हो गई है दिल का दौरा पढ़ने से उसकी बाद से देखे लगातार रात भर सही पूरे इलाके में तैनाती यहां पर पुलिस प्रशासन की नज़र आ रही है अब जो है पोस्टम जब होगा उसके बाद इंतजार किया जा रहा है कि पोस्टम के बाद माफिया मुक् इस वक्त बना हुआ है मातम पस्रा हुआ है लगातार सवाल ये भी उट रहे हैं मौत को लेकर जांच की बात कही जा रही है जो दो भाई है मुक्तार अंसारी के वो बांदा नहीं पहुंच पाएंगे उनका जो बेटा है उमर अंसारी वो पहुंचेगा और जो है डौक्ट मुक्तार अंसारी की मौत के साथ ही परवांचल में बाहुबल का खात्मा हो गया मुक्तार को अलग-अलग मामलों में दो बार उम्र कैद हुई थी और वो 2005 से सजा काट रहा था सबसे पहले 1988 में ठेकिदारी को लेकर ठेकिदार सचिदानंद राए की हत्या मामले में मुक्त का नाम सामने आया 1991 में अवधेश राय हत्याकांड में भी मुक्तार अंसारी का नाम आया इतना ही नहीं 1996 में गाजीपूर के एडिशनल एसपी रहे शंकर जैसवाल और उनकी टीम पर दिन दिहाडे हमले का आरोप लगा मुक्तार अंसारी पर 1997 में कोईला का रोबारी नंद किशोर रुंग्टा के अपहरण में शामिल होने का केस दर्श किया गया था और साल 2005 में मौहिंसा मामले का आरोप भी मुक्तार पर लगा मॉक्तार अंसारी पर हत्या हत्या के प्रियास धंगी धोका दढ़ी समेत कई आपरादिक मामलों में करीब 65 केस दर्श थे तो माफिया मुक्तार अंसारी की पूरी क्राइम कुंडली आपने जान ली और आपको बता दें सुपुर्दे खाक होगा माफिया मुक्तार अंसारी और ये बड़ी खबर आ रही है पहले पोस्ट वाटम किया जाएगा माफ्तिय मोकार अंसारी से जुड़ी ये बड़ी अपडेट हम आपको अता रहे हैं पोस्ट वाटम के बाद शव सौपा नहीं जाएगा परिवार को पोस्ट वाटम के बाद शव को परिवार को नहीं सौपा जाएगा सीधे कबरिस्तान ले जाएगा पोलिस उरक्षा के बीच में उन्हें बता दे शव को गाजीपूर ले जाएगा तो एक ये जगह जो मुक्तार अंसारी के पिता के कबरगाह के बगल में है और अगर बात करें तो जो दूसरी जगह है वो इस रो में आपको आगे दिखाई देगी इस क्रम में आपको आगे दिखाई देगी यानि पेड के बगल का जो शेत्र आपको दिखाई दे रहा है वो आपको वहाँ पर जो सामने ये शेत्र दिखाई दे रहा है वो जगह होग जो सफाई करने वाले लोग हैं वो इस कबरगा की सफाई कर रहे हैं जाड़ू लगना शुरू हो चुका है यानि अब सुपुर्दे खाक की तैयारिया शुरू हो चुकी है क्या अभी तक सूचना क्या ही है आज ही सुपुर्दे खाक होना है या कल हो सकता है अब यह बहुत ह जो इस्थानिय लोग हैं आपका मन क्या कह रहा है इस पूरे परिवार की कब्रगाह की देख रहे करने वाले आबेटी यह हम लोग का जो आत्मा है रो रहा है और उपर वाला है इसका जरूर फैसला करेगा यहां के पूरी अवाम रो रही है मुक्तार अंसारी जैसा इन्सान पर भी नहीं मिलेगा यह गरीबों के मसीहा ही नहीं हर कौम के मसीहा है अल्ला इनको जन्नत दे देखें यह आपको जो कब्रगाह दिखाई देगी यह मुक्तार अंसारी के पिता की कब्रगाह है और अगर बात करें तो इनके बगल में संभावना उनकी माता जी है और इसके पूरे मामले में कोई स्पष्ठ पूरी तरह से नहीं हो सका है कि कहां पर उनकी कब्र खोदी जाएगी और कहां पर सुपुर्देखा किया जाएगा लेकि दो पॉइंट और गागर बात करें तो अफजाल अंसारी के निर्णाई के बाद ये पूरी तरह से स्पष्ठ होगा द उसके बाद जो कब्रगाह में अगर बात करें तो पूरी तैयारी की जाएगी और उसके बाद सुपुर्देखा किया जाएगा तो कब्रिस्तान में काली बाग कब्रिस्तान में तैयारियां शुरू हो चुकी हैं सफाई की यहां पर बेवस्था की जा रही है और उसके कि कितने घंटे का वक्त यहाँ लेगा और यह भी बताया जा रहा हे कि गाजी पूर में जहां पर माफिया मुक्तार अंसारिक को सुपूर्देखा किया जाएगा बता दे आपको बड़ी खबर ये भी आ रही है कि पोस्ट मॉटरम आज होना है पोस्ट मॉटरम की बाद शरफ को परिजनों को नहीं सौपा जाएगा क्योंकि सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए जिस तरह से पुलिस पोर्स प जुरुआ का दिन है नमास का दिन है और ऐसे में जुम्य के नमास को देखते हुए यहाँ पर भारी सुरक्षा विवस्था यहाँ पर की गई है बीती रात से जबसे इस खबर ये खबर आई जैसे ही कि जेल के अंदर माफिया मुक्तार अंसारी की तब्यत खराब हुई उस इसे पेटड़ की शिकायत हुई उसे उल्टिया हो रही थी उसके बाद सीधा उसे अस्पताल ले जाए गया जहाँ पर डॉक्टर मौचूद है नौर डॉक्टर के टीम उसका इलाज कर रही थी और उसके बाद जब खबर आती है कि उसकी मौत हो गई उसके बाद चौक सी यहां पर बढ़ती जा रही है बतादे आपको सुभे आठ बचे का वक्त यहां पर बताया जा रहा है जब मर्चुरी की बाहर जस्तर से हमारे सयोगी भी मौचूद है वो हमें तस्वीरे दिखा रहे थे कि पूरी फोर्स यहां पर डिप्लॉई की गई है और प्रॉपर तर माफिया मुक्तार अंसारी के शब को गाज़िपूर ले जाए जाएगा एक लंबा रासना यहां पर तैयक करना होगा कई घंटे का वक्त यहां पर लग सकता है और ऐसे में जो है हालात को कंट्रोल में रखना हालात सामाने रखना लॉइन ओर मेंटेन रखना एक बड़ी च मुक्तार अंसारी का व्हो गाज़िपूर में है और घर से महस 400 मीटर की दूरी पर कब्रिस्तान मौचोथ है माफिया डॉन मुक्तार अंसारी का गुरुवार देरात काडिया का रेस्ट से इन निधन हो लिया बांदा जेल में बंद मुक्तार की तबियत खराब होने के बाद उसे दुर्गावती मेडिकल कॉलेज में भरती कराया गया था जहां इलाज के दौरान उसकी मौत वे मुक्तार अंसारी ने बाहु बली मक्नु सिंग का दामन थाम लिया और मक्नु सिंग उस समय हरी शंकर तेवारी का राइट था और उसी दारान कोट परिसर में एक गोली कांड होता है जिसमें एक नाम सबसे उभर कराता है और वो था मुक्तार अंसारी का जिसके बाद मुक्तार अंसारी क्राइम के दुनिया में बढ़ने लगा और अपने बाहूबल के दम पर मुक्तार ने खुद को और अपने भाई को सियासत में सिट किया इस बीच बड़ी खबर उत्प्रवेश के गाजेपूर से जहां मुहमदाबाद फातक में आज दुकाने बन रहेंगी मुहम्दाबाद फातक वही लाका है जहां मुक्तार को सुपुर्दे खाक किया जाएगा दुकानदारों ने पैसला किया है कि वो आज अपनी दुकाने नहीं खोलेंगे मुक्तार अंसार की मौत पर यहां शोक का माहुल बना हुआ है और खबर यह आ रही है कि मुहम्दाबाद फातक पर तमाम जो दुकाने मौचूद हैं वो आज बंद रहेंगी मातम पसरा हुआ है और जो लोग उन्हें अपना मसीहा मांते थे अपना भाई मांते थे उनमें शोक की लहर है तो मुक्तार को सुपूर्दे खा किया जाना है यहां पर दुकानदारों ने साफ तोर पर कह दिया है फैसला यहां पर कर लिया है कि वो आज अपनी दुकाने नहीं खोलेंगे मुकतार अंसारी की मौत पर यहाँ शोक का माहुल बना हुआ है आपको बतादे आझ पोस्ट वॉटम होना है मुकतार अंसारी के शवका सुम्हे आठ बजे बांदा में और यहाँ पर डोक्टरों की टीम यहाँ पर करेगी हलाकि परिवार की तरफ से जांच की बात कही जा रही है बार-बार ये कहा जा रहा है कि उनकी खाने में जहर दिया जा रहा था यहां तक कि मुक्तार अंसारी की तरफ से भी यही बात कही गई थी अलाकि अब जो है ये जो बात यहाँ पर कही जा रही है कि काडिक अरेस्ट की वजह से मुक्तार अंसारी की मौत हो गई है हमारे सयोगी लगातार विशाल रगवनशी बने हुए हैं बांदा से और जो हमें पल-पल की अपडेट दे रहे हैं खबर ये है कि पोस्ट मौटम के लिए डॉक्टर की टीम यहाँ पर पहुंचेगी जो लखनव से रवाना हो चुकी है भारी सुरक्षा ववस्था की बीच में पोस्ट मौटम होना है देखे बिकुल डॉक्टर की टीम है बस कुछी देर के बाद यहाँ पर पहुंच जाएगी और भारी सुरक्षा ववस्था के बीच में यह पूरा पोस्ट मौटम होना लेकि इस बीच आपके बड़ी खबर बता जाता हूं कि मजिश्टियल जाच के आदेश भी कर दिये ग की हैं लगातार विपक्षी से खिमा सवाल कर रहा है ऐसे में जो नियम होता है उसका नुसार अब मजिश्टियल जाच के आदेश दे दिये गया है अगले जो है एक हफते के अंदर यह पूरी जाच की रिपोर्ट है यह मजिश्ट्रेट के जरिए जो है वह सौपी जाएग यहां पर भारी प्रश्ट जो है वह तनाद किया गया है और लगाटार यहां पर हर चीज की जो है पहलू जो है चेक किया रहा है इसके साथ साथ चुकि आपको बतादें की साथ बज़े के आस्वास उमर अंसारी जो है वह यहां पर पहुंचेगा तो उसको लेकर भी पार ही है जवान यहां पर टैनार यहां पर नज़र आ रहे हैं लेकिन अगर रूट की अगर बात करें क्योंकि पोस्ट मॉटम जो 2-3 घंटे का वक्त यहां पर लगी को उसकी बाद जिस रूट का इस्तमाल यहां पर होगा वह कौन सा रूट हो सकता है कितना वक्त यहां पर लग सकता है गाज़ेपूर बहुंचने में अगरीब 420 किलो मीटर का यह जो पूरा रूट है यहां से बांदा से गाज़ीपूर तक का पूरा रूट है यह 420 किलो मीटर के आसपास का बताया जा रहा है अब आपको बता दें कि इसमें रूट को क्या क्या कुश टैग तो इसलिए थवा सा वक्त भी कम लगेगा तब इसविए थवा सा वक्त भी कम लगेगा यह कहा जा रहा है यह कि साथ से आठ घंटे का वक्त लग सकता है चुकि यह जो औस तन दूरी है चारसो बीस किलो मेटर की ये बताई जा रहे है तो ऐसे में आज सास से आठ घंटे का वक्त लगए गा तो अगर बारा वजे के आसपास भी जो है डेड वॉड़ी यहां से जो है इसको भीजी आती है त पुलिस प्रशान राद भर से मुस्तैदी यहां पर लगाई हुई है तो तैनाती यहां पर पुलिस की जो नज़र आ रही है एलज कहां कहां पर नज़र आ रहे हैं क्योंकि कई जगों पर 146 लागू की गई है अज़र के बिकोल उत्तर प्रदेश में कई जिलों को लेकर जो है विशेश तत्रत का बने के निदेश दिये गए हैं कानपूर है मौ है बलिया है गाजीपूर है आदमगर है यहां पर जो है विशेश निगरानी करने के लिए कहा गया है कि मुक्तार अंसारी का यहां पर आच द्यान रखने के लिए का गया है शोशल पोस्ट पर सपी की पुलिस की निगाएं जो बनी हुई है इसके साथ ही जो उत्तर प्रदेश के कई ऐसे जिलें लगातार वहां पर भी जो है पैट्रोलिंग की जा रही है उसके साथ ये भी निर्देश है कि आज जब जुकि जुम्ह की नमाज होनी है तो ऐसे में दुम्हे की नमाज केवक्त विशेश निग्रानी रखी जाए जुम्हे की नमाज के वक्त इजब बात के ध्यान रखर जाए कि कहीं भी कोई भी भीड इखटी ना हो किसी तासर कोई माहल खराब करने कोशिश ना करे नमाज की आल में कहीं भीड इखटा करके कुछ इस तरह की ऐसी इसी ती ना पैदा करते जो से जो है law and order खराब हो इन सब चीजों को लेकर कल ही रात में जो है उस्तर प्रदेश के तमाम जीलों में दिखाई पड़ेगी जो अुनको भी डिपलएट कर दिया गया है चुकि चुनाओ के वक्त में यह उस्तर प्रदेश के अलग-अलगा जीलों में मौजूद थी तो इसे में उनको जो लोग है वो मजिशियर्ट टीम में रहेंगे इसका दो डॉक्टर्स की टीम भी मौझूद रहेंगी इसके साथ ही साथ इनकी जो डिपोर्ट है वो एक हफ्ते के अंदर देनी होगी बिल्कुल विशाल और जिस तरह से आप बता रहे हैं कि जो पोस्टम करने वाली जो टीम है डॉक्टरों के जो टीम है वो लखना उसे आ रहे है हलाकि बार बार ये सवाल उठाया जा रहा है कि एमस के डॉक्टरों से यहां बकराना चाहिए पोस्टम इसको लेकर कोई जानकारी टीम को लेकर ने देखे अभी लखनों के डॉक्रस की जो टीम है वो यहां पर सीधे पहुंचे गी और बांदा पहुंच चुकी है लखनों की डॉक्रस की टीम और वो सीधे यहां पर जब पोस्माटम होगा तब वो सीधे जो है मर्चरी हाॉस में जाएगी और फिलाल बहुत जो है इस बा उस सब चीजे की जाते हो कि यह जो पूरा मामला है यह बड़ा हाई प्रुफाइल मामला है और इसलिए पुलिस हो चाहे जिल प्रशाशन हो चाहे जीला प्रशाशन हो हर कोई जो है हर चीज फूंक के कदम रख रहा है क्योंकि तक पता है कि इस पर सब की निगाहें बनी पूरे मामने पर नजर बना कर रखेंगे आगे भी आपसे अपडेट लेते रहेंगे फिलहाल आपका बहुत बशुक्रिया तमाम जानकारी पहुचाने के लिए तो गैंक्स्टर मुक्तार अंसारी की मौत से उतर प्रदेश में माफिया राज के एक युककान्त हो गया लेकिन 63 साल की उमर में 63 से ज्यादा क्राइम उसके नाम पर दर्च है जिनमें से कई मामलों में उससे सजा सुनाई जा चुकी थी जब कई केस अब भी पैंटिंग है ज उसके सताई लोगों ने जरूर रहत की सांस ली क्या है मुक्तार की क्राइम कुंड़ी और कैसे हुआ उसके गुनाहों का हिसाब देखे इस रिपोर्ट में अपराग की दुनिया के अध्धाय का अंध 63 साल की उम्र 63 से ज्यादा क्राइम मुक्तार अंसारी एक वक्त था जब इस नाम को सुनकर बड़े बड़े लोग धर धर कापते थे दहशक ऐसी कि अगर मुक्तार के नाम से कोई फोन भी कर दे तो आदमी की नींड उड़ जाती थी आतंक ऐसा की पुलिस भी उस पर हाथ डालने से पहले दस बार सोंचती थी लेकिन मुक्तार के माफिया डौन बनने की कहानी किसी फिल्म से कम नहीं है साल था 1988 जब मुक्तार ने जरायम जगत में कदम रखा मंडी परिशत की ठेकेदारी को लेकर लोकल ठेकेदार सचिदानंद राई की हत्या के मामली में मुक्तार का नाम सामने आया इसी दोरान बनारस में तुर्बवन सिंग के कौंस्टेबल भाई राजंदर सिंग की हत्या कर दी गई इसमें भी मुक्तार का ही नाम सामने आया 1990 में गाजीपुर जिले के तमाम सरकारी ठेकों पर बिरजेश सिंग गैंग ने कबजा करना शुरू कर दिया अपने काम को बनाए रखने के लिए उसका सामना मुक्तार अंसाली के गिरो से हुआ और यहीं से बिरजेश सिंग के साथ मुक्तार की दुश्मनी शुरू हो गई नाम बड़ा हुआ तो पुलिस भी एक्शन में आई और 1991 में चंदौली से मुक्तार को गरफतार कर लिया गया लेकिन आरोप है कि रास्ते में दो पुलिस वालों को गोली मार कर वो फरार हो गया इसी दोरान अबदेश राय हत्या कांड पेश आया जब वरणासी में कॉंग्रेस नेता अजराय के बड़े भाई अबदेश को पंच लोगों ने गोलियों से भून डाला इस्दाम लगा मुक्तार अंसारी पर साल 1996 जब गाजीपुर के एडिशनल S.P. रहे शंकर जैसवाल और उनकी टीम पर दिन दहाडे हमला किया गया इस मामले में भी मुक्तार का नाम सुर्खियों में आया 1996 में ही मुक्तार पहली बार विधायक बना और तभी से उसने बिर्जेश सिंग की सत्ता को हिलाना शुरू कर दिया 1997 में पूरवांचल के सबसे बड़े कोईला वेपसाई रूंग्ता के अपहरन के बाद मुक्तार का नाम क्राइम की दुनिया में च्छा गया साल 2002 का विधान सभा चुना किरिशननर राय ने मुक्तार के भाई अफजाल अंसारी को हरा दिया और इसी दुरान बुर्जेश सिंग पर हमला कराया जिसमें मुक्तार के तीन लोग मारे गए और बुर्जेश सिंग घाइल हो गया और यही वो वक्त थाज़ मुक्तार अंसारी पूरवांचल का सबसे बड़ा माफिया डौन बनकर उग्रा फिर आया साल 2005 मौउज जिले में हिंसा भलकी और आरोप लगा मुक्तार पर जिसके बाद उसने पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया इसी दोरान विधाय क्रिशननंद राय की हत्या करवा दी गई इसका आरोप भी मुक्तार पर लगा कहानी अभी खत्म नहीं हुई थी साल 2009 में मुक्तार पर ठेकेदार मन्ना सिंग और उसके साथी राजेश राय की हत्या का आरोप लगा इतना ही नहीं 2010 में मन्ना के हत्या के एक मात्र गभा राम सिंग मौरे की भी हत्या कर दी गई इसका इलजाम भी मुक्तार गैंग पर ही लगा मुक्तार के रसूप को ऐसे समझा जा सकता है कि उसके लिए यूपी और पंजाब की सरकारे सुप्रीम कोर्ट में भिल गई थी दोनों सरकारों को सुप्रीम कोर्ट में शपत्पत्र देना पड़ा था पंजाब सरकार मुक्तार को अपनी यहां की जेल में रखना चाहती थी जबकि योगी सरकार उसे यूपी लाकर अपरादों में ट्राइल कराकर सज़ा दिलाना चाहती थी और सुप्रीम कोर्ट में जीत होई योगी सरकार की 6 अपरेल 2021 को मुक्तार यूपी लाया गया और यहीं से उसके अंत की शुरुवात हुई और उसके बाद 8 बजे से पोस्माटम की पूरी प्रक्रिया है वो शुरू होगी तो ऐसे में यहां पर भी पूरी तैयारी कर ली गई है इसके साथ-साथ आपको बता दें कि देखिए रूट भी बनाए गया है रूट डाइवर्जन रहेगा इसके साथ-साथ जिन रूटों से यहां से निकलना हाँ यहां से सीधह जो टीम है वो शभ को लेकर यहां से सीधह पहले फतेपुर जाएगी फतेपुर से कौशामबी से सीधह प्रियागराज हन्डियाल रासते से सीधह बढ़ोई होते हुए वो बना-स पहूँचेगी ho बना-स सीधह गाजी-बो बस सकते हैं कि बहुत अदा शेर के बाहर का गयु चुना जाएगा चुकि आज जुमे की नमास भी अदा हुनी है तुछ में त्माम से दीजित है तो हैं खुप Dew? पुलिस रखते हुए नजर आएगे सुरक्षा को लेकर खासा ध्यान यहां पर विशाल यहां पर देखा जा रहा है। खबर ये भी है कि वुक्तार के दोडों भाई बांदा नहीं आएंगे हला कि उनके बेटे की यहाँ पर वहुचने की खबर मिल रही है क्योंकि कुछी देर बाद सुभे आट बजे का जो वक्त यहाँ पर बताया जो आ रहा है जब पूरी डॉक्टरों की टीम यहाँ पर टैन को अपर जनों को सौपा जाता है लेकिन इस मामले में ऐसा होता हुआ नहीं दिख रहा है इसलिए भी ने दिख रहा है क्योंकि जो परिवार के जो स्वदत हैं उनमें अब जाल अंतारी यहाँ पर नहीं पर प्रकट करने वालों की भीड़ है वो यहाँ पर फिर से आती है और यह पीसी के जवान लोगों से अपील कर रहे हैं कि आप थोड़ा सा पीछे हट जाएए वहां तक ना जाएए और और इसके साथ यह और अपडेट आपको बता दो पहले कि आज जो फाटक शेतर के दुकाने हैं उनको बंद रखने का निर्ड़ा लिया गया है इ यह आपको मैं तस्वीरें दिखा रहा हूं और देखें जिस तरह से आप भेंड यहां पर पहुंची है लोगों को यहां पर मन में यह कहीं न कहीं है कि जो उनका मसीहा है आज उनके बीच नहीं है और जो यह सूचना उन्हें प्राप्त हुए तो शूख प्रकट करने के ल के लोग हैं वो स्तब्ध है वो इस पूरे जो सूचना है उसको पर जब मिली तो एक नट के लिए सचा गया और अभी तक के सनाटा पसरा हुआ है लोग शोप में डोबे हुए हैं और अपना शोप टकट करने के लिए वो यहां पहटक पर पहुँचे हुए हैं भीणा आप कोई भी ऐसी अद्वस्ता पर नहुने दे लेकिन चुकि कहा जाता है इस चेतर के भाईजान कहा जाते हैं और उनकी मौत की खबर हैं लोग यहां पर उनकी मौत पर सांतोना प्रकट करने के लिए यहां पर पहुचे हुए हैं यह घर के तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं म ज्यादा से ज्यादा संख्या में लोग भी मौजूद है और पुछासनी कमला इस भीन को मेंटेन करने का पूरा प्रयास करता और पूरे मौहमदावाज शेतर में इस तरह के आपको इंतेजाम दिखाई देंगे सुरक्षा के पॉइंट यहां पर बनाए गए हैं और हर एक प्वाइंट पर कड़ी सुरक्षा है यहां पर तेनात की गई हैं लोग यहां पर पहुंच रहे हैं तो जो लोग पहुंचे हमसे जान लेते हैं चब यह सूचना मिली कितना स्तब्ध करने वालिया सूचना के लिए कि सोच भी नहीं पर अगए इस गटना हो सकती है इस तरह कि इस छेत्र में मुक्तार अंसारी को किस रूप में देखा जाता था भाई जान मसीह भाई जान हम लोगों के लिए यहां के लिए तो मसीह ही थे आज इस छेत्र के दुकानों को बंद रखने का निए लिया गया है कि इस तरफ से यह सूचना मिली इस पूरे शेत्र में कहा जा रहा है एक दम पूरी तरह से मातम चाया हुआ है अब भी लोग यहां पर आए हैं परिवार को सांतना देने के लिए तो इस पूरे घटना के बाद आज इस छेत्र में अप लोग अपना शोक प्रकट करेंगे कैसे अभी तक दुकान के कोई मेर नहें लिया गया है लेकिन यह हमारे भाई भी थे हैं चाचा भी हैं दादा भी है एक तरीके से कहा जाए कि हम लोग के रहनमात हैं इसको देखते हुए हम लोग अपनी दुकाने अपने मन से बन किया जाएगा को निर्दे नहीं है मतलब ब्यक आपको कितना दुख है करने वाले रहे हैं और अमीं लोग लुटते रहें लोग को साथ देते रहे हैं मस्यार आज मसिया की मोत की ख़बर सामने आई मुक्तार अंसार की मौत की बार देखे हैं, अलर्ट जुआरिक कर दिया गया है, बड़ी खबर गाजिपूर समयत का इस जिलो में धारा 146 लागू कर दी गई है, जुमे की नमास को देखते हुए, अलर्ट जुआरिक की घटना जब मुक्तार अंसार की बार की खबर आई, और ये चार तस्वीरे अलग-अलग इलाकों की हम आपको दिखा रहे हैं, कासगंज, प्रयागराज, गाजिपूर और लखनाओ, देख सकते हैं आप भारी सुरक्षा ववस्था, पुलिस बल मौके पर मौझूद है, यहाँ पर किस तरह से पूरी टीम को डिप्लॉय किया गया आज सुभे का जो वक्तियां पर बताए जारे, सुभे आट पची के बाद जो पोस्वाटम होगा, गाजिपूर में एक खास से धार 144 लगा दी गाई है, बांदा इलाका, यहाँ पर भी देखे एक खास सयारी यहाँ पर पुलिस प्रिशासन की नजर आ रही है, तो कुछ ह के हालात इस वक्त पुरे इलाके में बने हुए है, हमारे सयोगी विशाल रगवेंशी बने हुए लगातार, विशाल अलग-अलग इलाकों के तस्वीर हमने देखे कि किस तरह से पुलिस प्रिशासन ने तयारी कर ली है, कोई भी चूक ना हो देखे बिकोल तमाम जगहों पर जो है, इस बात को लेकर कोशिश की जा रही है, कि कहीं भी कोई चूक ना हो, और यहां पर बांदा में भी मैं आपको तस्वीरे दिखायता हूँ, यहां पर भी हैवी डिप्लॉमेंट जो है, वो देखने को मिला है, सबसे पहले मैं आपको एरिया को क्रॉस करके उस पार ना जाए, इस बारे भी विशेज द्यान अका जा रहा है, इसके साथ जो सेंटल फोर्सेस हैं, उनका भी डिप्लॉमेंट जो है, वो कर दिया गया है, और हम आपको तस्वीरे भी दिखाते हैं, कि जो सेंटल फोर्सेस हैं, वो भी यहां पर पहुषिश करेंगे कि हम आपको तस्वीरे भी दिखाएं लेकिन यह देखे यह जो तस्वीर हैं यहीं पर ही पुरा जो पोस्मार्टाम होना है लेकि उससे पहले पंचनामा होना है और पंचनामा जो है वो पांच लोग जो है वो मौझूद रहेंगे इसके साथ-साथ पुल पंचनामा है वो शुरू हो जाएगा और इसके साथ-साथ-साथ कोई लापरवाही नहों इसको लेकर भी पुरी तरह से त्यारी कर लिए गई एक पुरा इस पुरे एरिया की तस्वीरे मैं आपको दिखाएता हूँ और आपको देखे मैं तस्वीरे दिखाएता हूँ कि द तस्वीरे आप देख सकते हैं सूपर इसक्लूजिव तस्वीरे हैं इस वक्त तवाम जो जवान है वो आपको यहां पर तनात जो है दिखाए पढ़ेंगे और आपको यह पूरा च्छावनी में तबदील किया रहा है मर्चरी के एरिया को और आप देख सकते हैं कि यह तमा जो है उसको तैनात कर दिया गया है यह फिलाल पूरे उत्तरप्रदेश में 1224 लागू है लेकिन बांदा में विशेष तोर पर आचुकी अभी कुजिर के बाद यह कहा जा रहा है कि पोस्माटम शुरू हो जाएगा तो ऐसे में उससे पहले यहां पर भारी पुलिस बिल्क कि मुक्तार नंसारी की बेटे उमर नंसारी देरात बांदा स्पताल पहुँचे थे इस दौरान उन्होंने मीडिया से भी बात की सुनिए उमर नंसारी ने क्या कहा सब जाज का विशे हैं जो अदालत पहसला करेगी हमको यकीन है कि वह इसा आपको लगता है जानबूश के किया गया खरत है यह अब इसमें भी भाईया कुछ कहना और छुपा रह गया है जो व्यक्ति अपनी मुठी नाबद करताता हो जो व्यक्ति इतना कमजोर हो कि उसको खुद ही जेल प्रशासन लेकर ICU आता हो और खुद ही 12 घंटे बाद 14 घंटे बाद उसको फीट बता कर फीट ठोकर की जाईए आप फीट हो और 14 घंटे बाद जेल की तनाही बैरिक में भेतिया जाता हो दो दिन उन्होंने अपनी रात कैसे बिताई होगी यह मैं सोच सकता ह जब आज साढ़े तीन बजे मुझे टेलिफून पर उन्होंने कहा है कि मैं इस हालत में भी नहीं हूँ कि मैं जेल के वीसी रूम तक जा सकूँ बैरिक से निपर हो तो आप आप सोची आप शाम की जाच पे भरोसा करें लिया सीधे नियाए पालिका जाएंगे नियाए पा कि सुनिये उन्होंने क्या कहा कि इतना सफाया हो सके वो सफाया होना चाहिए और मैं इसलिए इससे पूर में भी मैं न्यापालिका सभी कई बात शुक्र जुज़ार हूं कि उन्होंने ऐसे अपरादी को दो-दो बाल आज इवन काराबास दिया मेरे पिजाजी के मामले में एंपी अमेले कोर्ट में इंक तो पियूश राय को आप सुन रहे थे और उन्होंने इस पूरे मामले को लेकर कुशी जाहिर थे मुक्तार की मौत की बात एक के पुलिस जो है अलर्ट मोट पर नज़र आ रही है सोशल मीडिया पर भी खासी नज़र रखी जा रही है क्योंकि यूपी पुलिस का सक्ति यह यहां पर निर्देश जाह पर आ गया है और ऐसे में मुक्तार की मौत की बात पुलिस जो है अलर्ट में है तो जमीनी यहां पर जो है एक्शन देखा जा रहा है विशाल रकुवेंट्री लगतर हमारे सब बने हुए विशाल अलग अलग गिलाकों की तस्वीर तो हमने पुरी तरह से पुलिस और जवान लेकिन अगर सोशल मीडिया की बात करें तो सोशल मीडिया पर भी नज़र रखी जा रही है अब इस एरिया को पुरी तरह से कवर्ड किया रहा है और आप तस्वीर दे सकते हैं कि यहाँ पर भारी फुलिस बल जो है उसके पनाज कर दिया गया है और पुलिस डिप्लाइमेंट वो आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेगा पकाईदा यहाँ पर अभी फुले एरिया को कवर करके अब साथ विजे से जो है यह कहा जा रहा है कि जोगी इस उमर अंसारी जो है साथ सारे साथ के आसपाफ यहाँ पहुंचेगा तो ऐसे में आ अगले जगहों पर पैट्रोलिंग कर रही है पुलीस आज चुकी दुम्हा है तो दुम्हे की नमास दुरान तमाम मजीदों के बाहर भी जो है विशेश निंग्राई रखी जाएगी और पूरी तरह से जो कहीं से भी कोई अगर ऐसी कोई घटा आती है जिसमें विरोध यह जो या कोई अपती जनक पोश्ट करता है तो उसे खिलाफ सक्त कारवाई करने के भी निर्देश जारी कर दिये गए हैं तो यह पूरा अपडेट अभी तक का है कि चुकी अब दिखिए साथ बज़े के आसपास उमर अंसारी यहां पहुंच जाएगा आड़ बे से पंचना उसे बड़ी टीम यहां पर डॉक्टर की पहुंचेगी जो पोस्ट मॉर्टम करेगी और बकाइदा विडियोग्राफी यहां पर की जाएगी और खबर यह भी आ रही है कि मुक्तार अंसारी के जो बेटे हैं ओमर अंसारी वो भी यहां पर पहुंचेंगी हाला कि उनकी जो गाजीपूर की तस्वीर भी हमने देखी कि किस तरह से वहाँ पर मातम पसरा हुआ है और लोग जो है शोक व्यक्त कर रहे हैं कुछ लोग जो है मुक्तार अंसारी को अपना भाई मानते थे अपना मसीहा मानते थे और ऐसे में वो लोग जो है वहाँ पर शांती से खड़े ह काई दुकाने वहाँ पर जो है लोगों ने अपनी बंद कर दी हैं तो दोनों जगों की तस्वीर हमने आपने दिखाने की कोशिश की पूरे उत्तर प्रदेश की बात करें तो अलग अलग जिल्लों के तस्वीर हमने देखी हमने काजगंज की तस्वीर देखी हमने लगाताल विशाल रगवर्शी बने हुए हैं विशाल जिस तरह से आप ये बता रहे हैं कि पहले पोस्ट मॉटम होगा लगभग दो से तीन घंडे का वक्त लगेगा उनके बेटी वहाँ पर पहुंचेंगे और उसकी बात सीधे जो शव है उसे लिजाए जाएगा कबरिस्त में जाएंगे इस बारे में अभी तक फिलाल एक राय बनी है हाला कि अंतिम फैसला जो है मजिस्ट्रेट को लेना है पंच नामा के बाद जब पोस्ट माटम होगा उसके बाद ही जो है जो फैसला लेंगे उस पर ही जो है तमाम जो चीज़ें वह आगे की कारवाई होगी ल तो फिलाल आपको बताते हैं कि मुक्तार अंसारी के शफ को लेकर पुलिस की टीम करीज साड़े 11 या 12 बज़े के आसपास यहां से रवाना होगी तो यह एक प्रॉक्षाइम बताया जा रहा है लेकिन आभी फिलाल थ्वास इंतिजार इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि तो यह जो है इस वक्षव हैस्ता को चाक चौबंद रखा गया है इसके साथ साथ जो सबसे महत्मुन बात है वो यह है कि आपको बता दें कि मर्चरी के बाहर जरूर तनात है लेकिन जो तमाम लिगल पॉइंट है उसके अधार बात पर भारी डिप्लॉट्मेंट यहां पर की जाच होनी चाहिए सुनिये उमर अंसारी ने फोन पर जीनियू से क्या कहा आप 26 तारिक को भी आये थे मेडिकल कॉलेज में जब मुख्तार अंसारी को यहां लेकर आये थे जेल कर मी आया था मैं और मुझे देखने भी नहीं दिया गया था अबाफ अफ़ाल अंसारी जो आट बज़े के बाद मुख्तार अंसारी का पोस्ट मौटम जो है शुरू होगा हमने तस्वीरे भी देखी मौके से किस तरह से जो है पूरी जो फोर्स यहां पर तैनात या पर की गई है क्योंकि सुरक्षा बनाय रखना एक बड़ी चनौती पुलिस प्रशासन के लिए प इसकी बाद सीधे उसे अस्पताल ले जाए गया जहां डॉक्टरों की टीम तैनाती मौचो थी नौर डॉक्टरों की टीम ऐसे में इलाज वहां पर शुरू हो और तब बताय गया कि मुख्तार अंसारी की मौत हो गई है दिल का दोरा पढ़ने से उसकी बाद से लगातार र उसे सुपूर्दो खात किया जाएगा परिवार गाजिपूर में मौचूद है गाजिपूर की तस्वीर मी हमने देखी कि घर के बाहर किस तरह का माहौल इस वक्त बना हुआ है मातंपसरा हुआ है लगातार सवाल ये भी उट रहे हैं मौत को लेकर जाच की बात कही जा रह खेते और आठ बचे का जो वक्त यहां पर बताया जा रहा है मुश्किल से डेड़ घंटे का वक्त यहां पर बचा है उसके बाद माफिया मुक्तार अंसारी के पोस्ट वाटम की जो प्रक्रिया है वो शुरू होगी मुक्तार अंसारी के पोस्ट करमी जो है वो तैनाथ है थ्वासाम आगे आपको आकर तस्विरे दिखा दिता हूं कि यह मेरिका कॉलेश की मरचरी है और यहां पर पुरा पोस्टमाटम होना है तो यह आप तस्वीरे यहाँ पर देख सकते हैं और करीब साले साथ बजे के आसपात उमर अंसारी को यहाँ पर पहुंचना है और उसके बाद आठ बजे से पोस्माटम की पूरी प्रक्रिया है वो शुरू होगी तो ऐसे में यहाँ पर भी पूरी तयारी कर ली गई है इसके साथ-साथ आपको बता दें कि देखिए रूट भी बनाए गए है रूट डाइवर्जन रहेगा इसके साथ-साथ जिन रूटों से यहाँ से निकलना है बस ये तोर पर ये कह सकते हैं कि बहुत ज़्यदा शहर का रास्ता नहीं चुना जाएगा शहर के बाहर का रास्ता चुना जाएगा चुकि आज जुमे की नमाज भी अदा होनी है ऐसे में तमाम शहरों में अलर्ट भी हैगा तो इसलिए विशेश तोर पर जो है जो शहर के ब यहाँ पर देखा जा रहा है पुलिस यहाँ पर एतियात यहाँ पर बनत रही है बढ़ी रही है अमारे साथ एक और जो बड़ी ख़बर यहाँ पर आ रही है माफिय मुक्तार अनसारी से जुड़ी बड़ी जवांकारी उस मोचम की बार शब पर जनों को नहीं सौपा ये इस वक्त की बड़ी खबर पुलिस सुरक्षा में गाज़ेपूर पहुंचेगा मुक्तार का शव पुलिस सुरक्षा में सुकुर्दे खाकोगा मुक्तार अंसारी तो मुक्तार अंसारी का शव सीधे कबरिस्तान पहुंचेगा नमाजे जनाजा पढ़ने की बार मुक्तार कि शर्फ को दफन किया जाएगा खबर ये भी है कि मुक्तार के दोड़ो भाई बांदा नहीं आएंगे हला कि उनके बेटे की यहाँ पर वहुंचने की खबर मिल रही है क्योंकि कुछी देर बाद सुभे आट बजे का जो वक्त यहाँ पर बताया जा रहा है जब पूरी डॉक्टरों की टीम यहाँ पर टैनात रहेगी और पोस्ट वाटरम यहाँ पर वक्तार अंसारी का होगा हमारे सेयोगी लगातार विशाल बने हुए विशाल जिस तरह से चुकी प्रक्रिया जो होती है पोस्ट वाटरम पहले होता है उसके बाद शव को अपर जनों को सौपा जाता है लेकिन इस मामले में ऐसा होता हुआ नहीं दिख रहा इसलिए भी ने दिख रहा है क्योंकि जो परिवार के सदस हैं उनमें अव्जाल अंतारी यहाँ पर नहीं प्रकट करने वालों की भीड़ है वो यहाँ पर फिर से परिकटा होना शुरूर हो गई है और जो प्रशार सनी खमला है उसने अपने जो सुरक्षा है जो चोकसी है वो और भी बढ़ा दी है आप देखे सामने आपको यहाँ पर भीड़ दिखाए देगी भीड़ों को किनारे करते हुए जो पुलुस कर्मी है वो दिखाए देंगे पीसी के जवानों के यहाँ पर देना दी है है इस पूरी सूचना के बाद इस शेत्र की दुकानों को बंद रखने का अधने ले लिया गया है तो यह आपको मैं तस्वीर दिखा रहा हूं और देखें जिस तरह से अपर पहुंची है लोगों को यहाँ पर मन में यह कहीं न कहीं है कि जो उनका मसीह है आज उनके बीच करने के लिए लोग यहां पर पाढ़कर के बाहर मथंद है और यहां पर पहुंचे हुए है औए स्तानी शेत्र के लोग है त clipping जो सूचना है उसको पर जब मिली तो एक पिनिट के लिए वेवे सनाटा सचा गया और अभी तक के सनाटा पसना हुआ है लोग शोप में डोबे हुए हैं और अपना शोप टकट करने के लिए वो यहां फाटक पर पहुंचे हुए हैं भीरणात के सामने आप देखें यहां प जसे दिखा रहे हैं यहां पर जो युवावर के लोग है वो भी तो यह बात तो नहीं करना चाह रहे हैं लेकिन आपको हम तस्वेरे दिखा रहे हैं यहां सिजादा संख्या में लोग भी मौझूद है और पुछासनी कमला इस भीन को मेंटेन करने का पूरा प्रयास करता और पूरे मुहमदावाज शेतर में इस तरह के आपको इंतिजाम दिखाई देंगे सुरक्षा के पॉइंट यहां पर बनाए गए हैं और हर एक पॉइंट पर इस तरीके से इस छेतर में मुक्तार अनसारी को किस रूप में देखा जाता था भाईजान मसीह हैं हम लोगों के लिए यहां के लिए तो मस्याई थे आज इस छेतर के दुकानों को बंद रखने का नियुन लिए गया सवभाविक से चीज़ है इससे कोई नीड़न नहीं हम परिवार को संतना देने के लिए तो इस पूरे घटना के बाद आज इस छेतर में हम लोग अपना शोग प्रकट करेंगे कैसे अब दुकान के कोई नहीं लिया गया है लेकिन यह हमारे भाई भी थे चाचा भी है दाजा भी है एक तरीके से कहा जाए कि हम लोगे रहनमात है यह को देखते हुए हम लोग अपनी दुकाने अपने मन से बन किया जाएगा उल्य निर्णने नहीं है यह मतलब ब्यक्तिगत नहीं है यह हमारे बीच के परिवार हमारे सद्वी दवाव नहीं है अपनी इच्छा है देखे आप आप भी पडोस में ही रहते है या दूर गा है सबको मनते जनते हैं अब बड़ के ज्यादा मनते रहते हैं घरीव के साथ देते रहें घरीक मस्यार हैं सब्सक्राइब लोग अभर आज मस्या की मौत की खावर सामने आइए जो हट डाल करके माट हैं लोग जो हट डाल करके माट हैं आप यहाँ पर जो लोग हैं जो समर्थक हैं वो इस मुक्तार अंसार की मौत की बार देखे ऐलर्ड जुआरिक कर दिया गया है बड़ी खबर गाजिपूर समयत का इस जिलो में धारा 146 लागू कर दी गई है जुमे की नमाज को देखते हुए अलर्ड जुआ रिकिया गया है बीती रात की देखे घटना जब मुक्तार अंसार की बार की खबर आई और ये चार तस्वीरे अलग-अलग इलाकों की हम आपको दिखा रहे हैं कास गंज, प्रयाग राज, गाज़िपूर और लखनाउ प्रयाद है यहाँ पर अलग-अलग इलाकों की तस्वीरे, पुलिस पोर्स जो है, यहाँ पर आप तैनाती बीती रात से ही लगातार देख रहे हैं, आज सुभे का जो वक्तियां पर बताये जारे है, सुभे 8 बची के बाद जो पोस्वाटम होगा, गाज़िपूर में एक खास तर से धार 144 लगा दी गई है, बांदा इलाका, यहाँ पर भी देखे एक खास तयारी यहाँ पर पुलिस प्रिशासन की नजर आ रही है, तो कुछ ही देर बाद पोस्वाटम होगा, और उसके बाद पोस्वाटम के बाद जो है, मुक्तार अंसारी के श्रप को सीधे क ब्रिस्तान ले जाए जाएका, उनके परिजन को नहीं सौपा जाएगा, विलहाल यह चार तस्वीर दिखा रही है कि किस तरह के हालात इस वक्त पूरे इलाके में बने हुए है, हमारे सयोगी विशाल रगवेंशी बने हुए लगातार, विशाल अलग-अलग इलाकों की त तस्वीर दिखाता हूँ, यहां पर भी हैवी डिप्लॉमेंट जो है वो देखने को मिला है, सबसे पहले मैं आपको तस्वीर दिखाता हूँ कि देखे यह जो मर्चरी है, उसके ठीक बाहर में मौझूद हूँ यहां पर फोर्से जो है, उनको तराद कर दिया गया है, बरि करेंगे कि हम आपको तस्वीरे भी दिखाए, लेकिन यह देखे यह जो तस्वीर हैं, यहीं पर ही पूरा जो पोस्मार्टाम है, वो होना है, लेकि उससे पहले पंचनामा होना है, और पंचनामा जो है, वो पांच लोग मौझूद रहेंगे, इसके साथ साथ पुलिस जो ह पहले ही मनें बताया कि 8 बजे के आसपास जो है, यह कहा जा रहा है कि जो पंचनामा है, वो शुरू हो जाएगा, उसके बाद करीब सवा 9 बजे, 9 बजे के आसपास, पोस्मार्टाम की पूरी प्रक्रिया है, वो शुरू हो जाएगी, और इसके साथ साथ किसी भी तरह से को यहां पर भी भारी पुलीस बल तराज के किया जा रहा है, जो फोर्से से उनको तराज किया जा रहा है, तकि किसी भी तरह से कोई भी गड़ब़ी नहों, यह तस्वीरे आप देख सकते हैं, इस वक्त तवाम जो जवान है, वो आपको यहां पर तराज आज डिखाई जा रहा है कि आप किसी भी तरह से इनको जो है तो यह आप दे सकते हैं जो है वह आपको यहां पर दिखाई पढ़ेंगे और लगातार आप तस्वीरे देखिए केवल कि यहां पर भी भारी पुलिस बल जो है उसको तैनात कर दिया गया है यह फिलाल पूरे उत्रप्रदेश म यहां पर तैनाती नजल आ रही है जवानों की आप नजर बना के रखें बांदा में जिस वक्त देखिए यहां पर जो पोस्ट-मॉटम होना है पूरी तैयारी यहां पर हो चुकी है डॉक्टों की टीम यहां पर होचने वाली है तो वहीं मुक्तार नंसारी की बेटे उमर अंसारी देडरात बांदा स्पताल पहुँचे थे इस दौरान उन्होंने मीडिया से भी बात की सुनिए उमर अंसारी ने क्या कहा सब जाज का विशे हैं जो अदालत पैसला करेगी हम तो यकीन है कि वो इसारी आपको लगता है जानबूस के किया गया अकरत है ये अब इसमें भी भाईया कुछ कहना और छुपा रह गया है जो वेक्ति अपनी मुठी नाबद करता हो जो वेक्ति इतना कमजोर हो कि उसको खुद ही जेल प्रशासन लेकर ICU आता हो और खुद ही 12 घंटे बाद 14 घंटे बाद उसको फीट बता कर कि ठोकर की जाईए आप ठीट है और 14 घंटे बाद जेल की तनाई बैरिक में भेति आ जाता हो दो दिन उन्होंने अपनी रात कैसे बिताई होगी यह मैं सोच सकता हूँ जब आज साहे तीन बजे मुझे टेलिफून पे उन्होंने कहा है कि मैं इस हालत में भी नहीं हूँ कि मैं जेल के वीसी रूम तक जा स जाए पाली का जाएंगे इधर बीजबी विधाय कृष्णननराइक के हत्या के मामले में मुक्तार अंसारी को सजा हुई थी कल इस मुक्तार की मौत की खबर आने की बाद कृष्णननराइक के बेटे पियुष ने जीनु से खास बात चुईत की सुनिये उन्होंने क्या कहा अपरादी जो समाज के लिए एक गंदे क्यूने की तरह है उनका जतना सफाया हो सके जो सफाया होना चाहिए और मैं इसलिए इससे पूर में भी मैं नया पालिका सभी कई बाद शुक्रिकुजार हूं कि उन्होंने ऐसे अपरादी को दो दो बाल आज इवन काराबाद दिया मेरे पिजाजी के मामले में एम्पी मेले कोर्ट में को साथ साल की सजा इनके और इ तो प्यूश राय को आप सुन रहे थे और उन्होंने इस पूरे मामले को लेकर कुशी जाहर थे मुक्तार की मौत की बाद एक पुलिस जो है अलर्ट मोट पर नजर आ रही है सोशल मीडिया पर भी खासी नजर रखी जा रही है क्योंकि यूपी पुलिस का सक्ति यहाँ पर तैना थे पुलिस और जवान लेकिन अगर सोशल मीडिया की बात करें तो सोशल मीडिया पर भी नजर रखी जा रही है अब इस एरिया को पुरी तरह से कवर्ड किया रहा है और आप तस्वीरे दे सकते हैं कि यहाँ पर भारी फुलिस बल जो है उसको पर दिखाई पड़ेगा पकाईदा यहाँ पर इस पूरे एरिया को कवर्ड करके अब पूरे शहर भर में अलग अलग जगाँ पर पैट्रोलिंग कर रही है पुलिस आज चुकी दुम्या है जो है विशेश निग्राई रखी जाएगी और पूरी तरह से जो कहीं से भी कोई अगर ऐसी कोई घटा आती है जिसमें विरोध हो या कोई अपती जनक पोस्ट करता है तो उसे खिलाव सकत कारवाई करने के भी निर्देश जारी कर दिये गये हैं तो यह पूरा अपडेट से तीन घंटे का वक्त यहाँ पर लग सकता है क्योंकि आट बजे का जिस तरह से वक्त यहाँ पर बताया जा रहा है बताया यह भी जा रहा है कि लखनाओ से बड़ी टीम यहाँ पर डॉक्टर की पहुंचेगी जो पोस्ट मॉटम करेगी और बकाइदा विडियोग्राफी भी यहाँ पर की जाएगी और खबर यह भी आ रही है कि मुक्तार अंसारी के जो बेटे है ओमर अंसारी वह भी यहाँ पर पहुंचेंगे तो पोस्ट मॉटम की प्रक्रिया है जब पूरी हो जाएगी उसके बात शर्ब को सीधे ले जाएगा गाजी पुर जहां पर काली ब व्यक्त कर रहे हैं और लोग जो है शोक व्यक्त कर रहे हैं कुछ लोग जो है मुक्तार अनसारी को अपना भाई मानते थे अनलग वहां पर शांती को एक कर दिक्र को दिखाने की कोशिश की पूरे उत्तर प्रदेश की बात करें तो अलग अलग जिलों के तस्वीर हमने देखी हमने काजगंज की तस्वीर देखी हमने गाजीबूर की तस्वीर देखी बांदा में भी हमने देखा कि किस तरह से पूरी सुरक्षा विवस्था नजर आ रही है और रात सही जब खबर ये आई कि जेल में मुक्तार अंसारी की तबियत बिगड गई, सीधे उसे अस्पताल भीजा गया, जहां पर ये खबर आई कि उसे हाट अटाक आया है, कार्डिक अरेस्ट की वज़े से मुक्तार अंसार की मौत हो गई, हमारे सयोगी लगाताल विशाल रगोर्शी बने हुए है, विशाल जिस तरह से आप ये बता रहे हैं कि पहले पोस्ट मौटम होगा, लगभग दो से तीन घंडे का वक्त लगेगा, उनके बेचे वहाँ पर पहुंचेंगे, और उसकी बात सीधे जो शव है, उसे लिजाए जाएगा कबरिस्तान, यानि प बारे में अभी तक फिलाल एक राय बनी है, हाला कि अंतिम फैसला मजिस्ट्रेट को लेना है, पंच नामा के बाद जब पोस्ट माटम होगा, उसके बाद ही जो फैसला लेंगे, उस पर ही तमाम जो चीजे हैं वो आगे की करवाई होगी, लेकिन अभी तक आपको बता दें में उनको सुपर देखा, उनके शब को किया जाएगा, तो फिलाल आपको बताते हैं कि मुक्तार अंसारी के शब को लेकर पुलिस की टीम करीज साले 11 या 12 बज़े के असपास यहां से रवाना होगी, तो यह एक प्रॉक्शाइम बताया जा रहा है, लेकिन अभी फिलाल थ् जो भारी पुलिस बल है, उसको यहां पर रात किया गया है, तो यह जो है इस वक्स सुरक्षवेस्टा को चाक चौबन रखा गया है, इसके साथ साथ जो सबसे महत्मूर बात है, वो यह है कि आपको बता दें कि मर्चरी के बाहर जरूर जरूत अनाथ है, लेकिन जो तमाम जो लीगल पॉइंट है, उसके अधार पर बात के बाते हैं, बारी डिप्लोटमेंट यहां पर फोर्स का नजर आ रहा है, विशाल लगातार बने रही है, हमारे साथ देखे, मुक्तार अनसारी की अचानक मौत पर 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 जो आरोप यहां की थी और फिर कल परिवार ने इस बात को दोराया कि उन्हें जहर दिया गया, और इसकी जांच होनी चाहिए, सुनिए उमर अनसारी ने फोन पर जीनियू से क्या कहा, आप 26 तारिक को भी आये थे मेडिकल कॉलेज में जब मुक्तार अनसारी को यहां लेकर आये थे, जेल कर में? विडियोग्राफिय यहां पर की जाएगी, सुभ है आठ बज़े की बात मुक्तार अनसारी का पोस्त मौटम जो है शुरू होगा, हमने तस्वीरे भी देखी मौके से किस तरह से जो है, पूरी जो फोर्स यहां पर तैनात यापर की गई है, क्योंकि सुरक्षा बनाय रखना एक बड़ी चनौती, पोस्त मौटम करेगी और इस पूरी प्रक्रिया के दौरान जो है, विडियोग्राफिक की जाएगी, लखन की टीम तैनाती मौचो थी, नौर डॉक्रों की टीम, ऐसे में इलाज वहां पर शुरूब और तब बताय गया कि मुफतार अंसारी की मौत हो गई है, दिल का दौरा पढ़ने से, उसके बाद से देखे, लगातार रात भर सही, पूरे इलाके में तैनाती यहां पर पूलिस खाक किया जाएगा, परिवाद गाजिपूर में मौचूद है, गाजिपूर की तस्वीर में हमने देखी कि घर के बाहर किस तरह का माहौल इस वक्त बना हुआ है, मातम पसरा हुआ है, लगातार सवाल ये भी उट रहे है, मौत को लेकर जाच की बात कही जा रही है, जो दो बचे का जो वक्त यहाँ पर बताया जा रहे है, मुश्किल से डेड़ घंटे का वक्त यहाँ पर बचा है, उसके बाद माफिया मुक्तार अंसारी के पोस्ट वाटम की जो प्रक्रिया है, वो शुरू होगी मुक्तार अंसारी की मौत के साथ ही परवांचल में बाहुबल का खात्मा हो गया, मुक्तार को अलग-अलग मामलों में दो बार उम्र कैद हुई थी, और वो 2005 से सजा काट रहा था सबसे पहले 1988 में ठेकिदारी को लेकर ठेकिदार सचिदानंद राय की हत्या मामले में मुक्तार का नाम सामने आया, 1991 में अवधेश राय हत्याकांड में भी मुक्तार अंसारी का नाम आया, इतना ही नहीं 1996 में गाजीपूर के एडिशनल S.P. रहेश शंकर जैसवाल और उनकी टीम पर दिन दिहाडे हमले का आरोप लगा मुक्तार अंसारी पर 1997 में कोईला का रोबारी नंद किशोर रुंग्टा के अपहरण में शामिल होने का केस दर्श किया गया था और साल 2005 में मौहिंसा मामले का आरोप भी मुक्तार पर लगा था जिसके बाद उसने पुलीस के सामने सरेंडर कर दिया साल 2009 में मुक्तार पर ठेकेदार मन्ना सिंग और उसके साथी राजे स्राय की हत्या का भी आरोप लगा इतना ही नहीं 2010 में मन्ना की हत्या के एक मात्र गवा राम सिंग मोर्या की भी हत्या कर दी गई इसका औरोब भी मुक्तार गैंक पर ही लगा मुक्तार अंसारी पर हत्या, हत्या के प्रयास, धमगी, धोका धड़ी समेत कई आपरादिक मामलों में करीब 65 केस दर्स थे तो माफिया मुक्तार अंसारी की पूरी क्राइम कुंडली आपने जान ली और आपको बता दे, सुपुर्दे खाक होगा माफिया मुक्तार अंसारी और ये बड़ी खबर आ रही है देखे पहले पोस्ट वाटम किया जाएगा माक्तिया मोकार अंसारी से जुड़ी ये बड़ी अपडेट हम आपको अता रहे हैं पोस्ट वाटम के बाद शव सौपा नहीं जाएगा परिवार को तो पुलस सुरक्षा में गाज़िपूर पहुचे का शव क्योंकि बहुत ही एहम होगा शव को बांदा से गाज़िपूर ले जाना एक लंबा रास्ता यहां पर टैय करना होगा पोस्ट वाटम के बाद देखें शव को परिवार को नहीं सौपा जाएगा सीधे कबरिस्तान ले जाएगा पोलस उरक्षा के बीच में उन्हें बतादे शव को गाज़िपूर बतादे गाज़िपूर जाएगा तो एक इस जगा जो मुखतार अंसारी के पिता के कबरगा के बगल में और अगर बात करें तो जो दूसरी जगा वो इस इस रो में आपको आगे दिखाई देगी इस क्रम में आपको आगे दिखाई देगी यानि पेड के बगल का जो शेत्र आपको दिखाई दे रहा है वो वो आपको वहां पर जो सामने ये शेत्र दिखाई दे रहा है वो जगह होगी हाला कि अभी इस पर पूरा निड़ नहीं लिया जाका है कुल चार से 6 घंटे कबर खोदने में लगेंगे और दो घंटे कि साब्गों पूर्दध 1957 हो चुकी है जो सफाई करने वालेDPcrew करने फ्स हदो चुक है याका है क्या अभीतख सूचना क्या आयई है आज सपूर्देखाक होना आज जब से यह सूचना आज सुबह कल शाम को जो सूचना मिली तब के बाद से जो स्थानिय लोग है आपका मन क्या कह रहा है इस पूरे परिवार की कबरगाह की देख रेक करने वाले यह हम लोग का जो आत्मा है और उपर वाला है इसका जरूर फैसला करेगा यहां के पूरी आवाम रो रही है मुक्तार अंसारी जैसा इंसान ढूंडने पर भी नहीं मिलेगा यह गरीबों के मसीह आई नहीं हर कौम के मसीह हैं अल्ला इनको जन्नत दे यह आपको जो कबरगाह दिखाई देगी यह मुक्तार अंसारी के पिता की कबरगा है और अगर बात करें तो इनके बगल में संभावना जताई जा रही है कि बगल में इनके कबरगाह यहां पर बनाई जा सकती है यहां पर जो सुपुर्देखाक है वो किया जा सकता है लेकिन अभी तक इस पूरे मामले में कोई सपस्थ पूरी तरह से नहीं हो सका है कि कहां पर उनकी कब्र खोदी जाएगी और कहां पर सुपुर्देखाक किया जाएगा लेकिन दो पॉइंट और गागर बात करें तो गंटे का वक्त और छे घंटे के वक्त में यहां पर खुदाई शुरू होगी और उसके बाद जो कब्रगाह में अगर बात करें तो पूरी तैयारी की जाएगी और उसके बाद सुपुर्देखाक किया जाएगा तो कब्रिस्तान में काली बाग कब्रिस्तान में तैयारिया शुरू हो चुकी हैं सफाई की यहां पर बेवस्था की जा रही है और उसके बाद कबर को खोदने के इंतिजाम किये जाएंगे कैमरामेन वाबुलाल के साथ नितिश कुमार पांडे, जी मीडिया, मुहम्मदाबाद, गाजेपुर गाजेपुर के कालिबा कबरिस्तान की तस्वीर हमने देखी हमारे सयोगी ने दिखाने की कोशिश की कि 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 सतरके तयारे इस वक्त वहां पर की जा रही है कितने घंटे का वक्त यहां पर लेगा और ये भी बताय जा रहा है कि गाज़िपूर में जहां पर माफिया मुक्तार अंसारिक का घर है उस घर से महस 400 मीटर की दूरी पर ये कालीबा कब्रिस्तान है पारिवारिक कब्रिस्तान बताय जा रहा है और यहीं पर माफिया मुक्ता पोस्ट मॉटम के बाद माफिया मुफ्तार अंसारी के शर्व को गाजिपूर लेकर आएगी और यहां पर जो है शर्व को परजन को नहीं सौपा जाएगा सुरक्षा विवस्था का खासा ध्यान रखा जा रहा है उत्तर प्रतेश के कई ऐसे इलाके जहां पर धार 146 लागू कर दी गई है शुकरवार का दिन है नमाज का दिन है और ऐसे में जुम्य के नमाज को देखते हुए यहां पर भारी सुरक्षा विवस्था यहां पर की गई है बीती रात से जब से इस खबर यह खबर आई जैसे ही कि जेल के अंदर माफिया मुक्तार अंसारी की तब्यत ख गई उसके बाद चौकसी यहां पर बढ़ती जा रही है बता दे आपको सुभे आठ बचे का वक्त यहां पर बताया जा रहा है जब मर्चुरी की बाहर जस्तर से हमारे सयोगी भी मौचूद है वो हमें तस्वीरे दिखा रहे थे कि पूरी फोर्स यहां पर डिप्लॉई की पूरे पोस्मॉटम की जो प्रोसेस होती है पूरी फ्रक्रिया होती है और उसके बाद माफिया मुक्तार अंसारी के शब को गाजिपूर ले जाए जाएगा एक लंबा रासना यहां पर तैयक करना होगा कई घंटे का वक्त यहां पर लग सकता है और ऐसे में जो है हालात को कंट्रोल में रखना हालात सामाने रखना लॉयन ओर्डर मेंटेन रखना एक बड़ी चुनौती पुलिस प्रशासन के लिए और दोपहर बात का वक्त यहां पर माना जा रहा है जब माफिया मुक्तार अंसारी को सुपूर देखा किया जाएगा उन्हें दफन किया जाएग परिवार जो है जो घर है माफिया मुक्तार अंसारी का वो गाज़ेपूर में है और घर से महस चार सो मीटर की दूरी पर कबरिस्तान मौचोथ है माफिया डॉन मुक्तार अंसारी का गुरुवार देराथ काडिया का रेस्ट से इन निधन हो लिया बांदा जेल में बंद मुक्तार की तबियत खराब होने के बाद उसे दुर्गावती मेडिकल कॉलेज में भरती कराया गया था जहां इलाज के दौरान उसकी मौत पर यूपी के पूरवांचल में नब्बे के दशक में वो दौर था जब पूरवांचल में रेलवे शराब और दूसरे सरकारी ठेके हासल करने की रेस लगी रहती थी और इसी रेस में कई अपरादियों के गैंग उभरने लगे थे उसी दौर में कॉलेज में पढ़ाई करने वाले मुकतार अंसारी ने बाहु बली मखनू सिंग का दामन थाम लिया और मखनू सिंग उस समय हरी शंकर तिवारी का राइट हैंग था और उसी दौरान कोट परिसर में एक गोली कांड होता है जिसमें एक नाम सबसे उभर कराता है और वो था मुकतार अंसारी का जिसके बाद मुकतार अंसारी क्राइम के दुनिया में बढ़ने लगा और वारानसी, जौनपुर, गाजीपुर, मौू और बलिया में उभरते हुए बाहू बली मुक्तार अंसारी का दब दबा बढ़ने लगा और बढ़ते बढ़ते सत्ता के गलियारों तक पहुच गया और अपने बाहूबल के दम पर मुक्तार ने खुद को और अपने भाई को सियासत में सिट किया इस बीच बड़ी खबर उत्तप्रवेश के गाजेपुर से जहां मुहमदाबाद फा क में आज दुकाने बन रहेंगी मुहम्दाबाद फातक वही लाका है जहां मुक्तार को सुपुर्दे खाक किया जाएगा दुकानदारों ने पैसला किया है कि वो आज अपनी दुकाने नहीं खोलेंगे मुक्तार अंसार की मौत पर यहां शोक का माहुल बना हुआ है और खबर यह आ रही है कि मुहम्दाबाद फातक पर तमाम जो दुकाने मौचूद हैं वो आज बंद रहेंगी मातम पसरा हुआ है और जो लोग उन्हें अपना मसीहा मानते थे अपना भाई मानते थे उनमें शोक की लहर है तो मुक्तार को सुपूर्दे खा किया जाना है यहां पर दुकानदारों ने साफ तोर पर कह दिया है पैसला यहां पर कर लिया है कि वो आज अपनी दुकाने नहीं खोलेंगे मुक्तार अंसारी की मौत पर यहां शोक का माहुल बना हुआ है आपको बता दे आज पोस्वाटम होना है मुक्तार अंसारी के शवका सुम्हे 8 बजे बांदा में और यहां पर डॉक्टरों की टीम पूरी तैयारी के साथ पोस्वाटम यहां पर करेगी हलाकि परिवार की तरफ से जांच की बात कही जा रही है बार-बार ये कहा जा रहा है कि उनकी खाने में जहर दिया जा रहा था यहां तक कि मुक्तार अंसारी की तरफ से भी यही बात कही गई थी अलाकि अब जो है ये जो बात यहाँ पर कही जा रही है कि काडिक अरेस्ट की वजह से मुक्तार अंसारी की मौत हो गई है हमारे सयोगी लगातार विशाल रगवनशी बने हुए हैं बांदा से और जो हमें पल-पल की अपडेट दे रहे हैं मौशाल खबर ये है कि पोस्ट मौटम के लिए डॉक्टर की टीम यहाँ पर पहुचेगी जो लकनव से रवाना हो चुकी है भारी सुरक्षा ववस्था की बीच में पोस्ट मौटम होना है देखे बेकुल डॉक्टर की टीम है बस कुछी देर के बाद यहाँ पर पहुच जाएगी और भारी सुरक्षा ववस्था के बीच में यह पूरा पोस्ट मौटम होना लेकि इस बीच आपके बड़ी खबर बता जाता हूँ इस पूरे प्रकण की मरिच्टियल जाच होगी तीन मेंबर मरिच्टियल जाच में होंगे और दो डॉक्टर की टीम भी मौझूर रहेगी और इसे में जो नियम होता है उसका नुसार अब मरिच्टियल जाच के आदेश दे दीए गए अगले एक हफ़ते के अंदर यह पू ये गए हैं ये तीन लोग जो हैं टीम में होंगे लावाद दो और मेंबर जो है वह डॉक्टर के होंगे और कुल पांच मेंबर यहां दिखा रहा हूं तो तस्वीर देखें देज़ सकते हैं कि यहां पर भारी पूस्ट चब ज़ो है वह तनात किया गया है और लगातार यहा पहलो जो है चेक किया जा रहा है इसके साथ साथ चुकि आपको बता दें कि साड़े साथ बजे के आस्वास उमर अंसारी जो है वो यहां पर पहुंचेगा तो उसको लेकर भी पूरी तैयारी की गई है कि उसको सीधे यहां से पोस्टमाटम हो जो कि आपको मैं इस तस्वीर अपने केमा सायोगी चांगों की तस्वीर जरू दिखाएं तो कि आप यह देख सकते हैं यहां पर देख पा रही है जवान यहां पर टैनारी मुस्टमाटम है लेकिन अगर रूट की अगर बात करें क्योंकि पोस्टमाटम जो 2-3 घंटे का वक्त यहां पर लगी को उसके सकता है कितना वक्त यहां पर लग सकता है गाज़ेपूर बहुंचने में अम्ट अब पर अब करीफ चार सो बीस किलुमेटर का यह तो यहां से पहले जो है जो है पतेपूर जाएंगे फथे पौषांबी का जो रूट होते हुए वह पकड़ा जाएगा और वहां से कौशा बाइपास होते हुए बदोही से सीधे बनारस और बनारस से सीधे गाजीपूर के लिए जो शिक्स लेंड बनी हुई है वहां से ये रास्ता पकड़ा जाएगा तो ये रूट फिलाल अभी तैय किया गया है तो कि ये शहर के बाहर का रास्ता होगा बसे सिफ कौशामबी तक जो है थ्वासा ये कह सकते हैं कि फतेपूर तक जो है थ्वासा जो है शहर का रास्ता होगा लेकि उसके बाद अगर हम फतेपूर के बात की बात करें तो कौशामबी का जो रूट है वो बिलकुल आउटर है और वहां से सीधे जो गारी है वो रवाना हो सकेगी और इसलिए यहां से जो है भीजी आती है तो यह कह सकते हैं कि साथ बजी तक समय लग जाएगा विशाल बांदा तू गाज़िपूर का जो यह सफर रहेगा जेके बेकुल उत्तर प्रदेश पुलिस की निगाये जो है बनी हुई है इसके साथ ही जो उत्तरपदेश के कई ऐसे जिले लगातार वहां पर भी जो है पैट्रूलिंग की जा रही है उसके साथ ये भी निर्देश है कि आज जब जुकि जुमे की नमाज होनी है तो ऐसे में जुमे की नमाज के वक्त विशे ना पैदा कर दे जो से जो है लाओ इन ओर्डर खराब हो इन सब चीजों को लेकर कल ही रात में जो है डीज़ी पे मुख्यारे से निर्देश यारी कर दिया कैसा सभी जिलो कप्तानों को और तमाम जगाओं पर जैसा की फोर्स यहां दिखाई पड़ लई है जो को ठीक उस जो है पुई तरह से जो चाक चोबन विवस्ता है वो दिखाई पड़ लई है सेक्योर्टी को लेकर कल ही जो है वकादा डीज़ी पी की तरह से निर्देश जारी कर दिये गए थे और अब फिलाल कुछ दिर के बाद चुकी उमर अंसारी यहां पर पहुंचेगा तो उससे पहले कुछ बड़ी अपडेट्स है उसमें से एक मजिश्टियल जाच की आदेश है जिसमें तीन जो लोग है वो मजिश्टियल टीम में रहेंगे इसके दो डॉक्टर की टीम भी मौजूद रहेगी इसके साथ ही साथ इनकी जो डिपोर्ट है वो एक हफते के अंदर देनी देखे अबी लखनों के डॉक्रियस की जो टीम है वो यहां पर सीधे पॉंचेगे और बांदा पहुंच चुकी है लखनों की डॉक्रियस की टीम और त्सीधे यहां पर पोस्मार्ट्र मोण होगा तब उसीधे जो है मर्चरी हाउस में जाऑगी और फिलाल बहुत जो है इ प्रुफाइल मामला है उसी लिए पुलिस हो चाहे जील प्रशाशन हो चाहे जीला प्रशाशन हो हर कोई जो है हर चीज फूंख के कदम रख रहा है क्योंकि तब को पता है कि इस पर सबकी निगाहें बनी हुई है लगातार भिपक्शी खेमा इसक्राइब उन्सारी की बौट मुक्तार की मौत से उसके सताई लोगों ने जरूर रहत की सांस ली क्या है मुक्तार की क्राइम कुंडली और कैसे हुआ उसके गुनाहों का हसाब देखे इस रिपोर्ट में अपराग की दुनिया के अध्धाय का अन्थ 63 साल की उम्र 63 से ज्यादा क्राइम मुक्तार अंसारी एक वक्त था जब इस नाम को सुनकर बड़े बड़े लोग धर धर कापते थे दहशत ऐसी कि अगर मुक्तार के नाम से कोई फोन भी कर दे तो आदमी की नींड उड़ जाती थी आतंक ऐसा की पुलिस भी उस पर हाथ डालने से पहले दस बार सोंचती थी लेकिन मुक्तार के माफिया डौन बनने की कहानी किसी फिल्म से कम नहीं है साल था 1988 जब मुक्तार ने जरायम जगत में कदम रखा मंडी परिशत की ठेकेदारी को लेकर लोकल ठेकेदार सच्चिदानंद राई की हत्या के मामली में मुक्तार का नाम सामने आया इसी दोरान बनारस में तुरुबवन सिंग के कॉंस्टेबल भाई राजंदर सिंग की हत्या कर दी गई इसमें भी मुक्तार का ही नाम सामने आया 1990 में गाजीपुर जिले के तमाम सरकारी ठेकों पर बिरजेश सिंग गैंग ने कबजा करना शुरू कर दिया अपने काम को बनाये रखने के लिए उसका सामना मुक्तार अंसाली के गिरो से हुआ और यहीं से बिरजेश सिंग के साथ मुक्तार की दुश्मनी शुरू हो गई नाम बड़ा हुआ तो पुलिस भी एक्शन में आई और 1991 में चंदौली से मुक्तार को गरफतार कर लिया गया लेकर आरोप है कि रास्ते में दो पुलिस वालों को गोली मार कर वो फरार हो गया इसी दोरान अबदेश राय हत्या कांड पेश आया जब वरनासी में कॉंग्रेस नेता अजराय के बड़े भाई अबदेश को पांच लोगों ने गोलियों से भून डाला इस्जाम लगा मुक्तार अंसारी पर साल 1996 जब गाजीपुर के एडिशनल S.P. रहे शंकर जैसवाल और उनकी टीम पर दिन दहाडे हमला किया गया इस मामले में भी मुक्तार का नाम सुर्खियों में आया 1996 में ही मुक्तार पहली बार विधायक बना और तभी से उसने बिर्जेश सिंग की सत्ता को हिलाना शुरू कर दिया 1997 में पूरवांचल के सबसे बड़े कोईला वेपसाई रूंक्ता के अपहरन के बाद मुक्तार का नाम क्राइम की दुनिया में च्छा गया साल 2002 का विधान सभाचुना क्रिशननंद राई ने मुक्तार के भाई अवजाल अंसारी को हरा दिया और इसी दुरान बिर्जेश सिंग ने मुक्तार अंसारी के काफले पर हमला कराया जिसमें मुक्तार के तीन लोग मारे गए और बिर्जेश सिंग घायल हो गया और यही वो वक्त थाज़ मुक्तार अंसारी पूरवांचल का सबसे बड़ा माफिया डौन बनकर उब्रा फिर आया साल 2005 मौउज जिले में हिंसा भलकी और आरोप लगा मुक्तार पर जिसके बाद उसने पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया इसी दोरान विधाय क्रिशननंद राय की हत्या करवा दी गई इसका आरोप भी मुक्तार पर लगा कहानी भी खत्म नहीं हुई थी साल 2009 में मुक्तार पर ठेकेदार मन्ना सिंग और उसके साथी राजेश राय की हत्या का आरोप लगा इतना ही नहीं 2010 में मन्ना की हत्या के एक मात्र गभा राम सिंग मौरे की भी हत्या कर दी गई इसका इलजाम भी मुक्तार गैंग पर ही लगा मुक्तार के रसूक को ऐसे समझा जा सकता है कि उसके लिए यूपी और पंजाब की सरकारे सुप्रीम कोर्ट में भिल गई थी दोनों सरकारों को सुप्रीम कोर्ट में शपत पत्र देना पड़ा था पंजाब सरकार मुक्तार को अपनी यहां की जेल में रखना चाहती थी जबकि योगी सरकार उसे यूपी लाकर अपरादों में ट्रायल कराकर सज़ा दिलाना चाहती थी और सुप्रीम कोर्ट में जीत होई योगी सरकार की 6 अप्रेल 2021 को मुक्तार यूपी लाया गया और यहीं से उसके अंत्राइब कर्मी जो है वो तैनात है थ्वास हम आगे आपको आकर तस्वीरे दिखा दिता हूँ कि यह मेरिकर कॉलेज की मर्चरी है और यहां पर पुलिस के अलादिकारी है उनको यहां पर तराद कर दिया गया है तकि किसी भी तरह से कोई यहां पर सिती पैनिक ना हो आप सामने की तरफ का एरिया देख सकते हैं कि सामने की तरफ जो एरिया है यहां पर तमाम पुलिस कर्मी तराद है इसके साथ साथ आपको बताज़ें कि देखे रूट भी जो है वो बनाए गया है, रूट डाइवर्जन रहेगा, इसके साथ जिन रूटों से यहाँ से निकलना है, यहाँ से चीधे जो टीम है, वो शफ को लेकर यहाँ से सीधे पहले फतेयफूर जाएगी, फतेयफूर से प्रियागराज हन्याल रास्ते से सीधे भदोई होते हुए वो बनास पहुंचेगे वो बनास सीधे गाजीपूर बस सीधे तोर पर यह कह सकते हैं कि बहुत अदा शहर का रास्ता नहीं चुना जाएगा शहर के बाहर का रास्ता चुना जाएगा चुकि आज जूमे की नमाज भी अदा होनी है ऐसे में तमाम चे शहरों में अलर्ट भी हैगा तो इसलिए विशेश तोर पर जो है जो शेहर के बाहर करास्ता उसको चुना जाएगा और उसी रास्ते से ही शव को लेकर जाए जाएगा शव के साथ में जाने की दाध दे जा सकती है अभी हाला कि वो यहां पर जो मेजिश्ट्रेट होंगे वो तैय करेंगे कि उमर अंसारी को साथ में जाने की नजर आएगे सुरक्षा को लेकर खासा ध्यान यहां पर विशाल यहां पर देखा जा रहा है पुलिस यहां पर एहतियात यहां पर बरत रही है बड़ी रही है अमारे साथ एक और जो बड़ी ज्वान कारी उसमोटिम की बार शफआ पर जनों को नहीं फ़ोपा जाएगा यह इसवक की बड़ी खबर पुलिस सुरक्षा में गाज़ेपूर पहुंचे गा मुकतार पहुंचे गर पहुंचे गा Kont lik की बड़ी की भार मुकत नहीं की बड़ी खाइगा खबर यही भाई बांदा नहीं आएंगे हला क्योंकि बेटे की यहाँ पर बहुंशने की खबर मिल रही है क्योंकि कुछी देर बाद सुभे आट बजे का जो वक्त यहाँ पर बताया जो आ रहा है जब पूरी डॉक्टरों की टीम यहाँ पर टैनात रहेगी और पोस्ट वाटरम यहाँ पर वक्तार अंसारी का होगा हमारे सेयोगी लगातार विशाल बने हुए विशाल जिस तरह से चोकी प्रक्रिया जो होती है पोस्ट वाटरम पहले होता है उसके बाद शव को परिजनों को सौपा जाता है लेकिन इस मामले में ऐसा होता हुआ नहीं दिख रहा जवान लोगों से अपील कर रहे हैं कि आप थोड़ा सा पीछे हट जाएए वहां तक ना जाएए और इसके साथ एक और अपडेट आपको बता दो पहले कि आज जो फाटक शेतर के दुकाने हैं उनको बंद रखने का निड़ा लिया गया है इस पूरी सूचना के बाद इस शेतर की दुकानों को बंद रखने का निड़ा लिया गया है तो ये आपको मैं तस्वीरे दिखा रहा हूँ और देखें जिस तरह से आप रुपेंड़े यहां पर पहुँची है लोगों को यहां पर मन में ये कही न कहीं है कि जो उनका मसिहा है आज उनके बीच नहीं है और जो ये सूचना उन्हें प्राप्त हुए लोग कहीं न कहीं जो इहां पर स्थानी शेत्र के लोग हैं वो स्थब्ध है वो इस पूरे जो सूचना है उसको पर जब मिली तो एक पिनिट के लिए वेवे सनाटा साचा गया और अभी तक के सनाटा पसना हुआ है लोग शोप में डोबे हुए हैं और अपना शोप टकट कर लिए वो यहां पहटग कर पहुचे हुए हैं भी आपके सामने आप देखें यहां पर और एक तस्वीर यह भी तिखाएंगे और दूसरी तस्वीर हम यह सुरक्षा के इस टुकड़ी के दिखाएंगे आप देखें आप सुरक्षा के यह जो लोग है वो मौजूद है पू क्किमोड पर सांतुना परकट करने के लिए पर पहुंचे हुए तरी उने हम आपको दिखा रहे हैं मुक्तार न». और लोगों से बाद всп ह बी करते हैएँ इहां पर आइं हुए है आप डौल कर लोग हैं वह दो यह सूं कि कि यह बात तो नहीं करना चाह रहे हैं लेकिन आपको हम तस्मीरें दिखा रहे हैं यहां पर ज्यादा संख्या में लोग भी मौजुद है और पुछासनी कमला इस भीन को मेंटेन करने का पूरा प्रयास करता और पूरे मुहमदावाज शेतर में इस तरीके आपको इंतिजाम दिख सोच भी नहीं सकते तो यहां के लिए तो मसीर ही थे आज इस चेतर के दुकानों को बंद रखने का निड़ा गया है तो सौभाविक से चीज है इसे कोई नीड़न नहीं है हमारे घर की यह ताजियत करनी है दरवाजे पेचीज है जिसकी दुकाने बंद रखेगे जिस तरफ से यह सूचना मिली इस पूरे शेत्र में कहा जा रहा है एक दम पूरी तरफ से मातम चाया हुआ है बन में आप भी ल इन वी थें चाचा भी है और थाजा भी है एक तरीके से कहा जाए कि हम लोग के रहनुमात है छुझे विए हम लोग अपनी दुकाने अपने मन्ग से बंद किया जाएगा बन कि नेरदें नहीं है अपनी इच्छा है देखें आप भी पडोस में ही रहते हैं या दूरगाउं से यह सूचना आपको कितना दुखी करने वाली कितना दुख देने वाली है अगिनित करो दूर कितनु को अबत जादा मानते रहतें हैं घरी के साथ देते रहें घरी के मसिया रहें आपने रखे terad di वो इस तो मुक्तार अंसार की मौत की बार देखे ऐलर्ट जुआरी कर दिया गया है बड़ी खबर गाजिपूर समयत का इस जिलो में धारा 146 लागू कर दी गई है जुमें की नमाज को देखते हुए अलर्ट जुआरी किया गया है बीतिरात की देखे घटना जब मुक्तार अंसार की बहुत की खबर आई और ये चार तस्वीरे अलग-अलग इलाकों की हम आपको दिखा रहे हैं कास, गंज, प्रयाग, राज, गाज़िपूर और लखनाओ देख सकते हैं भारी सुरक्षा ववस्था पुलिस बल मौके पर मौजूद है यहाँ पर किस तरह से पूर पुलिस बल मौटम होगा, गाज़िपूर में एक खास तर से धार 144 लगा दी गाई है, बांदा इलाका, यहाँ पर भी देखे एक खास सयारी यहाँ पर पुलिस बल मौटम की नजर आ रही है, तो कुछ ही देर बाद पोस्टम होगा और उसके बाद पोस्टम के बाद कबरिस्तान ले जाए जाएगा, उनके परिजन को नहीं सौपा जाएगा, बिलहाल यह चार तस्वीर दिखा रही है कि किस तरह के हालात इस वक्त पूरे इलाके में बने हुए है, हमारे सयोगी विशाल रगवेंट शी बने हुए लगातार, विशाल अलग-अलग इलाकों क कि तस्वीर हमने देखे कि किस तरह से पुलिस वर्शासन ने तयारी कर ली है, कोई भी चूक ना हो। जो है, उसके बाद आरसाथ में बाद तेजी से शुरू हो जाएगी, तो ऐसे में कोई भी जो है, इस एरिया को क्रॉस करके उस पार ना जाए, इस बारे भी विशेज द्यान अका जा रहा है, इसके साथ जो सेंट्रल फोर्सेस हैं, उनका भी डिप्लॉयमेंट जो है, वो क पंचनामा जो है, वो पांच लोग जो है, वो मौझूद रहेंगे, इसके साथ पुलिस जो है, वो गुजारिश करेगी मजिश्टेट से कि वो पंचनामा करें, हाला कि अगर वो नहीं करते हैं, तो ऐसाई लेवल का जो अधिकारी होगा, वो पंचनामा करेगा, यह पहली पुरा इस पुरे एरिया की तस्वीरे मैं आपको दिखाएता हो, कि मैं इस वक्त फिल्कूर ठीक मरचली के बाहर मौझूद हो, और आपको देखें, मैं तस्वीरे दिखाएता हो, कि देखें, हैवी फोर्स को जो है, उसको भी यहाँ पर डिप्लॉइट कर दिया गया है, यहाँ पर बहारी पुर्स बल तलाज की किया रहा है, जो फोर्से से उनको तनाज किया रहा है, तक कि किसी भी तरह से कोई भी गरबड़ी ना हो, इस वक्त तौर जो जवान आपको यहाँ पर तनाज दिखाए पढ़ेंगे, और आपको यह पूरा च्छावनी में तब्दी किया जा रहा है मर्चरी के एरिया को और आप देख सकते हैं कि यह तमाम जो जवान है वो यहाँ पर पहुंचे हुए हैं और अब इनको पूरी तरह से अलग अलग जगाओं पर डिप्लॉइट किया जा रहा है चुकि यह कहा जा रहा है कि अब किसी भी तरह से इनको जो है तो यह आप दे सकते हैं सस्पीक जवान जो है वो आपको यहाँ पर दिखाई पढ़ेंगे और लगातार आप तस्वीरे देखिए केवल कि यहाँ पर भी भारी पुलिस बल जो है उसको तैनात कर दिया गया है तो यह फिलाल पूरे उत्रपदेश में 1224 लागू ह लेकिन बादा में विशेश तोर पर आचुकी अभी कुझेर के बाद यह कहा जा रहा है कि पोस्माटम शुरू हो जाएगा तो ऐसे में उससे पहले यहाँ पर भारी पुलिस बलकुल साफ तोर पर विशान यहाँ पर टनाती नजर आ रही है जवानों की आप नजर बना के बादा में जिस वक्त देखे यहाँ पर जो पोस्माटम होना है पूरी तैयारी यहाँ पर हो चुकी है डॉक्तर की टीम यहाँ पर होचने वाली है तो वहीं मुक्तार अंसारी की बेटे उमर अंसारी देरात बांदा स्बताल पहुचे थे इस दौरान उन्होंने मीडिया से भी बात की सुनिए उमर अंसारी ने क्या कहा चौदा घंटे बाद उसको फीट बताकर फीट ठोकर की जाईए आप ठीट है और चौदा घंटे बाद जेल की तनाही बैरिक में भेतिया जाता हो दो दिन उन्होंने अपनी रात कैसे बिताई होगी यह मैं सोच सकता हूं जब आज साहे तीन बजे मुझे टेलिफून पर उन्होंने कहा है कि मैं इस हालत में भी नहीं हूं कि मजेल के वीसी रूम तक जा सकूं बहरीक से रिपर तो आप सोची आप शाम की जाच पे भरोसा करें लिया सीधे नियाए पालिका जाएंगे नियाए पालिका जाएंगे इधर बीजबी विधाय कृष्णन अंद्राइक के हत्या के मामले में मुक्तार अंसारी को सजा हुई थी कल इस मुक्तार की मौत की खबर आने की बाद क्रिश्णन अंद्राइक के बेटे पियुष ने जीनू से खास बाच्वीत की सुनिया उन्होंने क्या कहा अपराजी जो समाज के लिए एक गंदे क्यूले की तरह है उनका जितना सफाया हो सके वो सफाया होना चाहिए और मैं इसलिए इसे पूर में भी मैं नयापालिका साभी कई बाज शुक्र गुजार हूँ कि उन्होंने ऐसे अपराजी को दो-दो बाल आज इवन काराबाज दिया मेरे पिजाजी के मामले में एंप्टी में लिपोर्ट में इनको साथ साल की सजा इनके और इनके बाई को मिली तो मैं कहीं ने कहीं मानता हूँगी जो कमी बशी नयापालिका में रह थाई आज रमजान के इस महीने में अल्ला कहूँ या भवान कहूँ या बाबा बुरत माज का दरबार कहूँ वहाँ तो ये फैसला आया है और मैं बहुत खुश हूँ आज की दिन पर तो प्यूश राय को आप सुन रहे थे और उन्होंने इस पूरे मामने को लेकर कुशी जाहर थे मुक्तार की मौत की बाद एक के पुलिस जो है अलर्ट मोट पर नजर आ रही है सोशल मीडिया पर भी खासी नजर रखी जा रही है क्योंकि यूपी पुलिस का सकती यहाँ पर निर्देश जामर आ गया है और ऐसे में मुक्तार की मौत की बाद पुलिस जो है अलर्ट में है तो जमीनी यहाँ पर एक्शन देखा जा रहा है विशाल रकोवेंट्री लगतर हमारे सथ बने हुए विशाल अलग अलग गिलाखों की तस्वीर तो हमने देख ली कि किस तरह से पुलिस ने मुस्तैदिया यहाँ पर बना कर रखी हुई है तैना थे पुलिस और जमान लेकिन अगर सोशल मीडिया की बात करें तो सोशल मीडिया पर भी नज़र रखी जा रही है अब इस एरिया को पुलिस बल जो है उसके तनात कर दिया गया है और पुलिस डिप्लाइमेंट वो आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेगा पकाईदा यहाँ पर अब इस पुले एरिया को कवर करके अब साथ विज़े से जो है यह कहा जा रहा है कि जोगी इस उमर अंसारी जो है साथ सारे साथ के आस्वाफ यहाँ पहुंचेगा तो ऐसे में 8 वज़े से पुली कारवाई शुरू होगी तो उससे पहले यहाँ पर भारी पुलीस वल्ल को तनात किया गया है इसके साथ साथ उत्तर परदेश में तमाम जगाउं पर शोशल मीडिया पर बहुत अर्ड़ पैनी नजल रखी जा रहे हैं और पूरी तरह से जो कहीं से भी कोई अगर ऐसी कोई घटा आती है जिसमें विरोध ही हो या कोई अपती जनक पोश्ट करता है तो उसे खिलाफ सक्त कारवाई करने के भी निर्देश जारी कर दिये गए हैं। तो ये पूरा अपडेट अभी तक का है कि चुकि अब दिखे साथ बज़े के आसपास उमर अंसारी यहां पहुंच जाएगा आड़ बे से पंचनामा और पोस्माटम के जो करवाई है वो शुरू हो जाएगी और ये माना जारा है कि साड़े ग्यारा बारा बेज़े के आसप जो है शेफ को लेकर यहां से पुली जो है वो रवाना होगी बिल्कुल तो लगभग 2-3 घंटे का वक्त यहां पर लग सकता है क्योंकि 8 बजे का जिसतर से वक्त यहां पर बताया जा रहा है बताय यह भी जा रहा है कि लखनाव से बड़ी टीम यहां पर डॉक्टर की सबसक्ति बीज़े है उमर अनसारी वह भी यह पर पहुँचेगी हाला कि जो दो भाई है यहां पर नहीं पहुचेगी और उसके बाद पूस्ट मॉटम की प्रक्रिया ह। जब पोरी हो जाएगी उसके बाद शब को सीधे ले जाए जाया जायगा गाजिपूर जहापर कालि पसरा हुआ है और लोग जो है शोक व्यक्त कर रहे हैं कुछ लोग जो है मुक्तार अंसारी को अपना भाई मानते थे अपना मसीहा मानते थे और ऐसे में वो लोग जो है वहाँ पर शांती से खड़े हुए हैं काई दुकाने वहाँ पर जो है लोगों ने अपनी बंद कर दी ह तो दोनों जगों की तस्वीर हमने आपने को दिखाने की कोशिश की आप ये बता रहे हैं कि पहले post-mortem होगा लगभग 2-3 घंडे का वक्त लगेगा उनके बेचे वहाँ पर पहुंचेंगे और उसके बात सीधे जो शव है उसे लिजाए जाएगा कब्रिस्तान यानि परिवार को शव नहीं सौपा जाएगा ने देखे बिकुल परिवार को शव नहीं सौपा जाएगा और चुकि यहां से सीधे जो है शव को ले जाके कब्रिस्तान में सुप्रुदेखा किया जाएगा उमर अंसारी साथ में मुलंस में जाएंगे इस बारे में अभी तक फिलाल एक राय बनी है हाला कि अंतिम फैसला मजिस्ट्रेट को लेना है पंच नामा के बाद जब पोस्टमाटम होगा उसके बाद ही मजिस्ट्रेट जो है जो फैसला लेंगे उस पर ही तमाम जो चीज़ें वो आगे की कारवाई होगी लेकिन अभी तक आपको बता दें कि इस पूरे मामले को लेकर ये बिल्कुल इस कि मुक्तार अंसारी के शव्ट को लेकर पुलिस की टीम करीज साड़े ग्यारा या बारा बज़े के आसपास यहां से रवाना होगी तो यह एक प्रॉक्षाइम बताया जा रहा है लेकिन अभी फिलाल थौशा इंतेदार इसलिए करना पड़े को कि साड़े साथ बज़े के आ चौबन रखा गया है इसके साथ साथ जो सबसे महत्मूल बात है वो यह है कि आपको बता दें कि यहीं मर्चरी के बाहर एज़ग फोर जरूत अनात है लेकिन जो तमाम लो लीगल पॉइंट है उसके आदार पर बात है उसके अधारी डिप्लॉट्मेंट यहां पर फोर्स क से क्या कहा आप 26 तारी को भी आये थे मेडिकल कॉलेज में जब मुक्तार अंसारी को यहां लेकर आये थे जेल कर भी आया था जाया था जिए और मुझे जहर दिया गया था और मुछित हो गया था विडियोग्राफिय यहां पर की जाएगी सुभ है आठ बज़े के बाद मुक्तार अंसारी का पोस्ट मॉटम जो है शुरू होगा हमने तस्वीरे भी देखी मौके से किस तरह से जो है पूरी जो फोर्स यहां पर तैनात यहां पर की गई है क्योंकि सुरक्षा बनाय रखन एक बड़ी चनौती पुलिस प्रशासन के लिए पांच डॉक्टरों की टीम पोस्ट मॉटम करेगी और इस पूरे प्रक्रिया के दौरान जो है विडियोग्राफिक की जाएगी लखना उसे बुलाएगा है विशेशक यह डॉक्टर कल आपको बता दे काडेक अरेस्ट की वजह से माफिया मुक्तार अंसारी की मौत हो गई थी कल जब उसकी तवियत बिगडी जेल में उसकी बाद सीधे उसे अस्पताल ले जाए गया जहां डॉक्टरों की टीम तैनाती मौचूद थी नौर डॉक्टरों की टीम ऐसे में इलाज वहां पर शुरू गया और तब ब उसमों टम के बाद माफिया मुक्तार अंसारी की शक को सीधे ले जाए जाएगा कालीबाद कबरिस्तान जहां पर उसे सुपूर्दोखा किया जाएगा परिवार गाजिपूर में मौचूद हैं गाजिपूर की तस्वीर में हमने देखी कि घर के बाहर किस तरह का माहौल इ के भी उट रहे हैं मौत को लेकर जाच की बात कहीं जा रही है जो दो भाई है मुक्तार अंसारी के वो बांदा नहीं पहुंच पाएंगे उनका जो बेटा है उमर अंसारी वो पहुंचेगा और जो है डॉक्टरों की टीम पांच विशेशक ये डॉक्टर लखनाव से रव मुक्तार अंसारी की मौत के साथ ही परवांचल में बाहुबल का खात्मा हो गया मुक्तार को अलग-अलग मामलों में दो बार उम्र कैद हुई थी और वो 2005 से सजा काट रहा था सबसे पहले 1988 में ठेकिदारी को लेकर ठेकिदार सचिदानंद राय की हत्या मामले में मुक्तार का नाम सामने आया 1991 में अवधेश राय हत्याकांड में भी मुक्तार अंसारी का नाम आया इतना ही नहीं 1996 में गाजीपूर के एडिशनल S.P. रहेश शंकर जैस्वाल और उनकी टीम पर दिन दिहाडे हमले का आरोप लगा मुक्तार अंसारी पर 1997 में कोईला कारोबारी नंद किशो रुंग्टा के अपहरण में शामिल होने का केस दर्श किया गया था और साल 2005 में मौहिंसा मामले का आरोब भी मुक्तार पर लगा था जिसके बाद उसने पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया साल 2009 में मुक्तार पर ठेके दार मन्ना सिंग और उसके साथी राजonia की हत्या का भी आरोप लगा इतना ही नहीं 2010 में मन्ना की हत्या के एक मात्र गभा राम सिंग मोर्या की भी हत्या कर दी गए इसका औरोब भी मुक्तार गैंक पर ही लगा मुक्तार अंसारी पर हत्या, हत्या के प्रयास, धमगी, धोकाधरी समेत कई आपरादिक मामलों में करीब 65 केस दर्स थे तो माफिया मुक्तार अंसारी की पूरी क्राइम कुनली आपने जानली और आपको बतादें सुपुर्देख हाक होगा माफिय मुक्तार अंसारी और ये बड़ी खबर आ रही है देखें पहले पोस्ट वॉटम किया जाएगा माफिय मुक्तार अंसारी से जुड़ी ये बड़ी अपडेट हम आपको अता रहे हैं पोस्ट मॉट्रम के बाद शव सौपा नहीं जाएगा परिवार को तो पुलस उरक्षा में गाज़ेपूर पहुचे का शव क्योंकि बहुत ही एहम होगा शव को बांदा से गाज़ेपूर ले जाना एक लंबा रास्ता यहां पर टैय करना होगा पोस्ट मॉट्रम के बाद द अगर बात करें तो जो दूसरी जगह है वो इस रो में आपको आगे दिखाई देगी इस क्रम में आपको आगे दिखाई देगी यानि पेड के बगल का जो शेत्र आपको दिखाई दे रहा है वो आपको वहाँ पर जो सामने ये शेत्र दिखाई दे रहा है वो जगह होगी हाला कि अभी इस पर पूरा निड़्य नहीं लिया जा सका है को चार से छे घंटे कब्र खूदने में लगेंगे और दो घंटे इसकी साफ सफाई में लगेंगे साफ सफाई इस कब्रगा के शुरू हो चुकी है جो सफाई करने वाले लोग है वो इस कबरगा के सफाई कर रहे हैं, जालू लगना शुरू हो चुका है, यानि अब सुपुर्दे खाक की तैयारिया शुरू हो चुकी है, क्या अभी तक सूचना क्या आई है, आज सुपुर्दे खाक होना है या कल हो सकता है अब ये बात हुई है आपकी अपजालन सारी से जी नहीं अब का हम लोग बात बस खाली देखे हैं सब लोग गम में हैं आज जब से ये सूचना आज सुबह कल शाम को जो सूचना मिली तब के बात से जो स्थानिय लोग हैं आपका मन क्या कह रहा है इस पूरे परिवार की कब कोई आवाम रो रही है मुकतार अंसारी जैसा इंसान ढूंडने पर भी मिलेगा ये गरीबों के मसियाई नहीं हर कौम के मसियाई हैं अल्ला इनको जननत दे देखें ये आपको जो कबरगा दिखाई देगी ये मुक्तार अनसारी के पिता की कबरगा है और अगर बात करें तो इनके बगल में संभावना जताई जा रही है कि बगल में इनके कबरगा यहां पर बनाई जा सकती है यहां पर जो सुपर देखा कर वो किया जा सकता है लेकि अभी तक इस पूरे मामले में कोई इसपस्ट पूरी तरह से नहीं हो सका है कि कहां पर उनकी कब्र खोदी जाएगी और कहां पर सुपुर्देखाक किया जाएगा लेकि दो पॉइंट और अगर बात करें तो अब जाल अंसारी के निर्णाई के बाद ये पूरी तरह से सपस् यहां पर शुरू की जा चुकी है और कुल छे घंटे का वक्त लगेगा क्योंकि इस कब्रिस्तान की मिटी सक्त बताई जा रही है तो छे घंटे का वक्त और छे घंटे के वक्त में यहां पर खुदाई शुरू होगी और उसके बाद जो कब्रगाह में अगर बात करें तो पूरी तैयारी की जाएगी और उसके बाद सुपूर्दे खाक किया जाएगा तो कब्रिस्तान में काली बाग कब्रिस्तान में तैयारियां शुरू हो चुकी हैं सफाई की यहां पर वेवस्था की जा रही है और उसके बाद कब्र को खोदने के इंतिजाम किये जाएगे कैमर जहां पर माफिया मुक्तार अंसारी का घर है उस घर से महस 400 मीटर की दूरी पर ये कालिबा कब्रिस्तान है पारिवारिक कब्रिस्तान बताया जा रहा है और यहीं पर माफिया मुक्तार अंसारी को सुपूर्देखा किया जाएगा बता दे आपको बड़ी खबर ये भी आ रह सिपूर लेकर आएगी और यहां पर जो है शर्ब को परिजन को नहीं सौपा जाएगा सुरक्षा विवस्था का खासा ध्यान रखा जा रहा है उत्तर प्रतेश के कई ऐसे इलाके जहां पर 146 लागू कर दी गई है शुक्रुआ का दिन है नमाज का दिन है और ऐसे में जुम् बताल ले जाए गया जहां पर डॉक्टर मौचूद है नौट डॉक्टर के टीम उसका इलाज कर रहे थी और उसकी बाद जब खबर आती है कि उसकी मौत हो गई उसकी बाद चॉक्सी यहां पर बढ़ती जा रही है बता दे आपको सुभे आठ बचे का वक्त भी यहां पर बताय जो आ रहा है जब मर्चुरी की बाहर जस्तर से हमारे सयोगी भी मौचूद है वो हमें तस्वीरे दिखा रहे थे कि पूरी फोर्स यहां पर डिप्लॉई की गई है और प्रॉपर तरीके से जो है विडियोग्राफी यहां पर की जाए कि माफिया मुक्तार अंसारी के शब का पोस्ट मॉटम होगा लखना उसे पांच विश्यशक के डॉक्टर यहां पर पहुचेंगे दो से तीन घंटे का वक्त लग सकता है पूरे पोस्ट मॉटम की जो प्रोसेस होती है पूरी प्रक्रिया होती है और उसके बाद माफिया मुक्तार अंसारी के शब को गाज पूरे जाएगा एक लंबा रास्ता यहां पर तैयक करना होगा कई घंटे का वक्त यहां पर लग सकता है और ऐसे में जो है हालात को कंट्रोल में रखना हालात सामाने रखना लॉइन ओर मेंटेन रखना एक बड़ी चुनाती पूलिस प्रशासन के लिए और दोपहर बात क वक्त यहां पर माना जा रहा है जब माफिया मुक्तार अंसारी को सुपूर्दे खाक किया जाएगा उन्हें दफन किया जाएगा परिवार जो है जो घर है माफिया मुक्तार अंसारी का वो गाज़ेपूर में है और घर से महस 400 मीटर की दूरी पर कबरिस्तान मौचूद है माफिया डॉन मुकतार अंसारी का गुरुवार देरात काडिया का रेस्ट से निधन हो लिया बांदा जेल में बंद मुकतार की तबियत खराब होने के बाद उसे दुरगावती मेडिकल कॉलेज में भरती कराया गया था जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो बे यूपी के पूरवांचल में नब्बे के दशक में वो दौर था जब पूरवांचल में रेलवे शराब और दूसरे सरकारी ठेके हासल करने की रेस लगी रहती थी और इसी रेस में कई अपरादियों के गैंग उभरने लगे थे उसी दौर में कॉलेज में पढ़ाई करने वाले मुकतार अंसारी ने बाहू बली मखनू सिंग का दामन थाम लिया और मखनू सिंग उस समय हरी शंकर तिवारी का राई ठाइंग था और उसी दौरान कोर्ट परिसर में एक गोली कांड होता है जिसमें एक नाम सब से उभर कर आता है और वो था मुकतार अंसारी का जिसके बाद मुकतार अंसारी क्राइम के दुनिया में बढ़ने लगा और वारानसी, जौनपुर, गाजीपुर, मौू और बलिया में उभरते हुए बाहु बली मुकतार अंसारी का दबदबा बढ़ने लगा और बढ़ते बढ़ते सत्ता के गलियारों तक पहुच गया और अपने बाहु बल के दम पर मुकतार ने खुद को और अपने भाई को सियासत में सिट किया इस बीच बड़ी खबर उत्तप्रवेश के गाजेपुर से जहां मुहमदाबाद फातक में आज दुकाने बन रहेंगी मुहमदाबाद फातक वही लाका है जहां मुकतार को सुपुर्दे खाक किया जाएगा दुकानदारों ने पैसला किया है कि वो आज अपनी दुकाने नहीं खोलेंगे मुकतार अंसार की मौत पर यहां शोक का माहुल बना हुआ है और खबर यह आ रही है कि मुहमदाबाद फातक पर तमाम जो दुकाने मौचूद हैं वो आज बंद रहेंगी माथम पसरा हुआ है और जो लोग उन्हें अपना मसीहा मांते थे अपना भाई मांते थे उनमें शोक की लहर है तो मुक्तार को सुपूर्दे खा किया चाना है यहाँ पर दुकानदारों ने साफ तोर पर कह दिया है पैसला यहाँ पर कर लिया है कि वो आज अपनी दुकाने नहीं खोलेंगे मुक्तार अंसारी की मौपर यहाँ शोक का माहुल बना हुआ है आपको बता दे आज पोस्ट मॉटम होना है मुक्तार अंसारी के शव का सुम्हे 8 बजे बांदा में और यहाँ पर डॉक्टरों की टीम पूरी तैयारी के साथ पोस्ट मॉटम यहाँ पर करेगी मुक्तार अंसारी की मौत हो गई है हमारे सयोगी लगातार विशाल रगवनशी बने हुए है बांदा से और जो हमें पल-पल की अपडेट दे रहे हैं विशाल खबर यह है कि पोस्ट मॉटम के लिए डॉक्टरों की टीम यहाँ पर पहुँचेगी जो लखनव से रवाना हो भारी सुरक्षा व्वश्ता की बीच में पोस्ट मॉटम होना है concern कि जो कुछी देर के बाद यहां पर पहुँच जाएगी और भारी सुरक्षा व्वश्ता के बीच चुकि यह जो मौत हुई है इसको लेकर परिवार वालों ने सवाल खड़े किये हैं लगातार विपक्षी से खिमा सवाल खड़ा कर रहा है ऐसे में जो नियम होता है उसका नुसार अब मरिश्ट्रियल जाच के आदेश दे दिये गए है अगले एक हफते के अंदर यह पूरी के होंगे और कुल पांच मेंबर जो हैं वह इस पूरे मेंश्ट्रियल जाच को करेंगे आपको तस्वीर लगातार दिखा रहा हूं तो यहां पर भारी प्रोष्ट्ट्चा वर जो है वह तनाथ किया गया है और लगातार यहां पर हर चीज की जह हैं मौनिट्रिंग की जा सब्सक्राइब जो है पहलु जो है चेक किया रहा है इसके साथ साथ चुकि आपको बतादें कि आसवास उमर अंसारी जो है वह यहां पर पहुंचेगा तो उसको लेकर भी पूरी तैयारी की गई है कि उसको सीधे यहां से पोस्मार्टम हो देखिए आपको मैं एक तस्वी है कितना वक्त यहां पर लग सकता है गाज़ेपूर बहुंचने में अब आपको बतादें कि इसमें रूट को क्या क्या कुछ टैग हुआ है तो यहां से पहले जो है फतेपूर जाएंगे फतेपूर से कौशामी का जो रूट है को खहिया मार्क होते हुए वो पकड़ा जा बनारस और बनारस से सीधे गाज़ीपूर के लिए जो सिक्सलेंड बनी हुई है वहां से यह रास्ता पकला जाएगा तो यह रूट फिलाल जो है अभी तैय किया गया है तो कि यह शहर के बाहर का रास्ता होगा बसकि सिफ कौशामी तक जो है थ्वासा यह कह सकते हैं कि फत गाज़ीपूर के बात की बात करें तो कौशामी का जो रूट है वो बिल्कुल आउटर है और वहां से सीधे जो है फोल लेन है वहां से सीधे जो गाड़ी है वो रवाना हो सकेगी तो इसलिए थ्वासा वक्त भी कम लगेगा हाला कि तभी यह कहा जा रहा है कि साथ से आठ करना होगा बड़ी चनौती पुलिस प्रशासन के लिए लेकिन अगर एलर्ट की बात करें विशाल अलग-अलग जिलो में जिस तरह से तस्वीर हमने देखी है पुलिस प्रशान राद भर से मुस्तैदी यहां पर लगाई हुई है तो तैनाती यहां पर पुलिस की जो नज है कानपूर है माउ है गाजी पुरह आधम गर यहां पर जो है विशेश निगानी के लिए कि मुक्तार अंसारी का यहां पर आचा का सा प्रभाव रहा है तो ऐसे में इसांभ पर लिए रिखी निगानी कि यहुए करों मेरिस फेस्बूक पोस्ट सोचल मीडिया पोस्ट यह है पैट्रोलिंग की जा रही है उसके साथ ये भी निर्देश है कि आज जब जुकि जुम्हे की नमाज होनी है तो ऐसे में जुम्हे की नमाज के वक्त विशेश निगरानी रखी जाए जुम्हे की नमाज के वक्त इस बात का ध्यान रखा जाए कि कहीं भी कोई भी भी लिखटी ना हो किसी तास कोई महौल खराब करने कोशिश ना करे नमाज की आड़ में कहीं भी लिखटा करके कुछ इस तरह की ऐसी इसी ती ना पैदा कर दे जो से जो है लाओ और खराब हो इन सब चीजों को लेकर कल ही रात में जो है डीजीपे मुख्यारे से कर दिया गया है चुकि चुनाओं के वक्त में ये सेंटर फोर्से जो है वो तरप्रदेश के अलगला जीलों में मौझूद थी तो ऐसे में उनको डिप्लॉइमेंट कर दिया गया है बहुत जदा मुश्किल नहीं पड़ी है तो लाइन ओर को लेकर जो है पूई तरह से जो जो लोग है वो मजिशियर्ट टीम में रहेंगे इसका दो डॉक्टर्स की टीम भी मौझूद रहेगी इसके साथ ही साथ इनकी जो डिपोर्ट है वो एक हफ्ते के अंदर देनी होगी बिल्कुल विशाल और जिस तरह से आब बता रहे है कि जो पोस्टम करने वाली जो टीम है डॉक्टरों के जो टीम है वो लखना उसे आ रहे है हलाकि बार-बार ये सवाल उठाया जा रहा है कि एमस के डॉक्टरों से यहां बकराना चाहिए पोस्टम इसको लेकर कोई जानकारी टीम को लेकर जी जा रही है कि बहुत एक सिस्टेमाटिक तरीके से इस्टेफ जो है कि यह जो पूरा मामला है बर बचाल सामधनी आपर बढ़ती जारी वे वशाल लगातारप पूरे मामले पर नजर बना कर रखे आगे आपके अपडेट लेते रहेंगे फिलहाल आपका बहुत बहुत रही आप शुक्रिया तमाम जानकारी पहुचाने के लिए तो गैंक्स्टर मुक्तार अंसारी की मौत से उत्तर प्रदेश में माफिया राज के एक युककान्त हो गया लेकिन 63 साल की उम्र में 63 से ज्यादा क्राइम उसके नाम पर दर्च है जिनमें से कई मामलों में उससे सजा सुनाई जा चुकी थी जब की कई केस अब भी पैंटिंग है जो शायदा पैंटिंग की ही रहेंगे मगर मुक्तार की मौत से उसके सताई लोगों ने जरूर रहत की सांस ली क्या है मुक्तार की क्राइम कुणली और कैसे हुआ उसके गुनाहों का हिसाब देखे इस रिपोर्ट में अपराग की दुनिया के अध्धाय का अंध 63 साल की उम्र 63 से ज़्यादा क्राइम मुक्तार अंसारी एक वक्त था जब इस नाम को सुनकर बड़े बड़े लोग धर धर कापते थे दहशक ऐसी कि अगर मुक्तार के नाम से कोई फोन भी कर दे तो आदमी की नींड उड़ जाती थी आतंक ऐसा की पुलिस भी उस पर हाथ डालने से पहले दस बार सोंचती थी लेकिन मुक्तार के माफिया डौन बनने की कहानी किसी फिल्म से कम नहीं है साल था 1988 जब मुक्तार ने जरायम जगत में कदम रखा मंडी परिशत की ठेकेदारी को लेकर लोकल ठेकेदार सचिदानंद राई की हत्या के मामली में मुक्तार का नाम सामने आया इसी दोरान बनारस में तुर्बवन सिंग के कौंस्टेबल भाई राजंदर सिंग की हत्या कर दी गई इसमें भी मुक्तार का ही नाम सामने आया 1990 में गाजीपुर जिले के तमाम सरकारी ठेकों पर बिरजेश सिंग गैंग ने कबजा करना शुरू कर दिया अपने काम को बनाये रखने के लिए उसका सामना मुक्तार अंसाली के गिरो से हुआ और यहीं से बिरजेश सिंग के साथ मुक्तार की दुश्मनी शुरू हो गई नाम बड़ा हुआ तो पुलिस भी एक्शन में आई और 1991 में चंदौली से मुक्तार को गरफतार कर लिया गया लेकिन आरोप है कि रास्ते में दो पुलिस वालों को गोली मार कर वो फरार हो गया इसी दोरान अबदेश राय हत्या कांड पेश आया जब वरणासी में कॉंग्रेस नेता अजराय के बड़े भाई अबदेश को पंच लोगों ने गोलियों से भून डाला इस्दाम लगा मुक्तार अंसारी पर साल 1996 जब गाजीपुर के एडिशनल S.P. रहे शंकर जैसवाल और उनकी टीम पर दिन दहाडे हमला किया गया इस मामले में भी मुक्तार का नाम सुर्खियों में आया 1996 में ही मुक्तार पहली बार विधायक बना और तभी से उसने बिरजेश सिंग की सत्ता को हिलाना शुरू कर दिया 1997 में पूरवांचल के सबसे बड़े कोईला वेपसाई रूंग्ता के अपहरन के बाद मुक्तार का नाम क्राइम की दुनिया में छा गया साल 2002 का विधान सभाचुना क्रिशननंद राय ने मुक्तार के भाई अवजाल अंसारी को हरा दिया और इसी दुरान बिरजेश सिंग ने मुक्तार अंसारी के काफले पर हमला कराया जिसमें मुक्तार के तीन लोग मारे गए और बिरजेश सिंग घायल हो गया और यही वो वक्त थाज़ मुक्तार अंसारी पूरवांचल का सबसे बड़ा माफिया डौन बनकर उग्रा फिर आया साल 2005 मौज जिले में हिंसा भलकी और आरोप लगा मुक्तार पर जिसके बाद उसने पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया इसी दोरान विधाय कृष्णनन्द राई की हत्या करवा दी गई इसका आरोप भी मुक्तार पर लगा कहानी अभी खत्म नहीं हुई थी साल 2009 में मुक्तार पर ठेकेदार मन्ना सिंग और उसके साथी राजेश राई की हत्या का आरोप लगा इतना ही नहीं 2010 में मन्ना की हत्या के एक मात्र गभा राम सिंग मौरे की भी हत्या कर दी गई इसका इलजाम भी मुक्तार गैंग पर ही लगा मुक्तार के रसूप को ऐसे समझा जा सकता है कि उसके लिए यूपी और पंजाब की सरकारे सुप्रीम कोर्ट में भिल गई थी दोनों सरकारों को सुप्रीम कोर्ट में शपत्पत्र देना पड़ा था पंजाब सरकार मुक्तार को अपनी यहां की जेल में रखना चाहती थी जबकि योगी सरकार उसे यूपी लाकर अपरादों में ट्राइल कराकर सज़ा दिलाना चाहती थी और सुप्रीम कोर्ट में जीत होई योगी सरकार की 6 अपरेल 2021 को मुक्तार यूपी लाया गया और यहीं से उसके अंत की शुरुवात हुई और उसके बाद 8 बजे से पोस्मार्टम की पूरी प्रक्रिया है वो शुरू होगी तो ऐसे में यहां पर भी पूरी तैयारी कर ली गई है इसके साथ-साथ आपको बता दें कि देखिए रूट भी बनाए गया है रूट डाइवर्जन रहेगा इसके साथ-साथ-साथ-साथ-स इन रूटों से यहां से निकलना है यहां से सीधे जो टीम है वो शफ को लेकर यहां से सीधे पहले फतेपूर जाएगी फतेपूर से कौशामबी कौशामबी से सीधे जो है प्रियागराज हन्याल रास्ते से सीधे जो है भदोई होते हुए वो बनारस से सीधे गाजीपू बस सिय तोर पर ये कह सकते हैं कि बहुत अदा शहर का रास्ता नहीं चुना जाएंगा शहर के बाहर का रास्ता चुना जाएगा चुक्कि आज जूमे की नमाज भी अदा होनी है त्माम शेलों में अलर्ट भी ऐगा तो इसलिए विशेष तोर पर जो है जो शेहर के बाहर का रास्ता उसको चुना जाएगा और उसी रास्ते से ही शव को लेकर जाये जाएगा शव के साथ उमर अंसारी को जो है साथ में जाने की दाद दी जा सकती है अब हाला कि वो यहां पर जो मेजिट्रेट होंगे वो टैग करेंगे कि उमरअंसारी को सात्री नहीं हाला कि यहां नज़र आए गए सुरक्षा को लेकर खासा ध्यान यहां पर विशाल यहां पर देखा जा रहा है पुलिस यहाँ पर एतियात यहाँ पर बरत रही है बड़ी रही है माफिय मुक्तार अंसारी से जुड़ी बड़ी जुआनकारी उस मौचल की बार शव पर जनों को नहीं सौपा जाएगा यह सबकी बड़ी खबर पुलिस सुरक्षा में गाज़ेपूर पहुचेगा मुक्तार का शव पुलिस सुरक्षा में सुकुर्दे खाकोगा मुक्तार अंसारी तो मुक्तार अंसारी का शव सीधे कबरिस्तान पहुचेगा नमाजे जनाजा पढ़ने की बार मुक्तार के शर्फ को दफन किया जाएगा खबर ये भी है कि मुक्तार के दोनों भाई बांदा नहीं आएंगे हला कि उनके बेटे की यहां पर वहुचने की खबर मिल रही है क्योंकि कुछी देर बाद सुभे आट बजे का जो वक्त यहां पर बताया जो आ रहा है जब पूरी डॉक्टरों की टीम यहां पर टैनात रहेगी और पोस्ट वाटरम यहां पर वक्तार अंसारी का होगा हमारे सेयों की लगातार विशाल बने हुए विशाल जिस तरह से चोकी प्रक्रिया जो होती है पोस्ट वाटरम पहले होता है उसके बाद शव को पर जनों को सौपा जाता है लेकिन इस मामले में ऐसा होता हुआ नहीं दिख रहा देखे आज इसलिए भी ने दिख रहा है क्योंकि जो परिवार के जो सदस हैं उनमें अवजाल अंतारी यहां पर नहीं प्रकट करने वालों की भीड़ है वो यहां पर फिर से परिखटा होना शुरू हो गई है और जो प्रशासनी खमला है उसने अपने जो सुरक्षा है जो चोकसी है वो और भी बढ़ा दी है आप देखे सामने आपको यहां पर भीड़ दिखाए देगी भीड़ों की नारे कर जो पुलिस कर्मी है वो दिखाए देंगे पीसी के जवानों की यहां पर जानाती है और यह पीसी के जवान लोगों से अपील कर रहे हैं कि आप थोड़ा सब पीछे हट जाईए वहां तक ना जाईए और इसके साथ एक और अपडेट आपको बता दो पहले कि आज जो यहां पर मन में यह कहीं ना कहीं है कि जो उनका मसीहा है आज उनके बीच नहीं है और जो यह सूचना उन्हें प्राप्त हुए तो शूख प्रकट करने के लिए लोग यहां पर पाटक के बाहर मौजूद हैं और यहां पर पहुंचे हुए हैं और इस वहीं को कंट्रोल करन है उसको पर जब मिली तो एक पिनिट के लिए सचा गया और अभी तक के सनाटा पसरा हुआ है लोग शोप में डोबे हुए है और अपना शोप टकट करने के लिए वो यहां पहटक पर पहुचे हुआ है भीड़ा आपके सामने आप देखें यहां पर और एक तस्वीर यह भी न होने दे लेकिन चुके कहा जाता है इस चेतर के भाईजान कहा जाते हैं और उनकी मौत की खबर हैं लोग यहां पर उनकी मौत पर सांटोना प्रकट करने के लिए यहां पर पहुचे हुए हैं यह घर के तस्वीर हम आपको दिखा हमें लोग भी मौजूद है और पुछासनी कमला इस भीन को मेंटेन करने का पूरा प्रयास करता और पूरे मुहमदाबाश शेत्र में इस तरह के आपको इंतिजाम दिखाई देंगे सुरक्षा के पॉइंट यहां पर बनाए गए हैं और हर एक पॉइंट पर कड़ी नहीं हो सकती है इस तरीके से इस च्छेत्र में मुक्तार अंसारी को किस रूप में देखा जाता था भाई जान मसीहां हम लोगों के लिए यहां के लिए तो मसीहाई थे आज इस चेत्र के दुकानों को बंद रखने का निए लिया गया है इस तरफ से यह सूचना मिली इस पूरे शेत्र में कहा जा रहा है एकदम पूरी तरफ से मातम चाया हुआ है आप भी लोग यहां पर आए हैं परिवार को सांतुना देने के लिए तो इस पूरे गटना के बाद आज इस चेत्र में अप लोग अपना शोक प्रकट करेंगे कैसे अब दुकान के कोई नहीं लिया गया है लेकिन यह हमारे भाई भी थे हैं चाचा भी है दादा भी है एक तरीके से कहा जाए कि हम लोग के रहनमात हैं इंको देखते हुए हम लोग अपनी दुकाने अपने मन से बंकिया जाएगा पूर निर्दे नहीं है अपनी इच्छा है देखे आप भी पडोस में ही रहते हैं या दूर गाउं से नाइफ फूरोस में पडोस में यह सूचना आपको कितना दुखी करने वाली कितना दुख देने वाली आई मसिहा की मौत की ख़बर जब सामने आई हां जो हड डाल करके माट देने लोग जो हर डाल करके माटव working आप यहां पर जो लोग हैं जो समर्थ तक हैं वो इस मुक्तार अंसार की मौत की बार देखे हैं अलर्ड जुआरी कर दिया गया है बड़ी खबर गाजिपूर समयत का इस जिलों में धारा 144 लागू कर दी गई है जुमे की नमाज को देखते हुए अलर्ड जुआरी किया गय पुलिस बल मौके पर मौझूद है यहां पर किस तरह से पूरी टीम को डिपलॉय किया गया है और ऐसे में किसी भी तरह की अनुहनी ना हो हालाज को कंट्रोल में रखने की कोशिश पूरी तरह से प्रिशासन की नज़र आ रही है पुलिस जो है मुस्तैद है यहां पर सयारी यहां पर पुलिस प्रिशासन की नज़र आ रही है तो कुछ ही देर बाद पोस्ट मौटम होगा और उसके बाद पोस्ट मौटम के बाद जो है मुक्तार अंसारी के श्रप को सीधे कबरिस्तान ले जाए जाएगा उनके परिजन को नहीं सौपा जाएगा फिलहाल ये तमाम जगहों पर जो है इस बात को लेकर जो है कोशिश की जा रही है कि कहीं भी कहीं कोई चूक ना हो और यहां पर बांदा में भी मैं आपको तस्वीरे दिखायता हूँ यहां पर भी हैवी डिप्लॉमेंट जो है वो देखने को मिला है तब से पहले मैं आपको तस्वीर पर पहुंच चुकी है कोशिश करेंगे कि आपको तस्वीरे भी दिखाए लेकिन यहीं पर ही पुरा जो पोस्माटम होना है लेकिन उससे पहले पंचनामा होना है और पंचनामा जो है वह पांच लोग जो है वह मौझूद रहेंगे इसके साथ-साथ-स पुलिस जो है वह पहले ही मनें बताया कि आड़ बजे के आसपाँ जो यह कहा जा रहा है कि जो पंचनामा है वह शुरू हो जाएगा उसके बाद करीब सवा 9 बजे-साथ-साथ-साथ-साथ-स पोई लापरवाही नहों इसको लेकर भी पुरी तरह से त्यारी कर लिए गई एक पुरा इस पु भारी पुलिस बल तलाज के किया जा रहा है जो फोर्से से उनको तनाद किया जा रहा है तकि किसी भी तरह से कोई भी गरबड़ी नहों यह तस्वीरे आप देख सकते हैं सूपर एस्क्लूजिव तस्वीरे हैं इस वक्त तवाम जो जवान है वो आपको यहां पर तनाद ज जा रहा है कि यहां पर बहरी पुलिस बल जो है उसको तैनाद कर दिया गया है तो यह पूरे उस्तर प्रदेश में धारा vist दो 596 लाग है लेकिन बांदा में विशेश तोर पर आकि पुजिव ते बाद यह कहा जा रहा है रखे बांदा में जिस वक्त देखे यहां पर जो पोस्ट मॉटम होना है पूरी तैयारी यहां पर हो चुकी है डॉक्टर की टीम यहां पर होचने वाली है तो वहीं मुक्तार अंसारी की बेटे उमर अंसारी देरात बांदा स्वताल पहुंचे थे इस दौरान उन्होंने अब इसमें भी भाईया कुछ कहना और छुपा रहिया है जो व्यक्ति अपनी मुठी नाबत करताता हो जो व्यक्ति इतना कमजोर हो कि उसको खुद ही जेल प्रशासन लेकर आईसीव आता हो और खुद ही 12 गंटे बाद 14 गंटे बाद उसको फीट बताकर फीट ठोकर की जा दिया जाता हो दो दिन उन्होंने अपनी रात कैसे बिताई होगी यह मैं सोच सकता हूँ जब आज साढ़े तीन बजे मुझे टेलिफून पर उन्होंने कहा है कि मैं इस हालत में भी नहीं हूँ कि मजी जेल के वीसी रूम तक जा सकूँ बैरिक से निपर हो तो आप आप सो कर्शा हुई थी कल इस मुक्तार की मौत की खबर आने की बाद कर्शानन राइक के बेटे पियुष ने जीनु से खास बात्शीत की सुनिये उन्होंने क्या कहा मिला है कि ऐसे अपरादी जो समाज के लिए एक गंदे क्विडे की तरह है उनका जितना सफाया हो सके जो सफाया होना चाहिए और मैं इसलिए इसे पूर में भी मैं नया पालिका सभी कई बाद शुक्र गुजार हूं कि उन्होंने ऐसे अपरादी को दो-दो बाल आज इव को या बाबा बुरकनाच का अधरबार कहूं वहां से ऐसला आया है और मैं बहुत खुश हूँ आज के जिनके तो प्यूश राय को आप सुन रहे थे और उन्होंने इस पूरे मामने को लेकर कुशी जाहर थे मुक्तार की मौत की बाद एक के पुलिस जो है अलर्ट मोट पर नजर आ रही है सोशल मीडिया पर भी खासी नजर रखी जा रही है क्योंकि यूपी पुलिस का सकती यहाँ पर निर्देश जामर आ गया है और ऐसे में मुक्तार की मौत की बाद पुलिस जो है अलर्ट में है तो जमीनी यहाँ पर जो है एक्शन देखा जा रहा है विशाल रकुवेंट्शी लगातर हमारे सथ बने हुए विशाल अलग अलग गिलाकों की तस्वीर तो हमने देख ली कि किस तरह से पुलिस ने मुस्तैदी यहाँ पर बना कर रखी हुई है तैनात है पुरी तरह से प पुरी तरह से कवर्ड किया जा रहा है अभी तक जो है इसे एरिया को कवर्ड नहीं किया गया था लेकिन अब इस एरिया को पुरी तरह से कवर्ड किया रहा है और आप तस्वीर दे सकते हैं कि यहाँ पर भारी पुलिस बल जो है उसको तनात कर दिया गया है और पकाइदा यहां पर अब इस पूरे एरिया को कवर करके अब शाथ वुज़े से यह कहा जा रहा है कि उमर अमसारी जो है साह साहे साहस के आपधा यहां बशेंगा ऐसे में 8 व्यजे से पुरी कारवाई शुरू होगी तो इससे पहले यहां पर बारी पूल को जो है तनाद किया गया है, SSB को भी तनाद किया गया है, लोकल पूलिस को भी तनाद किया गया है, इसके साथ उस्तर प्रदेश में तमाम जगहों पर, सोशल मीडिया पर बहुत ज़्या पही नज़र रखी जा रही है, किसी भी तरह से कोई अगर गलत पोश्ट करने के भी निर्देश जारी कर दिये गए हैं तो यह पूरा अपडेट अभी तक का है कि चुकि अब दिखिए साथ बज़े के आसपात उमर अंसारी यहां पहुंच जाएगा आड़ बे से पंचनामा और पोस्माटम की जो करवाई है वो शुरू हो जाएगी और यह माना जा और बकाइबा विडियोग्राफी यहां पर की जाएगी और खबर यह भी आ रही है कि मुक्तर अंसारी के जो बेटे हैं उमर अंसारी वो भी यहां पर पहुचेंगे अला कि उनके जो दो बहाई हैं वो यहां पर नहीं पहुचेंगे और इसकी बाद पोस्ट-वाटम की जो मातम पसरा हुआ है और लोग जो है शोक व्यक्त कर रहे हैं कुछ लोग जो है मुकतार अंसारी को अपना भाई मानते थे अपना मसीहा मानते थे और ऐसे में वो लोग जो है वहाँ पर शांती से खड़े हुए हैं काई दुकाने वहाँ पर जो है लोगों ने अपनी बंद कर तो दोनों जगों की तस्वीर हमने आपने दिखाने की कोशिश की पूरे उत्तर प्रदेश की बात करें तो अलग अलग जिलों के तस्वीर हमने देखी हमने काजगंची तस्वीर देखी हमने गाजीबूर की तस्वीर देखी बांदा में भी हमने देखा कि किस तरह से पूरी विशाल रगोर्शी बने हुए हैं विशाल जिस तरह से आप ये बता रहे हैं कि पहले पोस्ट मॉटम होगा लगभग दो से तीन घंडे का वक्त लगेगा उनके बेटे वहाँ पर पहुंचेंगे और उसकी बात सीधे जो शव है उसे लिजाए जाएगा कब्रिस्तान यानि परिवार को शव नहीं सौपा जाएगा ने देखे बिकुल परिवार को शव नहीं सौपा जाएगा और चुकि यहां से सीधे जो है शव को ले जाके कब्रिस्तान में सुप्रुदेखा किया जाएगा उमर अंसारी साथ में मुलंस में जाएंगे इस बारे में अभी तक फि पश्ट है कि अभी तक परिवार को कोई भी शब्स अपने की बात नहीं कहीं गई है यह का गया है कि लॉइन आउडर को लेकर जो है कोई मुश्किले हो सकती है इसलिए चीद है जो है शब्स को कभिस्तान ले जाए जाएगा जहां पर जो है उनकी परिवार वालों की मौदू भारी यहां पर पोड्स का बेर लिछान लगातार बने रही है। मुक्तार अंसारी की अचानक मौत पर पर परिवार का जो आरोप यहां पर लगा है कि कुछ दिन पहले ही मुक्तार ने जहर देने की शुकायत की थी और फिर कल परिवार ने इस बात को दोराया कि उन्हें जहर दिया गया और इसकी जाच होनी चाहिए। सुनिए उमर अंसारी ने फोन पर जीनियू से क्या कहा आप 26 तारी को भी आये थे मेडिकल कॉलेज में जब मुख्तार अंसारी को यहां लेकर आये थे जेल कर भी आया था मैं और मुझे एकने भी नहीं दिया गया था अफ़ाल अफ़ाल अंसारी जो सामसाथ है उनको मिला आये गया था उस वक्ति उन्होंने यह भी बात कही थी अव्दाल वाबास से कि मुझे जहर दिया गया था मुर्शित हो गया था विडियोग्राफिय यहां पर की जाएगी सुभह आठ बज़े के बाद मुक्तार अंसारी का पोस्ट मौटम जो है शुरू होगा हमने तस्वीरे भी देखी मौके से किस तरह से जो है पूरी जो फोर्स यहां पर तैनात यापर की गई है क्योंकि सुरक्षा बनाय रखना एक बड़ी चनौती पोस्ट मौटम करेगी और इस पूरी प्रक्रिया के दौरान जो है विडियोग्राफिक की जाएगी लखना उसे बुलाएगा है विशेशक ये डॉक्टर कल आपको बता दे कार्डेक अरेस्ट की वजह से माफिया मुक्तार अंसारी की मौत हो गई थी कल जब उसकी तवियत बिगडी जेल में उसकी बात सीधे उसे अस्पतार ले जाए गया जहां डॉक्टरों की टीम तैनात यहां पर पुलिस प्रशासंत की नज़र आ रही है अब जो है पोस्ट मौटन जब होगा उसके बाद इंतजार किया जा रहा है कि पोस्ट मौटन के बाद माफिया मुक्तार अंसारी की शक को सीधे ले जाये जाएगा कालीबाद का ब्रिस्तान जहां पर उसे सुपुर्दो खाक किया जाएगा परिवाद गाजिपूर में मौचूद है गाजिपूर की तस्वीर में हमने देखी कि घर के बाहर किस तरह का माहौल इस वक्त बना हुआ है मातन पसरा हुआ है लगातार सवाल ये भी उट रहे हैं मौत को लेकर जाच की बात कही जा रही है जो दो भाई मौत के मौत के साथ ही परवांचल में बाहुबल का खात्मा हो गया मौत को अलग-अलग मामलों में दो बार उम्र कैद हुई थी और वो 2005 से सजा काट रहा था सबसे पहले 1988 में ठेकिदारी को लेकर ठेकिदार सचिदानंद राय की हत्या मामले में मौत का नाम सामने आया 1991 में अवधेश राय हत्याकान में भी मुकतार अंसारी का नाम आया इतना ही नहीं 1996 में गाजीपूर के एडिशनल एसपी रहे शंकर जैसवाल और उनकी टीम पर दिन दिहाडे हमले का आरोप लगा मुकतार अंसारी पर 1997 में कोईला का रोबारी नंद किशोर रुंग्टा के अपहरण में शामिल होने का केस दर्श किया गया था और साल 2005 में मौहिंसा मामले का आरोप भी मुकतार पर लगा था जिसके बाद उसने पुलीस के सामने सरेंडर कर दिया साल 2009 में मुकतार पर ठेकेदार मन्ना सिंग और उसके साथी राजे स्राय की हत्या का भी आरोप लगा इतना ही नहीं 2010 में मन्ना की हत्या के एक मात्र गवा राम सिंग मोर्या की भी हत्या कर दी गए इसका औरोब भी मुक्तार गैंक पर ही लगा मुक्तार अंसारी पर हत्या, हत्या के प्रयास, धमगी, धोका धड़ी समेत कई आपरादिक मामलों में करीब 65 केस दर्स थे तो माफिया मुक्तार अंसारी की पूरी क्राइम कुंडली आपने जान ली और आपको बता दें सुपुर्दे खाक होगा माफिया मुक्तार अंसारी और ये बड़ी खबर आ रही है पहले पोस्ट वाटम किया जाएगा माफ्तिय मोकार अंसारी से जुड़ी ये बड़ी अपडेट हम आपको अता रहे हैं पोस्ट वाटम के बाद शव सौपा नहीं जाएगा परिवार को तो पुलिस वाटम के बाद शव को बांदा से गाज़िपूर ले जाना एक लंबा रास्ता यहां पर टैय करना होगा पोस्ट वाटम के बाद देखें शव को परिवार को नहीं सौपा जाएगा सीधे कबरिस्तान ले जाएगा पुलिस उरक्षा के बीच में उन्हें बतादे शव को गाज़िपूर ले जाएगा तो एक यह जगह जो मुखतार अंसारी के पिता के कबरगाह के बगल में है और अगर अगर बात करें तो जो दूसरी जगह है वो इस इस रो में आपको आगे दिखाई देगी इस क्रम में आपको आगे दिखाई देगी यानि पेड के बगल का जो शेतर आपको दिखाई दे रहा है वो आपको वहां पर जो सामने ये शेतर दिखाई दे रहा है वो जगह होगी हाला कि अभी इस पर पूरा निड़ा नहीं लिया जा सका है कुल चार से छे घंटे कबर खोदने में लगेंगे, और दो घंटे इसकी साब सफाई में लगेंगे, साब सफाई इसकबरगा के शुरू हो चुकी है, जो सफाई करने वाले लोग है, वो सफाई के झाड़ू लगना शुरू हो का है यानि अब सु पूर्देखाक की त्यारिया शुरू हो चुकी है आप सुचना जब से ये सुचना आज सुबह कल शाम को जो सूचना मिली तब के बाद से जो इस ठानी ये लोग है, आपका मन क्या कह रहा है, इस पूरे परिवार की कब्रगा के देख रेक करने वाले आब जिए हम लोग का जो आत्मा है रो रहा है और उपर वाला है इसका जरूर फैसला करेगा यहां के पूरी आवाम रो रही है मुक्तार अंसारी जैसा इन्सान धूंडने पर भी नहीं मिलेगा यह गरीबों के मसिया ही नहीं हर कौम के मसिय है अल्ला इनको जन्नत दे यह आपको जो कबरगा दिखाई देगी यह मुक्तार अंसारी के पिता की कबरगा और अगर बात करें तो इनके बगल में संभावना जताई जा रही है कि बगल में इनके कबरगा यहां पर बनाई जा सकती है यहां पर जो सुपर देखा कर वो किय जा सकता है लेकिन अभी तक इस पूरे मामले में कोई इस पस्थ पूरी तरह से नहीं हो सका है कि कहां पर उनकी कब्र खोदी जाएगी और कहां पर सुपुर्दे खाक किया जाएगा लेकि दो पॉइंट और गागर बात करें तो अफजाल अनसारी के निर्णाई के बाद ये सपस्थ होगा दो पॉइंट यहां पर निर्धारित किये जा चुके हैं शाप सफाई यहां पर शुरू किया चुकि है और कुल 6 घंटे का वक्त लगेगा क्योंकि केमरामन वावुलाल के साथ नितिश कुमार पांडे, जी मीडिया, मुहमदाबाज, गाज़ेपूर. सुपूर्देखा किया जाएगा, बता दे आपको बड़ी खबर ये भी आ रही है कि पोस्ट मॉट्रम आज होना है, पोस्ट मॉट्रम के बाद शरफ को परिजनों को नहीं सौपा जाएगा, क्योंकि सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए, जिस तरह से पुलिस, पोर्स, पू नमाज का दिन है और ऐसे में जुम्हे के नमाज को देखते हुए, यहाँ पर भारी सुरक्षा विवस्था यहाँ पर की गई है, बीती रात से जबसे इस खबर ये खबर आई, जैसे ही कि जेल के अंदर माफिया मुकतार अंसारी की तब्यत खराब हुई, उसे पेट अकसी यहाँ पर बढ़ती जा रही है, बता दें आपको सुभे आठ बचे का वक्त यहाँ पर बताया जा रहा है, जब मर्चुरी की बाहर जस्तर से हमारे सयोगी भी मौचूद है, वो हमें तस्वीरे दिखा रहे थे कि पूरी पोर्स यहाँ पर डिप्लॉई की गई है, औ पूरे पोस्मॉटम की जो प्रोसेस होती है, पूरी प्रक्रिया होती है, और उसके बाद माफिया मुक्तार अंसारी के शब को गाजिपूर ले जाए जाएगा, एक लंबा रासना यहाँ पर टायक करना होगा, कई घंटे का वक्त यहाँ पर लग सकता है, और ऐसे में, जो ह हालात को कंट्रोल में रखना, हालात सामाने रखना, लॉयन ओर्डर मेंटेन रखना, एक बड़ी चुनौती पुलिस प्रशासन के लिए, और दोपहर बाद का वक्त यहाँ पर माना जा रहा है, जब माफिया मुक्तार अंसारी को सुपूर देखा किया जाएगा, उन्हें देरात काडिया का रेस्ट से निधन हो लिया, बांदा जेल में बंद मुक्तार की तबियत खराब होने के बाद, उसे दुरगावती मेडिकल कॉलेज में भरती कराया गया था, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत वे, यूपे के पूरवांचल में नब्बे के दशक में वो और मकनू सिंग उस समय हरी शंकर तिवारी का राई ठाइंग था, और उसी दौरान कोट परिसर में एक गोली कांड होता है, जिसमें एक नाम सबसे उभर कराता है, और वो था मुक्तार अंसारी का, जिसके बाद मुक्तार अंसारी क्राइम के दुनिया में बढ़ने लगा, और वारानसी, जौनपुर, गाजीपुर, मौू और बलिया में उभरते हुए बाहु बली मुक्तार अंसारी का दब दबा बढ़ने लगा, और बढ़ते बढ़ते सत्ता के गलियारों तक पहुच गया, और अपने बाहु बल के दम पर मुक्तार ने खुद को और अपने भा मुक्तार को सुपुर्दे खा किया जाएगा, दुकानदारों ने पैसला किया है कि वो आज अपनी दुकाने नहीं खोलेंगे, मुक्तार अंसारी की मौत पर यहां शोक का माहुल बना हुआ है, और खबर यह आ रही है कि मुहम्दाबाद फाटक पर तमाम जो दुकाने प्रचूद है, वो आज बंद रहेंगे, मातम पसरा हुआ है, और जो लोग उन्हें अपना मसीहा मानते थे, अपना भाई मानते थे, उनमें शोक के लहर है, तो मुक्तार को सुपुर्दे खा किया जाना है, यहां पर दुकानदारों ने साफ तोर पर कह दिया है, पैसला य यहां पर डॉक्टरों की टीम जो है, पूरी तैयारी के साथ, Post Waterm यहां पर करेगी, हालकि परिवार की तरफ से जाच की बात कही जा रही है, बार बार यह कहा जा रहे है कि उनकी खाने में जहर दिया जा रहा था, यहां तक की मुक्तार अंसारी की तरफ से भी यही बात कही गई थी अलकि अब जो है ये जो बात यहाँ पर कही जा रही है कि कार्डिक अरेस्ट की वजह से मुक्तार अंसारी की मौत हो गई है हमारे सयोगी लगातार विशाल रगवनशी बने हुए हैं बांदा से और जो हमें पल-पल की अपडेट दे रहे हैं विशाल खबर ये है कि पोस्ट मौटम के लिए डॉक्टर की टीम यहां पर पहुंचेगी जो लक्नव से रवाना हो चुकी है भारी सुरक्षा ववस्था की बीच में पोस्ट मौटम होना है देखे बिकुल डॉक्टरस की जो टीम है बस कुछी देर के बाद यहां पर पहुंच जाएगी और भार की टीम भी मौजूद रहेगी कुल पांच लोग की टीम रहेगी जो इस पूरे मजिट्रियल प्रकण की मजिट्रियल जाज करेगी चुकि यह जो मौत हुई है इसको लेकर परिवार वालों ने सवाल खड़े की हैं लगातार विपक्षी से खिमा सवाल कर रहा है ऐसे में ज पूरे मेंश्चार के होंगे और फिल पांच मेंबर जो है वह इस पूरे मैस्ट्रियल जाज को करेंगे आपको में तस्वीर लगातार दिखा रहा हूं तो तश्वीर देखाते हैं कि यहां पर भादी प्रुर्षक्चा बार्ड जो है वो तनात्त किया गया है और लगातार यहां पर हर चीज की जो है मॉइट्रिंग की जा रही एक एक जो है पहलू जो है चेक किया जा रहा है इसके साथ साथ चुकि आपको बता दें कि साड़े साथ बजे के आस्वास उमर अंसारी जो है वो यहां पर पहुंचेगा तो उसको लेकर भी पूरी तैयारी की गई है कि पहुंचेगा तो आपको बात करें क्योंकि पोस्त्माटम जो दो से तीन घंटे का वक्त यहां पर लगी को उसके बाद जिस रूट का इस्तेमाल यहां पर होगा वो कौन सा रूट हो सकता है कितना वक्त यहां पर लग सकता है गाज़ेपूर बहुंचने में करीब 420 किलोमेटर का जो प्रूट है यहां से बांदा से गाजीपूर तक का पुरा रूट है यह चारसआब बाइपास होते हुए वहार बदोही बदोही से सीधे बनारस और बनारस से सीधे गाजीपूर के लिए जो सिक्स लेन बनी हुई है वहां से ये रास्ता पकला जाएगा तो ये रूट फिलाल अभी तैय किया गया है तो कि ये शहर के बाहर का रास्ता होगा बसे सिफ कौशामबी तक जो है थ्वासा ये कह सकते हैं कि 7-8 गंटे का वक्त लग सकता है चुकि जो औसतन दूरी है 420 किलोमिटर की ये बताई जा रहे है तो ऐसे में 7-8 गंटे का वक्त लगेगा तो अगर 12 बजे के आसपास भी जो है डेड बॉडी यहां से जो है इसको भीजी आती है तो ये कह सकते हैं कि 7 बजे तक का समय की है पुलिस प्रशान राध भर से मुस्तैदी यहां पर लगाई हुई है तो तैनाती यहां पर पुलिस की जो नज़र आ रही है एलज कहां कहां पर नज़र आ रहे क्योंकि कई जगों पर 246 लागू की गई है अज्शे के बेकुल उत्त्रपदेश में कई जिलों को लेकर विशेष तत्रफ का बंढ़ने के निदेश दियेगें, कान पूर है, मओ है, बलिया है, गाजी पूर है, आदम गड़ है यहां पर विशेश निगरानी करने के लिए कहा गया है कि मुक्तार अंसारी का यहां पर आचा कासा प्रभाव रहा है तो ऐसे में इस बात को लेकर विशेश निगरानी की जाए कहीं ऐसा ना हो कि उनके समर्थ तक वो हिंद तक हो जाए इस तरह की चीजे हो सकती हैं, इसके साथ फेस्बूक पोश्ट, सोशल मीडिया पोश्ट, ये तमाम ऐसी पोश्ट हैं, इन पर भी विशेश ध्यान रखने के लिए का गया है, सोशल पोश्ट पर सभी की पुलिस की निगाएं जो हैं बनी हुई हैं, इसके साथ ही जो इखटी ना हो, किसी तरह से कोई महौल खराब करने कोशिश ना करे, नमाज की आल में कहीं भी लिखटा करके, कुछ इस तरह की ऐसी इसी ती ना पैदा कर दे, जो से जो है लावर इन ओर खराब हो, इन सब चीजों को लेकर कल ही रात में जो है, डीजी पे मुख्यारे से न कर दिया गया है, चुकि चुनाओं के वक्त में ये सेंटर फोर्से जो है वो तरप्रदेश के अलगला जीलों में मौझूद थी, तो ऐसे में उनको डिप्लॉयमेंट कर दिया गया है, बहुत जदा मुश्किल नहीं पड़ी है, तो लाइन ओर को लेकर जो है पूई तरह से मौझूद रहेगी, इसके साथ ही साथ इनकी जो डिपोर्ट है, वो एक हथे के अंदर देनी होगी, बिल्कुल विशाल और जिस तरह से आब बता रहे हैं कि जो पोस्ट मॉटम करने वाली जो टीम है, डॉक्टरों के जो टीम है, वो लखनाओं से आ रही है, हलाकि बार बा बांदा पहुंच चुकी है लखनुक्स की डॉक्रेक्स की टीम और वो सीधे यहाँ पर जब पोस्ट माटम होगा, तब वो सीधे जो है मर्चरी हाउस में जाएगी, और फिलाल बहुत जो है इस बात के ध्यान रखा जा रहा है, किसी भी तरह से कोई भी जो है चीजे आइड ना हो, इसके साथ इस बात का भी कोशिश किया जा रहा है कि बहुत सिस्टेमाटिक तरीके से स्टेफ वाई स्टेफ जो है वो सब चीजे की जाते हो कि यह जो पूरा मामला है, यह बड़ा हाई प्रफाइल मामला है और इसलिए पुलिस हो, चाई जील प्रशाशन हो चाई जीला प्रशाशन हो, हर कोई जो है, हर चीज फूंक फूंक के कदम रख रहा है क्योंकि सब को पता है कि इस पर सबकी निगाहें बनी हुई है, लगातार बिपक्षी खेमाइक का फियाती, माईले लेले कोशिश कर रहा है, विशाल लगातार इस पूरे मामने पर नज पर दरच है, जिन में से कई मामलों में उससे सजा सुनाई जा चुकी थी, जब कि कई केस अब भी पैंटिंग है, जो शायद अपैंटिंग की ही रहेंगे, मगर मुक्तार की मौत से उसके सताई लोगों ने जरूर रहत कि सांस ली, क्या है मुक्तार की क्राइम कुंडली और कैसे हुआ उसके गुनाहों का हिसाब, देखे इस रिपोर्ट में अथर कापते थे, देहशत ऐसी कि अगर मुक्तार के नाम से कोई फोन भी कर दे, तो आदमी की नींड उड़ जाती थी, आतंक ऐसा की पुलिस भी उस पर हाथ डालने से पहले दस बार सोंचती थी, लेकिन मुक्तार के माफिया डौन बनने की कहानी किसी फिल्म से कम नहीं है साल था 1988 जब मुक्तार ने जरायम जगत में कदम रखा, मंडी परिशत की ठेकेदारी को लेकर लोकल ठेकेदार सचिदानंद राई की हत्या के मामली में मुक्तार का नाम सामने आया, इसी दोरान बनारस में तुर्बवन सिंग के कॉंस्टेबल भाई राजंदर सिंग की हत् सामना मुक्तार अंसारी के गिरो से हुआ और यहीं से बरजेश सिंग के साथ मुक्तार की दुश्मन ही शुरू हो गई, नाम बड़ा हुआ तो पुलिस भी एक्शन में आई और 1991 में चंदौली से मुक्तार को गरफतार कर लिया गया, लेकर आरोप है कि रास्ते में दो पु लोगों ने गोलियों से भून डाला, इजाम लगा मुक्तार अंसारी पर, साल 1996 जब गाजीपुर के एडिशनल S.P. रहे शंकर जैसवाल और उनकी टीम पर दिन दहाडे हमला किया गया, इस मामले में भी मुक्तार का नाम सुर्खियों में आया, 1996 में ही मुक्तार पहली बार विधायक बना और तभी से उसने बिर्जेश सिंग की सत्ता को हिलाना शुरू कर दिया, 1997 में पूरवांचल के सबसे बड़े कोईला वेपसाई, रूंग्ता के अपहरन के बाद मुक्तार का नाम क्राइम की दुनिया में च्छा गया, साल 2002 का विधान सभा चुना, क्रिशनन राई ने मुक्तार के भाई अवजाल अंसारी को हरा दिया, और इसी दुरान बिर्जेश सिंग ने मुक्तार अंसारी के काफले पर हमला कराया, जिसमें मुक्तार के तीन लोग मारे गए और बिर्जेश सिंग घायल हो गया, और यही वो वक्त थाजा मुक्तार अंसारी पू इसका आरोब भी मुक्तार पर लगा, कहानिय भी खत्म नहीं हुई थी, साल 2009 में मुक्तार पर ठेकेदार मन्ना सिंग और उसके साथी राजेश राई की हत्या का आरोब लगा, इतना ही नहीं 2010 में मन्ना की हत्या के एक मात्र गभा, राम सिंग मौरे की भी हत्या कर दी गई, इ उनों सरकारों को सुप्रीम कोर्ट में शपत्पत्र देना पड़ा था। पंजाब सरकार मुक्तार को अपनी यहां की जेल में रखना चाहती थी। जबकि योगी सरकार उसे यूपी लाकर अपरादों में ट्राइल कराकर सज़ा दिलाना चाहती थी। और सुप्रीम कोर्ट मे जीत होई योगी सरकार की 6 अपरेल 2021 को मुक्तार यूपी लाया गया और यहीं से उसके अंत की शुरुवात होई साथ बजे के आसपात उमर अंसारी को यहाँ पर पहुंचना है और उसके बाद आठ बजे से पोस्माटम की पूरी प्रक्रिया है वो शुरू होगी तो ऐसे में यहाँ पर भी पूरी तैयारी कर ली गई है इसके साथ-साथ आपको बता दें कि देखिए रूट भी बनाए गय बनारस से सीधे गाजी पूर बस सीधे तोर पर यह कह सकते हैं कि बहुत अदा शेहर का रास्ता नहीं चुना जाएगा शेहर के बाहर का रास्ता चुना जाएगा चुकि आज जूमे की नमाज भी अदा होनी है ऐसे में तमाम शेयरों में अलर्ट भी हैगा तो इसलिए पूर कर पुलिस रखते हुए नजर आएगे सुरक्षा को लेकर खासा ध्यान यहाँ पर विशाल यहाँ पर देखा जा रहा है पूलिस यहाँ पर जो है एह थियात यहाँ बरत रही है बनी रही है माफिय मुक्तार अंसारी से जुड़ी बड़ी जवानकारी उस मौटम की बात शब पर जनों को नहीं सौपा जाएगा ये इस वक्त की बड़ी खबर पुलिस सुरक्षा में गाज़ेपूर पहुचेगा मुक्तार का शब पुलिस उरक्षा में सुकुर्दे खाकोगा मुक्तार अंसारी तो मुक्तार अंसारी का शव सीधे कबरिस्तान पहुंचेगा नमाजे जनाजा पढ़ने की बार मुक्तार के शव को दफन किया जाएगा खबर ये भी है कि मुक्तार के दोडों भाई बांदा नहीं आएंगे हला कि उनके बेटे की यहाँ पर वहुचने की खबर मिल रही है क्योंकि कुछी देर बाद सुभे आट बजे का जो वक्त यहाँ पर बताया जो आ रहा है जब पूरी डॉक्टरों के टीम यहाँ पर टैनात रहेगी और पोस्ट वाटरम यहाँ पर वक्तार अंसारी का होगा हमारे सेयों की लगातार विशाल बने हुए विशाल जिस तरह से चोकी प्रक्रिया जो होती है पोस्ट वाटरम पहले होता है उसकी बाद शव को परजनों को सौपा जाता है लेकिन इस मामले में ऐसा होता हुआ नहीं दिख रहा इसलिए भी ने दिख रहा है क्योंकि जो परिवार के सदस हैं उनमें अवजाल अंतारी यहाँ पर नहीं प्रकट करने वालों की भीड़ है वो यहाँ पर फिर से एक पारी खटा होना शुरू हो गई है और जो प्रशासनी खमला है उसने अपने जो सुरक्षा है जो चोकसी है वो और भी बढ़ा दी है आप देखे सामने आपको यहाँ पर भीड़ दिखाए देगी भीड़ों की नारे करते हुए जो पुलूस कर्मी है वो दिखाए देंगे पियसी के जवानों के यहाँ पर जैनाती है और यह पियसी के जवान लोगों से अपील कर रहे हैं कि आप थोड़ा सब पीछे हट जा जाई है और उसके साथ यह कौर अपडेट आपको बता दो के आज ही जो ने इस पूरी सूचना के बाद इस चेटर की दुकानों को बंद रखने का नियरा लिया गया है तो यह आपको तस्वीरे दिखा रहा हूँ और देखे जिस तरह से हैं पर पहूंची है लोगों को यह सुचना है इस तरस wallpaper के लोग टरं जो इ स्थानी शेतर के के लोग वो सतभ्द है वोस्तब्ध जो सूचना है उसको पर जब मिली तो एक पिनिट के लिए सन्याटा सचा गया और अभी तक के सन्याटा पसरा हुआ है लोग शोप में डोबे हुए हैं और अपना शोप टकट करने के लिए वो यहां फाटक पर पहुंचे हुए हैं भीणा आपके सामने आप देखें यहां प कोई भी ऐसी जब बस्ताव पर नहुने दे लेकिन चुकि कहा जाता है इस शेतर के भाईजान कहे जाते हैं और उनकी मौत की खबर है लोग यहां पर उनकी मौत पर सांतोना प्रकट करने के लिए यहां पर पहुंचे हुए हैं यह घर के तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं मुक्तारन तरीक है और लोगों से बाचित भी करते हैं तो यहां पर आये हुए हैं आप दो प्रकट करने के लिए लेकिन यहां पर जो यूँआ वर्क के लोग है वो भी तो यह सूचते के यह बात तो नहीं करना चाह रहे हैं लेकिन आपको हम तस्मीरे दिखा रहे हैं यह पर ज्यादा से ज्यादा संख्या में लोग भी मौजूद है और पुशासनी कमला इस भीन को मेंटेन करने का पूरा प्रयास करता और पूरे मुहमदावाज शेतर में इस तरीक के आपको इंतिखाई देंगे सुरक्षा के पॉइंट यहां पर बनाए गए हैं और हर एक तरे मों के ऐसी घटना हो सकती है, इस तरीके से. इस चेतर में मुकतार अंसारी को किस रूप में देखा जाता था भाइजान, मसीह, हुँआ भाइजान, हम लोग के लिए, यहां के लिए तो मसीह ही थे. आज इस चेतर के दुकानों को बंद रखने का ने लिए गया है? तो सोभाविक से चीज है इससे कोई नीड़न नहीं है हमारे घर की ताजियत करनी है दर्वाजे पेचीज है जिसकी दुकाने बंद रखेगे जिस तरफ से यह सूचना मिली इस पूरे शेत्र में कहा जा रहा है एकदम पूरी तरफ से मातम चाया हुआ है आप भी लोग यहां संतना देने के लिए